हेलो बच्चो अब आपको इस चेप्टर के लेक्चर देखने के लिए अलग-अलग वीडियोस देखने के आवशक्ता नहीं है आपको अलग-अलग वीडियोस सर्च करने के आवशक्ता नहीं है इस वीडियो में इस chapter के सारे lecture एक साथ आपको मिलेंगे इस वीडियो के description में time stamp के form में सारे videos आपको बगल में दिखाई देंगे आप किसी भी stamp पे click किजिए और सीधे उस topic पे पहुँच जाएंगे और साथी साथ इस chapter के notes आपको description में दे दिये जाएंगे और जो MCQs questions है वो भी आपको description में मिल जाएगा तो अब आपको कहीं और जाने की ज़रोत नहीं है बार-बार वीडियो सर्च करने ज़रोत नहीं है सीधा इस वीडियो में आईए और पूरा lecture एक साथ देखिए कैसे हैं आप तो चलिए class 12 का आज पहला class है आज हम class 12 का chemistry का जो first chapter है solid state उसके बारे में बात करेंगे आज ए class में हम जो ठोस अवस्था है उसके बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले आप मुझे यह बताईए कि class 11 में किस तरह की चीजें आपके साथ रही है आपका preparation कैसे रहा है आपके concept कैसे रहे है तो कि मैं आप सब को व्यक्तियत तोर पर तो नहीं जानता लेकिन मैं अपने सभी students के लिए ये लेके चलता हूं कि मेरा बच्चा जो है वो जितना भी जानता हो पर जब class 12 में मेरे साथ जब रहेगा तो हम सारे जो basic चीज़े रहेंगे उसको साथ में लेके चलेंगे मैं class 11 का आपका जो भी concept है कभी भी अगर वो class 12 में use होता हूँ दिखा तो मैं आपको उसको साथ में बताते वे चलूँगा तो चलिए फिर class 12 का पहला चैप्टर ठोस अवस्था आज हमने शुरू करेंगे तो यहाँ पर अगर हम बात करें ठोस अवस्था की तो यह बताईए आप सब को पता होगा कि प्रकृती में जितने भी पदार्थ पाए गया है वो आम तोर पर तीन श्टेट में होते हैं तीन अवस्था में वो पाई जाती है क्या-क्या solid, liquid और gas, ठोस, द्रव और gas हाला कि अभी हम चौथे श्टेट में आ चुके हैं चौथे श्टेट की बारे में हम जानते हैं आजमा नाम का चौथा श्टेट भी अभी अविलेबल है पर अगर हम class 12 के syllabus के बारे में बात करें तो हम class 12 के syllabus में तीन श्टेट के बारे म पढ़ेंगे तीन अवस्था के बारे म पढ़ेंगे क्या-क्या ठोस, द्रव और gas इस chapter में सिर्फ ठोस अवस्था के बारे में पढ़ेंगे आपको याद होगा class 11 में आप already gaseous state जो हम पढ़ चुके हैं जो gas अवस्था है वह आप पढ़ चुके हैं class 12 में हम ठोस अवस्था पढ़ेंगे और साथी साथ द्रव अवस्था पढ़ेंगे तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं ठोस अवस्था के बारे में तो ये बताईए नेचर में प्रकृती में जितने भी पढ़ार्थ पाए गये हैं वो ठोस अवस्था में पाया जाएगा कि द्रव अवस्था में पाया जाएगा कि gaseous अवस्थम पाया जाएगा ये कैसे तै होता है भई ऐसा कौन सा कारक है जो ये तै करता है कि कोई भी पदार्थ किस अवस्थमे पाई जाएगी थोस्त, द्रव या गैस दरसल कोई भी पदार्थ के अंदर जो अडू होते हैं या जो परमाडू होते हैं उनके बीच कितना आकर्शन होगा या कितने किस तरह का आकर्शन होगा यही इस बात को तै करता है कि पदार्थ किस अवस्थमे पाया जाएगा फिर सी रिपीट करता हूँ मैंने कहा कोई भी पदार्थ किस अवस्था में पाया जाएगा वो इस बात से तैय होता है कि उस पदार्थ के अंदर जो अडू है या जो परमाडू है या जो आयन है उनके बीच किस तरह का आकर्शन है वह सिंपल सा लॉजिक है अगर अगर अडूओं के बीच या परमाडूओं के बीच बहुत अधिक बल पाया जाए प्रबल बल पाया जाए तो वो जो पदार्थ है वो ठोस अवस्था में आ जाएगा अगर अडूओं के बीच आकर्शन बल थोड़ा कम कर दें तो वो लिक्विड बन जाएगा वो द्रव बन जाएगा और अगर अगर अणों के बीच आकर्षन बल बहुत कम कर दें तो गैसियस स्टेट में चला जाएगा एक बाद फिर से रिपीट करता हूँ मैंने क्या बोला मैंने बोला कि अगर ध्यान देंगे अगर मा लीजे मेरे पास ये कुछ अणू है ये कुछ कण है इसको आणू भी ले सकते हैं या परमाणू भी ले सकते हैं या आयन भी ले सकते हैं बेटा ये देखिए, मैं आपर कुछ structure बना के आपको दिखाता हूँ, आपके सानने मैं यहाँ कुछ structures बनाऊंगा, इन सब को जरा ध्यान से देखिए, इन सब में मैंने यहाँ पर तीन अलग-अलग structure बनाये हैं और तीनों में मैंने कड़ो की जो अवस्था है, उनका जो विवस्थ इसको अलग-अलग तरीके से बनाया है, इसमें आप साब साब देख सकते हैं, कि सारे अनू जो है, वो एकदम पास-पास जूड़े हुए हैं, क्यों? क्योंकि इन सभी अनू के बीच कुछ खास तरह का बल पाया जा रहा है, जो कि सच में बहुत strong है, प्रबल बल है, तो क् कि वो solid state में होगा, और अगर अनू के बीच आकरसन बल थोड़ा कम हो जाए, तो फिर वो द्रव अवस्थाम पाया जाएगा, याने कि liquid state में पाया जाएगा, और अगर ऐसे अवस्था के बारे में बात करें, जिसमें या तो अनू के बीच आकरसन बल नहीं है, या फिर बह अवस्था के बारे में बात करें, जिसमें आप कहेंगे कि अणू के बीच कोई आकरसन बल नहीं है, या बहुत कम है, इस तरह के अवस्था को हम क्या कहते हैं बेटा, gas या से अवस्था बोलते हैं, या simple भाशा में इसको हमनों gases state कहते हैं, शुरू में लोग ऐसा मानते थे कि gas के जो अणू होते हैं, उनके बीच आकरसन बल नहीं होता, शुरुवात में लोग ऐसा सोचते थे, कि जो अणू होते हैं, इनके बीच आकरसन बल नहीं होता, बाद में एक साइन्टिस्थ जिनका नाम था, wonder wall, यह अपने class 11 में पढ़ा होगा, wonder wall नाम के साइन्टिस्थ ने पहली बार बताया, कि gas के जो अणू होते हैं, उनके बीच भी, उनके बीच भी आकरसन बल होता है, हाला कि वो आकरसन बल बहुत कमजोर सा होता है, वीक होता है, और उस आकरसन बल को हम लोग wonder wall आकरसन बल क कहते हैं, या wonder wall force कहते हैं, तो एक पर फिर से रिपीट कर दूँ, कोई भी पदार्थ किस अवस्था में पाया जाएगा, वो इस बास से तय होता है, कि उसके अड़ों के बीच कितना आकरसन बल है, अगर आकरसन बल बहुत जादा हुआ, तो फिर उठोज अवस्था में पा करेंगे, तो अब यहां से हम liquid state को और gases state को यहां पर छोड़ देंगे, और हम अब यहां से आगे थोस अवस्था के बारे में बात करेंगे, ठीक है, अब होता क्या है, नेचर में प्रकृती में जितने भी तरह के ठोस पाए गए हैं आप अपने आसपास देखिए कोई भी ठोस पदार्थ अगर आपके सामने हैं तो तय है कि वो दो कैटेगरी में बाटा गया होगा दो तरीकों से उसको वर्गी करण किया जाता है तो घौर सुनेगा मैंने कहा प्रकृती में जितने भी ठोस पाए गए हैं वो दो तरह के ही होंगे सिर्फ दो तरह के पहला जिसे हम कहते हैं क्रिश्टैलिया ठोस और एक होता है बेटा क्रिश्टैलिया ठोस तो मैंने कहा दो तरह के ठोस प्रकृती में पाए जाएंगे एक होता जिसे हम कहते हैं क्रिश्टलाइन क्रिश्टलाइन सॉलिड कहते हैं इसको हम और एक जो होता है जिसको अक्रिश्टलाइन या इसे हम एमॉर्फस सॉलिड भी कहते हैं इसे एमॉर्फस सॉलिड भी कहा जाता है फिर से रिपिट करता हूँ नेचर में जितने भी ठोस पाए गया है या पाए जा सकते हैं उनको दो कैटेगरी में रखा गया है या तो वो क्रिश्टली होंगे या तो फिर वो एमॉर्फस यानि कि अक्रिश्टली होंगे सबसे पहले मैं आप लोगों सीए जानना चाहूँगा कि क्रिश्टली ठोस क्या होता है क्या आप क्रिश्टल के बारे मुझे बता सकते हैं आपके हिसाब से crystal या crystallite host क्या होता है? Crystalline solid क्या होता है? मुझे बताएंगे आपके हिसाब से crystal का क्या मतलब है? सिर्फ crystal word सुनते दिमाग में क्या आता है? हीरा? हाँ सही बात है. हीरा एक crystal का example है. पर मैं example नहीं पूछ रहा हूँ. मैं आपसे example नहीं पूछ रहा हूँ. मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि crystal का क्या मतलब होता है? चले ठीक है. मैं हार एक का comment तो नहीं पड़ पाऊंगा. पर मुझे पता है. मैं जब भी ये प्रश्ण पूछता हूँ. crystal क्या होता है? या crystalline solid क्या होता है? तो अक्सर मुझे जवाब आता है कि जो चमकीला होता है, जो नूकीला होता है, इस तरह के चीज़े, जो चमकता है, इस तरह की मुझे जवाब मिलते हैं. जब हम crystal शब्द का प्रयोग करते हैं, तो हमको अक्सर दिमाग में आता है कि वो चमकीला होगा, वो थोड़ा नूकीला होगा, उसके जो सता होंगे, वो काफी चिकने होंगे, इस तरह के आम तवर पर जवाब मुझे मिलते हैं, पर ध्यां सुनेगा, मैं आपको क्रिश्टल के दो एक्जामपल बताता हूँ, एक ड होता है, और जो नमक किता सस्ता होता है, साथी साथ देखने में भी यो बहुत अधिक समान रूप से नहीं दिखते, फिर भी दोनों क्रिश्टलाइन है, तो क्रिश्टलाइन का क्या मतलब होता है, तो गौर सुने का, मैं आपको डाइमंड यानि कि हीरा और नमक, दोनों का इस्ट्रक्चर एक साथ बना के दिखाता हूँ, जरत गौर से देखिएगा, ये देखिए बेटा, ये मैं डाइमंड का, अच्छा आपको तो पता है ने डाइमंड के अंदर कार्बन के एटम होते हैं, ये लीजिए, ये मैंने डाइमंड का एक स्ट्रक्चर बना लिया, दो पता हें, अच्छे एने सीयल का इगजाम्पल ले लेते हैं, अब मुझे बता ओ, यहाँ पर मैंने डो इस्ट्रक्चर आपके सामने रखा, एक एने सीयल का, और एक डाइमंड का, अब ये बता ओ, दोनों क्रिश्टलाइन हैं, और दोनों में क्या समानता हैं, आप मैं बताता हूं इन मैं समानता है इनके जो कण हैं उनके बीच एक सिक्स डिस्टेंस का होना एक निष्चित दोरी का होना जरद्यां से देखो यहां पर यहां पर इस कारबन और इस कारबन जितना दूरी है उतने इस कारवन और इस कारवन की बीज भी है इस कारवन और इस कारवन की बीज भी है यहाँ उतनाए डिस्टेंस है यहाँ उतनाए डिस्टेंस तो आप देख सकते हैं हर एक कारवन दूसरे कारवन से एक जैसे दूरी पर है और यहाँ पर देखो हर एक एने हर एक CL से एक जैसे दूरी पर रखा गया है आप देख सकते हैं बेटा हर एक आयन एक दूसरे से बराबर दूरी पर है तो निसकर्स ये निकला कि आपके सामने इस बास से कोई फरक नहीं पड़ता कि कोई सा पदार्थ है अगर आपके सामने कोई भी पदार्थ आया और उसके अंद कोई सा पदार्थ है अगर उस पदार्थ के अंदर रखे हुए जो अडू है या प्रमाडू है या आयन है उनके बीच अगर समान समान दूरी पाई जाए तो कह देना कि वो क्रिश्टल है तो क्रिश्टल या क्रिश्टली ठोस का एक ही कंडिशन होता है कि पार्टिकल्स की बीच यानिकी एकम्स की बीच या मौलिक्यूल्स की बीच में सेम इसक दूरी का पाया जाना देखिए इन ED में डोनों स्टॉक्छर में एक चीज और समान है देखने से जाली दार मजरा रहा है、 जाल जैसा, आप देख सकते हैं मेटा, इनको देखने से लगता है यह जाल जैसा है, आपने class 11 में एक शब्द पढ़ा होगा, क्रिश्टली जाल, क्रिश्टली जाल जिसको हम लोग, क्रिश्टल लेटिस कहते हैं, यह बताए कि आपने यह सब्द सुना है, क्रिश्टली जाल यह हमने क्लास 11 में पढ़ा हुआ है जो बंधुता वाला जो chapter था उसमें और जो periodic table वाला chapter था उसमें यह पढ़ाया गया है क्रिश्टली जाल तो जरद गऊर सुनेंगे बैटा यह जो crystalline solid होते हैं यह जो crystalline solid होते हैं उनके इन structure को crystal lattice कहा जाता है यानि crystal जाल कहा जाता है फिर से repeat करता हूँ किसी भी crystalline solid का जो structure होता है उसे crystal lattice या crystal जाल कहा जाता है दोनों का मतलब बता दूँ lattice मतलब होता है जाली दार structure होना जाली दार structure होना यानि कि जाल जैसा structure होना और crystal का मतलब होता है अणू के बीच या परमाणू के बीच एक जैसा दूरी पाया जाना एक जैसा distance होना तो कभी भी अगर आपके सामने crystal lattice सब्द आ जाए समझ जाना कि आपके सामने एक ऐसा पदार जिसके अंदर के अणू या परमाणू के बीच में बराबर बराबर या एक जैसा दूरी पाया जाएगा चलिए ठीक है अब बात करतें एमॉर्फस की एमॉर्फस एक ऐसा ठोस होता है जो अक्रिश्टली होता है बेटा एक ऐसा ठोस होता है जिसके अंदर अणू का कोई या परमानुवों की बीच में किसी प्रकार का कोई निश्चित व्यवस्था नहीं होती यह एकदम रेंडम होते हैं तितर बितर कहीं पर आपको ज्यादा अडू नजर आएंगे और कहीं पर आपको कम अडू नजर आएंगे इसमें कोई खास व्यवस्था नहीं होती तो कोई भी ऐसा ठोस, जिसके अंदर के अणवों की बीच कोई निश्चित विवस्था ना पाई जाए, इसे एमॉर्फास कहा जाता है, अब इसका क्या एक्जामपल है, तो एमॉर्फास का सबसे बेस्ट एक्जामपल है, रबर, रबर, तो जो रबर का तुकड़ा होता है, वो कि ग्लास, छोटे बच्चे जो नाइध क्लास में होते हैं, या एर्थ क्लास में होते हैं, उनको लगता है ग्लास क्रिस्टलाइन होता है, या क्रिस्टल होता है, कभी देखना, आप कभी मार्केट जाते हो, तो मार्केट में वो ग्लास का बनावा क्रिस्टल मिलता है, जिस crystal नहीं होता ऐसा कुछों सोचते हैं कि जो glass है यानि काच है काच जो है वो crystal होता है लेकिन glass जो है वो amorphous है वो a crystal solid है क्योंकि उसके अंदर का जो अनू होते हैं उन्में कोई खास वेवस्था नहीं होता उसके जो particles होते हैं वह यहां वहां randomly रहते हैं तो चलिए अभी तो मैने पहले आप लोगों को एक साधारन एक साधारन अंतर बताया है क्रिश्टली थोस और एमोर्फास थोस के बारे में पर exam में board exam में question आता है कि कम से कम तीन अंतर लिखिए crystalline solid और amorphous solid की बीच में मैंने कहा exam में question पूछा जाता है crystallite thos और जो crystalite thos है उसकी बीच में अंतर बताईए तो एक अंतर आप समझ गए क्या पहला अंतर जो crystallite thos होते हैं उनमें अणवों या परमाडवों की बीच में एक निश्चित विवस्था पाई जाती है जबकि amorphous में जो atoms या molecule होते हैं उनमें कोई खास pattern नहीं होता कोई खास arrangement नहीं होता चलिए एक काम करते हैं पहले crystalline solid और amorphous solid की बीच में क्या अंतर होता है उसे बाद short में display करता हूं मैं उसके बाद एक एक पॉइंट को मैं आपके सामने explain करूंगा तो यहाँ पर यह देखिए यहाँ पर कुछ अंतर मैंने लिखिये हुए है crystalline solid और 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 क्रिश्टली ठोस के बीच में तो यह चीज़े यहाँ पर लिखी हुई है इसको मैं एक एक करके explain करूंगा आप एक काम कीजिए पहले न इसका एक screenshot ले लो फिर मैं इसका आपको explain करता हूं बेटा इसका screenshot लेंगे प्लीज फिर यह सारे point एक एक करके मैं cover करता हूं आपके लिए मेरे खाल से screenshot लेना असान होगा कि आप इसे लिखते हैं लिखने में मेरे खाल से समय लग जाता होगा बेटा चलो ठीक है तो मेरे खाल से आप लोगों ने इसका screenshot ले लिया होगा यहां जो कुछ भी लिखा हुआ है चलिए मैं एक एक करके इसको समझाता हूं सबसे पहले जो पहला वाला point है तो मैंने आको बताई दिया क्या कि जो crystal होते हैं उनमें एक निश्चित व्यवस्था पाई जाती है मैंने कहा कि जो crystal होते हैं उसमें एक निश्चित व्यवस्था पाई जाती है systematic arrangement पाया जाता है और जो आ क्रिश्टली ठोस होता है उसमें कोई खास विवस्था नहीं होती उनमें कोई निश्चित करम नहीं होता किसके बीच अड़ूओ के बीच ठीक है इसके बाद देखिए यहाँ पर एक सब्द का प्रयोग किया गया है परास करम परास करम इसमें लिखा हुआ है कि क्र सब्सक्राइब यह है कि यहाँ पर यह जो मैंने डाइमंड का इस्ट्रक्चर बनाया है यह एने सीयल का इसका बनाया है जो क्रिश्टलाइन सॉलिड होते हैं ना उनकी अंदर अड़वों के बीच बिल्कुल सिस्टेमेटिक अरेजिमेंट होता है बहुत ही अच्छे से उन से वहां तक जाओगे तो पूरे सुरू से लेके अंध तक आपको अड़वों के बीच सही सही वेवस्था मिलेगी विवस्था आपको बिगड़ी वे नजर नहीं आएगी लेकिन लेकिन जो एमॉर्फास सॉलिड होता है अगर बड़ा सा आप एमॉर्फास सॉलिड लेते ह और आप यहां से वहां तक जाओगे तो सुरू में हो सकता है आपको अड़वों की बीच थोड़ी वेवस्था मिल भी जाए पर जादा दूर तक वेवस्था बनी नहीं रह सकती तो जो एमॉर्फास सॉलिड होता है उनमें जो अड़वों की वेवस्था यह वह ज़्याद मैं यहां से जब जाना चालू करता हूं इस तरह तो आप देखेंगे कि अचानक कहीं पर ज़्यादा पार्टिकल है कहीं पर कम पार्टिकल तो इसमें आपको अड़ों का कुई खास व्यवस्था अधिक दूरी तक नजर नहीं आएगी तो यहां पर जो सेंटेस लिखा हुआ अधिक दूरी तक जाने पर भी आपको सही सही अड़ों की बीच व्यवस्था मिलेगी और इसमें कुछ खास व्यवस्था नहीं रहता चलिए अब इसके बाद एक दूसरे पॉइंट पर आते हैं जो क्रिश्टली ठोस होते हैं इनका जो गलनांग होता है वो तिक्षण होत किसी भी ठोस का जो गलनांग होता है किसी भी ठोस को जब हम उश्मा देते हैं तो उस ठोस के अंदर गर सूनेगा उस ठोस के अंदर जितने भी अणू होंगे या परमाडू होंगे मैं आपको यह बता रहा हूँ कि किसी चीज को गलाने का क्या मतलब होता है गलन उर्जा क्या होती है गलनांग क्या होता है तो जड़ा गौर सुनेगा होता क्या है कि किसी भी ठोस में ये जो अडू होते हैं, इनके बीच एक आकर्शन बल पाया जाता है बीटा, और जब भी आप किसी ठोस को हीट करते हो, यानि कि उसको उश्मा देते हो, तो इनके बीच बीच बेच में बंड बना है, तूटने लगता है, ये बॉढड जो है, इस बंद को तोड़ने में भी उतनी ही उर्जा लगीगी बेटा, तो कि बॉंड की दूरी एक जैसी है, ये तो आपको पता है न, जो छोटा बॉंड होता है, उसको तोड़ने में ज्यादा उर्जा लगता है, और जो बड़ा बॉंड होता है, उसे तोड़ने में कम उर्जा क उप्योग करना पड़ता है ये बात आपको ही पता होगा तो अब ये बताईए इस पूरे structure में हर एक atom की बीच एक जैसा distance है एक जैसी दूरी है तो सुभाविक सी बात है कि इस बंद को तोड़ने में चितनी उजय लगी होगी इसको भी लगी होगी इसको भी लगी होगी और यह जो डिश्टेस बना हुआ यह दूरी बनी हुई है यह जो दूरी है यह कभी बदल नहीं सकता तो अब यह बताओ अगर मैं इस ठोस का गलनांक पता करूं, यानि कि ये पता करूं, कि कितना उर्जा देने पर, ये सारे बंद तोड़े जा सकते हैं, तो बेटा, ये जो सारे बंद हैं, वो एक जैसे हैं, ये सारे बंद एक जैसे हैं, ऐसा थोड़ी है, ऐसा थोड़ी है, कि आज ये ठोस ऐसा नजर आ रहा है, तो तो कल इनकी बीच के दूरी अचानक से बढ़ जाएगी, ऐसा तो नहीं हो सकता, जब भी हमारे सामने एक क्रिश्टली ठोस आ जाए, तो समझ जाना कि अणवो की बीच जो दूरी है, वो हमेशा हमेशा के लिए निस्चित रहेगी, फिक्स रहेगा, तो क्योंकि इनके बीच क जो दूरी है, जो बीच के जो दूरी है, वो हमेशा फिक्स रहता है, इसलिए इनको तोड़ने के लिए लगने वारा उर्जा और तापमान भी हमेशा फिक्स होगा, इसलिए कहते हैं, इसलिए कहते हैं कि जो क्रिश्टलाइन सॉलिड होता है, इनका जो गलनांक है, वो हमे का जो गलनांक होता है वो तक्रीबन 200 degrees Celsius और यह fix रहता है यह निश्चित रहता है यह कभी change नहीं होता यह कभी change नहीं होता तो होता क्या है कि जितने भी crystalline तोस होते हैं उनके अंदर के अड़ों का जो दूरी है वो हमें सब fix रहता है इसलिए उनको तोड़ने के लिए लगने वाला उर्जा भी हमें सब fix रहता है इसलिए कहते हैं कि जो amorphous solid होता है उनका कोई निश्चित गलनांक नहीं होता क्योंकि उनके जो अनु होते हैं उनमें कोई निश्चित वेवस्था ही नहीं पाई गई है arrangement ही fix नहीं है तो सोभाविक सी बात है कि उनका जो melting point भाई वो भी fix नहीं रहेगा चलो ठीक है यहाँ पर दो बाते समझने हैं आपको पहला कि जो क्रिष्टली ठोस होते हैं जो क्रिष्टली ठोस होते हैं पहली बात उनका जो गलनांख है वो एकदम निश्चित रहता है पहला पॉइंट गलनांख फिक्स रहता है और दूसरा पॉइंट बहुत हाई रहता है बहुत हाई रहता है तो हमेशा तक ना जो क्रिश्टली ठोस होते हैं इनका जो गलनांख है इनका मान बहुत जादा होता देखो ना 800 डिगरी सेल्सियस यह छोटा मोटा वैल्यू नहीं है तो अच्छा कभी आप लोगों ने मैं आ देखो अभी कुछ बच्चे बोल रहे हैं कुछ लोग बोल रहेके हां देखा है और कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं मैं आपको बताता हूँ आपने व्यक्तिगत तोर पे नमक को पिघलते हुए नहीं देखा है नमक को आप आसानी से पिघला नहीं पाओगे उसका उसका गलनांक बहुत जादा होता है फिर कुछ लोग मुझे यहाँ पर लिक्षी भेज रहें आपने नमक को पिघलते हुए नहीं देखा है तो नमक आसानी से नहीं गलता इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है अच्छ आपने नोटिस किये होगे घर में अगर कभी भी देखना मम्मी आपकी कोई नमकीन बनाती है माल ये चिवडा या ऐसा कुछ वो बनाती है आप नोटिस किया होगे कभी घर में अगर आपकी मम्मी कोई नमकीन बनाए जैसे की चिवडा तो देखना चिवडा पक के तयार हो जाता है पर नमक नीचे में रह जाता है वो नहीं गलता जो नमक है वो नीचे में रह जाता है तो बेटा अगर आपको उस नमक को गलाना है तो ताप मन बढ़ाना पड़ेगा और अगर ताप मन बढ़ाओगे तो नमक तो बाद में पिगलेगा पहले आपका जो बरतन है वो पिगल जाएगा तो नमक को पिगलाना अ वो बहुत systematic है, इसी लिए जो crystally thos होते हैं ने बटा, यह बहुत ज़्यादा स्थाई भी होते हैं, याने की stable होते हैं, बहुत ज़्यादा स्थाई होते हैं, याने की stable, अब यहाँ पर स्थाई सब्द से क्या मतलब है, अच्छा आप मुझे बाबताईए, कभी भी जब हम ल गरते हैं, तो crystally thos इस्थाई होते हैं, इसको किस तरह समा सकते हैं, तो मैं आप से question पूछ रहा था, कि यह बताईए, कभी जब हम लोग घर बनाते हैं, तो उसमें जो eat का आप उप्योग करते हो, आप बहुत सारे eat लेते हो, एक की उपर एक eat को रखते हो, आप घर बने के त्यार हो जाता है, यह बताईए, घर बनाते हैं, हम जो eat लेते हैं, सभी eat का आकार एक जैसा क्यों होना चाहिए, यह एक जैसा क्यों होता है, मैंने कहा, घर बनाते हैं, घर बनाते हैं, जब हम eat को रखना चालू करते हैं, तो सभी eat का आकार एक जैसा क्यों होता है, अब ऐ इट बनाने वाले के पास जो साचा है वो एक ही टाइप का है तुसी आकार का इट बनाएगा या इट एक जैसे आकार की होते हैं ये कोई आंसर नहीं है तो सुनना ध्यान से भाई ऐसा भी तो हो सकता था ना कि मैं एक छोटा इट लूँ फिर एक बड़ा इट लूँ एक और एक और बड़ा इट तो छोटे बड़े इट से क्या घर बनाया जा सकता है नहीं चोटे बड़े इट से घर नहीं बनाया जा सकता तो बेटा किसी चीज को इस्थाई करने के लिए उनके बीच के आकार्शन को प्रबल करना पड़ता है और दूरी को भी तो बेटा अगर आक चोटा बड़ा कर दोगे तो इनकी जो वेवस्था बिगड़ जाएगी और यह इस्थाई नहीं रहे पाएगा यह इस्थाई हो जाएगा और सोचो ना जब हम घर बनाते हैं तो उसमें जो इट होती है सब का आकार एक जैसा होता है इसलिए आपके घर का दिवाल है वह इस्थाई बन पाता है वह इक जैसे दूरी में पायते तो जब भी जब बी अलग अलग प्रकारिक जैसे दूरी में आ जाएए तो वो जो पदार्थ है वह isn't that you जाएगा और यादि पौछ चीज इस्थाई हो जाता है तो फिर समझज जाना की वह उसका जो गल्लाउंख हो वह बहुत हाई होगा तो यहाँ पर हमने दो बाते समझी पहला जो क्रिश्टली थोस होते हैं इनका गलनांक बहुत ज़ादा होता है क्योंकि इनकी विवस्था निश्चित होती है यह बहुत systematically arrange रहते हैं और दूसरा इनका जो गलनांक है वो fix रहता है निश्चित रहता है कभी बदलता नहीं क्यों नहीं बदलता क्योंकि सभी जो बंद है उनकी दूरियां समान है तो इस बंद को तोड़ने में जितनी उर्जा लगीगी इस बंद को तोड़ने में भी उतनी ही उर्जा लगीगी मुझे भी इस बंद को तोड़ने में उतनी ही उर्जा लगीगी तो हम दोनों का गलनांग का मान एक जैसा कैसे हो सकता है, क्योंकि यह जो बंध है, इनकी दूरिया, इनकी मजबूती एक जैसी है, इसलिए इनका जो melting point हो हमें सब fix रहता है, तो यहाँ पर कुछ points थे, वापस आते हैं, तो यहाँ पर में बता रहा था कि क्रिस्टलि ठोस जो होते हैं, एक तो उनका गलनांग जो है वो बहुत हाई होता है और साथी साथ fix होता है, और जो amorphous solid होते हैं, इनका कोई fix गलनांग नहीं होता और बहुत ज़्यादा गलनांग भी नहीं होता, आप किसी बी काच के बने हुए वस्तू को अगर आप गर्म करोगे वूँ पिखल जाता है तो काच इतनी आसानी कैसे पिखल गया उसका गलनांक ज्यादा क्यों नहीं है क्योंकि कांच किसके अंदर आता है बैटा क्रिश्टली ठोस के अंदर एमॉर्फस ठोस के अंदर साथी साथ मुझे किसी गलास को पिखलाने के लिए जीतनी उर्जा लगेगी आपको अलगी उर्जा लगेगी किसी और को अलग उर्जा जाता तो सीम्पल सी कहानी है जो क्रिश्टली ठोस होते हैं उनका गल्लांग जो है वो एक तो बहुत जादा होता है साधी साथ फिक्स रहता है और इनमें यह नहीं पाया जाता और अब और अब क्रिश्टली ठोस का सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट आपको बताने जा रहा हूं एक्जाम में बच्चे जिस पॉइंट को ले करके परिशान होते हैं वो यह है बेटा यह विशम दैशिक और सम दैशिक यह जो दो पॉइंट है इसको लेके बच्चे थोड़े परिशान होते हैं अक्सर कहा जाता है कि जो कृष्टलिठ होते हैं वह विशमदैसिक होते हैं और जो अक्रिश्टलिठ होते हैं वो समदैसिक इस point पर बहुत कॉंटर वरुर्सी होता है तो इस पॉइंट को बस थोड़ा ध्यास समझेगा सारे पॉइंट तो आसान थे थोड़ा बहुत क्लास 11 से सम्मंधित भी था पर यह आपके लिए एक दम नया है विशंदैसिक और सम्दैसिक चल इसको जड़ा समझते हैं ज़द्सको अलश्ते हैं असल में होता क्या है कि अत्शुन हो ना चांग करता हूं यहां पर क्रिष्टली ठोस बना एंगे हम यहां पर के स्ट्रडि ठोस का एक श्ट्रक्टेर आपके सामने मना था हूं थोड़ा ध्यान समझेंगे प्लीज, यह बहुत important point है बेटा, exam में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो इस point को थोड़ा ध्यान से समझेंगे प्लीज, कि विशमदैशिक और समदैशिक का मतलब क्या है, यह देखिए, नहीं आपके सामने एक आयनिक ठोस ले लिया है, औ कि अणवों के बीच में एक दम systematic arrangement है, जो वेवस्था है, वो बहुत अच्छा बना है, इसको कुछ दिरे के लिए मालो बटाई, यह NA CL है, कुछ दिरे के मालो, NA CL है, NA का आकार छोटा होता है, और CL का आकार बड़ा होगा यहाँ पर, तो यह यहाँ पर मैंने इस तरह से इस जो अक क्रिश्टली ठोस होते हैं, इनमें अड़गों के बीच कोई खास वेवस्थन नहीं पाई जाती है, वो ऐसे ही यहाँ वहाँ रेंडम रहते हैं, यह देखिए, इसको अपन अमोर्फस माल लेते हैं, अब चली, एकदम ध्यास सुनेगा, एक्जाम में कोश्चन आता कि जो क्रिश्टली ठोस होते हैं, जो क्रिश्टली ठोस होते हैं, यह विशम दैशिक होते हैं, और जो एमोर्फस होते हैं, वो सम दैशिक, इसको हम इंग्लिस में कुछ इस तरह का सब्सक्राइब करते हैं, इंग्लिस में इसे हम कहते हैं, एन आईजो ट्रॉपिक और यान के समग्दैशिक ध्या सुनेंगे अब इस इन सब्दों का थोड़ा सा मतलब समझें कुजिस कीजेगा मिदम कर सुनना है क्या आपको पता है कि कर आपको पता है कि इसे बहुत सारे भौतिक सर ले रौतते हैं जो अणुवह के विवस्था पे निर्भर करते हैं ध्यां सुनेगा ऐसे बहुत सारे भौतिक गुड़ होते हैं पदार्थों के जो अन्वों के विवस्था पे निर्भर करते हैं अगर अन्वों की विवस्था बदल दी जाए तो कुछ ऐसे भौतिक गुड़ होते हैं जो बदल जाते हैं जैसे कि जो प्रका भुक्ति वह अलग होगी और पानी के अंदर उसी गती प्रकाश रखी अलग होगी क्यों क्यों क्योंकि air में क्योंकि air में जो कन होते हैं वो दूर दूर होते हैं उनकी विवस्था जो है दूर दूर होगी और जल में जल में अडू जो है थोड़े पास पास होते हैं तो बेटा मैं बता दूं कि जो प्रकाश है उसका जो वेग होता है उसकी जो वेलोसिटी हो तो light का जो velocity है तो थोड़ा कम हो जाएगा तो light का जो velocity है जो प्रकास का जो वेग है वो अड़ो के विवस्था पर डिपेंड करता है इसके अलावा इसके अलावा जो विद्धुच चालगता है या जो इसको बहुते हैं वो thermal conductivity ये भी अड़ो के विवस्था पर निरभर करता साथ इलेक्ट्रिकल कंड़क्टिविटी और उश्मा जहां सुनेंगे जो उश्मा चालकता है थर्मल कंड़क्टिविटी यह सब ऐसे प्रॉपर्टी है जो अड़वों के बीच पाये जाने वाले विवस्था पे निर्भर करता है तो मैंने कहा ऐसे बहुत सारे पदार्थों के गुण पाये जाते हैं पर कुछ भौतिक गुण ऐसे होते हैं कुछ भौतिक गुण ऐसे होते हैं जो अड़वों के विवस्था पे निर्भर करता है तो चलिए जर यहां वापस आते हैं मैं एक काम करता हूँ, इस ठोस में अलग-अलग दिशाओं से किसी गुड को मैं चेक करने कुशिज करूँगा, और देखता हूँ, मुझे क्या नतीजा मिलेगा, मुझे क्या नतीजा मिलेगा, तो काम करते हैं, चीज़े को थोड़ा आसान बनाने के लिए, मैं प्रकाश का वेग, जो है आपके सामने रखता हूँ, जो लाइट का जो वेलोसिटी है, वो आपके सामने रखता हूँ, तो अब यहाँ देखना, एकदम गौर से देखेंगे, मैं यहाँ पर कुछ डारेक्शन बनाऊंगा, सबसे पहले मैं यहाँ पर ले ले डारेक्शन ए, ध्यान सुनेंगे, मैं यहाँ पर कुछ आपके लिए डारेक्शन बना रहा हूँ, एक मिनट, हाँ, इसको अपन लेते हैं, ए दिशा, तो अगर मैं ए दिशा से आगे बढ़ तो मेरे सामने जो बड़े अड़ू है वो आएंगे मेरे सामने बड़े अड़ू है वो आएंगे तो मेरे सामने सिर्फ बड़े अड़ू की विवस्था मेरे सामने आई अगर मैं यहां पर दिशा बी ले लेता हूं तो अगर मैं बी दिशा सागे बढ़ता हूं तो मेरे सामन चोटे अडवो की विवस्था जो है वो सामने आ रही है चोटे अडवो की विवस्था सामने आ रही है जब मैं गौर सुनेंगे जब मैं दिशा सी ले लेता हूं तो बेटा सी दिशम जम जाता हूं तो एक बार बड़ा अड़ू एक बार चोटा एक बड़ा एक छोटा इस त तो मुझे इन अड़वों की जो व्यवस्था वो अलग अलग दिखाई दे रही है और बेटा सिंपल सी बात है मैंने कहा था कुछ ऐसे भौतिक गुण होते हैं जो अड़वों के व्यवस्था पर निर्भर करता है तो सभाविक सी बात है इस तरफ व्यवस्था अड़वों क तो अलग आएगा तो होता क्या है जो क्रिष्टलाइन सौलिड होते हैं उसे उचे विशम दैशिक क्यों बोलते हैं क्योंकि अलग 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 दिशाओं से किसी भौतिक गुण का जब आप मापन करते हो और उसका मान अलग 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 आए तो हम कहते हैं ऐसे ठोस को कि वो एन आईजो ट्रॉपिक है याने की विशम दैशिक है फिर इपिट करता हूँ क्योंकि यहाँ पर अलग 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 की विवस्था है तो सुभाविक सी बात है वे सारे भौतिक गुण जो अड़वो की विवस्था पर निर्भर करेंगे वो इन सभी अलग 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 पाई जाएंगी युद्ध अलग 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 अडवो की विवस्था है पर इसमें आते हैं इसमें चलो एक काम करते कोई अगर आपसे कहेगा कि चलिए इस ठोस में किसी एक दिशा से आगे बढ़ो चलो बताओ अगर मैं यहां से आगे बढ़ता तो मुझे क्या मिल रहा है अनिस्चित विवस्था जहां सुनना कोई फिक्स विवस्था नहीं है इधर से गया मुझे एक अनिस्चित विवस्था मिला इधर से जाता हूं तब भी मैं सेम वाक्य का परियोग करूंगा इस दिशा से गया तब भी मुझे अनिस्चित विवस एक समान होगा क्योंकि आवेवस्था सब तरफ एक जैसा है क्योंकि जो आवेवस्था है वह सब तरफ एक जैसा है तो इसलिए गौर सुरेंगे इसमें आप किसी भी दिशा से आप जाओ सब तरफ आपको एक जैसा आवेवस्था मिलेगा इसलिए इसमें भौतिक गुण सब तरफ एक जैसा रहेगा पर इसमें अड़गों की विवस्था सब तरफ अलग अलग है तो भौतिक गुड़ जो है जो अड़गों की विवस्था में निर्भर करते हैं सो भाविक सी बात है अलग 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 आपको देखने तो मिलेगा तो यहां पर जो सेंटेस लिखा आपको मिलेगा उस तरह के ठोस को विशमदैशिक बोलते हैं और किसी भी ठोस में आप किसी भी दिशा से जाओ आपको एक जैसा भौतिक गुण मिलेगा उसे बोलते हैं बैटा समदैशिक तो यह जो पॉइंट है यह वाला पॉइंट इसको लेके थोड़े बच्चे कंफ् करता हूं बैटा ओके आगे बढ़ते हैं ठीक है अब मैंने आपको यह तो बता दिया कि फोस दो प्रकार के होंगे क्रिश्टली और अक्रिश्टली लेकिन अब मुझे क्या पढ़ना है मेरे सीले बस में क्या है तो मैं आपको बता दूँ आपके सीले बस में क्रिश्टली ठोस अब यहां से आगे नहीं जाएगा आपको इस पूरे चैप्टर में आपको इस पूरे चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है क्रिश्टली ठोस तो अब हम यहां से अब हम यहां से सिर्फ क्रिश्टली ठोस को लेके आगे जिसको क्रिश्टलाइन कहते हैं तो क्या समझे इसका मतलब इसका मतलब यह है कि अब इस चप्टर में जब भी मेरे सामने कोई ठोस आएगा तो उसके जो कण होंगे वह एक निस्चित विवस्था में पाई जाएगी मतलब अब मैं इस पूरे चप्टर में ऐसे ठोसों के बा बैटा कि क्रिश्टली ठोस कितने प्रकार के होते हैं तो पहले मैं आपको दिखाता हूं कि क्रिश्टली ठोस कितने प्रकार के होते हैं यह देखिए पहले आप इसका एक स्क्रीशॉट ले लो फिर एक एक करके मैं सारे पॉइंट समझाऊंगा तो बैटा जो क्रिश्टली त्थोस होते हैं ना वो बेजिकली चारतारा कि होते हैं हम यहां पर ना सिर्फ ठोस के बारें पढ़ेंगे तो अब मैंने कहा कि जो क्रिश्टली ठोस होते हैं वो चार तरह के होते हैं एक सासायोजक ठोस एक आणविक ठोस एक धातविक ठोस और एक आयनिक ठोस तो मैंने कहा चार तरह के ठोस होते हैं एक जिसे हम कहते हैं एक जिसे हम कहते हैं शासे हों जाइव फोस जिसको हम लों कोवेलेंट सॉलिड भी कहते हैं दूसरा आड्वी ख opposite जिसे एग्ञट आ यहाँ पर हाँ इसे हम कहेंगे सवल झाते है इसे आडवी खोस को हम कहते हैं Molecular Solid जो धात्विक ठोस होते हैं इसे हम कहते हैं Metallic Solid और जो यह Ionic दिख रहे हैं इसको हम Simple Ionic Solid ही कहते हैं तो कुल मिलाके जो Crystallic ठोस होते हैं वो चार तरह के ही होते हैं सासायोज़क ठोस आणविक ठोस धात्विक ठोस और Ionic अब एक काम करते हैं यहां मैंने कुछ चीज़ें लिखी हुई है पर पहले इसको मत देखो मैं पहले समझाता हूँ कि यह सब क्या होता है फिर कुछ देर के बाद जब दोबारा आप इसको देखेंगे अपने आप समझ जाएंगे कि इन सब चीज़ों का क्या मतलब है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ बेटा तो मैंने कहां चार तरह के ठोस होते हैं क्या क्या लिखा था मैंने कोवेलेंट सॉलीड यानि कि सास योजी ठोस दूसरा था दूसरा था मॉलेक्यूलर सॉलीड यानि कि आणविक्थोस फिर तीसरा था मेटैलिक सॉलीड याने कि धात्विक ठोस और एक था आयनिक ठोस याने कि आयनिक सॉलिड तो कुल मिलाके जो क्रिष्टलाइन ठोस होते हैं वो चार तरह के होते हैं चलिए इन सब के जर्म मतलब समझ लेते हैं पहला चीज जो आपको दिमाग में रखना है पहला चीज जो आपको दिमाग में रखना है ये सब क्रिष्टली ठोस है इसका मतलब इन सब के अंदर जब आप सनरचना देखोगे तो एक चीज समान पाई जाएगी क्या अड़ों के बीच एक निस्चित वेवस्था मैंने कहा अगर ये चारों क्रिष्टलाइन सॉलिड है तो इनमें एक चीज कॉमन होगा इन सब में जो एटम्स होते हैं या जो मॉलिक्ल्स होते हैं उनके बीच एक सिस्टमेटिक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट पाया जाएगा चलिए मैं आपको एक्जामपल दिखाता हूँ तो ओके चले एक कोवेलेंट सॉलिड के एक्जामपल लेते हैं मैं पहले यहाँ पर ऐसे बना लेता हूं इसको अब इसके अंदर कुछ ले लेते हैं मैंने यहाँ पर कार्बन ले लिए ठीक है यह देखो प्रटा कार्बन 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 जब नजर आए तो आप उसको डाइमन्ट मानके चल सकते हो तो यह डाइमन्ड है मालो यह डाइमन्ड है हाँ जी और इसमें आते हैं मौरी कलट अच्छा पहले एक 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 समझते हैं कि जाल अच्छा देगा पहले इसमें आते हैं तो यहां पर यहां पर सह सायोजी ठोस किसे कहते हैं सह सायोजी ठोस किसे कहा जाता है ऐसा ठोस जिसके अंदर गौर सुनेंगे ऐसा ठोस जिसके अंदर पाए जाने वाले परमाडू आपस में सह सायोजी बंद से जुड़े होते हैं सह सायोजी बंद से जुड़े होते हैं ऐसे ठोस को हम गोते हैं सह सायोजी ठोस या कोवलेंट सॉलिड फिर रिपीट करता हूं ऐसा ठोस जिसके अंदर पाए जाते हैं कोवलेंट बंड कोवलेंट बंड यानिकी सासयोजी बंद सासयोजी बंद तो कोई भी ऐसा ठोस जिसके अंदर के जो परमाडू होते हैं वो सासयोजी बंद से जुड़े होते हैं ऐसे ठोस को सासयोजी ठोस कहा जाता है या कोवलेंट सॉलिड कहते हैं अच्छा अब आते ह परमाडू है यह तो एटम है यह तो एटम्स है परमाडू है आप को ऐसा ठोस बताओ जिसमें अडू होता है यानि कि मॉलेक्यूल होता है सबस्क्राइब बे Records चिसमें मौलीक्यूल पाया जाता है है ए को भूला द अज्याद अच्रॉं आप ओर्टर मत लिखो बर्फ लिखो 되지 यस यस ऑके डी मेड अधोस बोला है तो अथे थैस डीगडा हो वा क को अबिंग्र पटो के अंदर तो के अडू होते हैं इसके अलावा एक एक्जांपल बताओं ड्राई आइस ड्राई आइस जानते क्या होता है बैटा ड्राई आइस किसको बोलते हैं कि ड्राई आइस अरे वो देखो किसी फंक्शन मगरा में किसी प्रोग्राम में कोई ऐसे चल के आ रहा होता है और नीचे जमीन में वो सफे सफे धुआ उड़ रहा होता है अरे वो इस्टेज में कोई कोई परफॉर्म कर रहा है तो नीचे में ऐसे धुआ उड़ रहा होता है आजकल शादियों में अच्छा ट्रेंड चल रहा है दूरा दूरा आते हैं स्टेज की तरफ और निचे वो धुवा निकल रहा होता है वो क्या है बेटा dry ice dry ice तो जानते हो dry ice जो होता है dry ice जो होता है वे एक molecular solid है और जानते हैं इसमें कौन सा मॉलेक्यूल होता है CO2 CO2 dry ice किसको बोलते हैं जब CO2 को ठोस अवस्था में लिया जाए जब CO2 को ठोस अवस्था में लिया जाए तो इसी को dry ice कहा जाता है जब भी CO2 को ठोस अवस्था में लिया जाए इसे dry ice कहा जाता है और इनके बीच इनके बीच जो आकर्षन बल होता है उन्हें अन्ता आडविक आकर्षन बल कहते हैं या उसे इंटर-molecular force भी कहते हैं अन्ता आडविक बल कहा जाता है या इसको इंटर-molecular force बोलते हैं हाला कि आप अपना बुक खोलेंगे ना तो आपके बुक में लिखा हुआ है कि जो molecular solid होते हैं उनके अंदर जो मॉलेकूल होते हैं, उनके अंदर जो आकर्शन बल होता है, उसे हम अंता आणविक बल कहते हैं, पर मैं आपको बता दूँ, यह जो अंता आणविक बल है ना, जानतों होई, यह कौन सा बल हो सकता है, यह आपके बुक में नहीं मैं आपको बताता है, यह जो यह हो सकता है कि दाइपोल दाइपोल फोर्स या फिर यह हो सकता है बेटा हाइड्रोजन बॉंड हाइड्रोजन बंद आपके बुक में सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि जो आणविक ठोस होते हैं उनके अंदर जो अणू होते हैं उनके भी जो आकर्शन बल होता है उसे अंता आणविक बल कहा जाता है पर मैं आपको बतादू वो जो अंता आणविक बल है और प्रकार के हो सकते हैं पहला वंदर वाल अकर्षन दूसरा डैपोल डैपोल है यह इस को है तो आपको समझना ग्या है कि कि थोस में फिस तरह के घटक पाए आणते हैं किस तरह के पाटिकल पाया जाते हैं उनमें कौन सा आकर्षन भन होता है फिर सब्सक्राइब करता हूं इन सब में आपको दो बाते शहले से लंब जो थोस भोता है उसके बゃ स्कूल होगा और उसके अंदर कौन सा बल होगा अंतर आर्विक बल इसमें आते हैं metallic solid अभी metallic solid में सुनके हैं समझे यहाँ पर हम बात कर रहे हैं धातू धात्विक ठोसकी तो example के लिए हम लोग लोहा ले लेते हैं iron तो आपको पता है कि जो iron होता है यह एक धातू है और धात्वों के बीच धात्वों के बीच जो आकर्शन बल पाया जाता है धात्वों में यह जो परमाडू आप देख रहे हैं ने बैटा इन परमाडूं में जो आकर्शन बल पाया जाता है इसे कहा जाता है metallic bond याने की धात्विक बंद जो धात्विक ठोस होते हैं इन में कोई बहुत complicated हिस्सा नहीं समझने के लिए बस यू समझ लो कि जो धात्विक ठोस होते हैं इनके अंदर जो आकर्शन पर है उसको हम लोग धात्विक बंद कहते हैं या metallic bond बोलते हैं और इन सब में, इन सब में सबसे important है ये अब जो बताने जा रहा हुं कौंसा ionic solid ये important क्यूं है जुकि अब यहां से इस पूरे chapter में, इस पूरे chapter में आगे आप इसी के बारे में पढ़ेंगे, अब यहां से ये सब छूट जाएगा, अब यहां से इस chapter में आगे जिस ठोस के मेसी वारे में पढ़ने जा रहे है वो रखेट यानी क्ठोस क्या होते हैं ऐसे फोस जिन के अंदर कौन से घटक पाए जाएंगे आइन पाए जाएंगे तो ऐसा जिसके अंदर क्या होंगे वैटा आयन पायाइंगे उनको हम आयनिक ठोस कहते हैं आप कोश्चन है इनके बीच कौन सा अकर्षण बलुका क्योंकि क्योंकि आप यहाँ पर दो ही चीज़े समझ रहे हों एक किसी ठोस के अंदर क्या पाया जाएगा क्या घटक पाया जाएगा और दूसरा उनके बीच कौन सा आकर्षन बल होगा तो यहाँ पर जो आउनिक ठोस होते हैं इनके बीच जो आकर्षन बल होता है ने बेटा उसे हम कुलंबिक आकर्षन कहते हैं या उसे हम electrostatic force भी कहते है electrostatic force आपको पता है किसी भी objective और negative कंडो के बीच जो accrtionable होता है उसे electrostatic force या kulumbic force कहा जाता है फिर सिर्कीट करता हूँ मैंने कहा किसी भी thos के अंदर अगर आयन है तो ions की बीच जो accrtionable होता है उसे इलेक्ट्रो स्टेटिक फोर्स या कूलंबिक फोर्स कहते हैं और याद रखना इन सब में अब आपको इसी थोस की बारे में इस पूरे चेप्टर में आगे पढ़ना है तो मैंने आपको चार तरह का ठोस बताया है बेटा हाला कि अभी कुछ देर पहले मैं ये पहली आधर क्या रहता है पढ़ाणूः और उनके अदर किस तरह का बंद होता है साहसायोजक गंद और इसका आक्जामपल का था आथा डाइमंड डाइमंड आडविक जो ठोस होते हैं उसके दर कौन से घटक होते हैं अनु उन्में कौन सा आडविक को सब बंद होता है आडविक बंद और इसका एक्जांपल क्या थे बेटा सीयोटू ड्राइए जिसको बोलते है ड्राइए आइस या फिर सिफ आइस भी आप ले सकते हैं अनुद क्या अंदर धाश्विक अडव पया जाते हीं उनमें धाश्मिक बंद होता है और इसके और कौ alcoholी नायान और प्रियावट उसे कौन सा आकर्षान बहुता है कुलंबिग आकर्षान क्या बोलते हैं वे लेक्टर क्रोस्टेटिक फोर्स या इसको कुलंबिग आकर्षान भी बोलते हैं और एक्जांपल में कोई भी आयोनीछ टोस ले लो जैसे एने-DAYL ले लो copper sulphate ले लो आप ले सकते हैं A L C L 3 ले लिजिए आप यहां पर ले लो bering chloride ले लो आप कोई भी आयोनिक ठोस ले सकते हैं तो यह देखिए इतने प्रकार के total इतने प्रकार के crystal डिक्रश्टल ठोस पाहे जाते हैं बस आखरी में एक कोशन और पुछूंगा मैं मुझे बताओ इन सभी प्रकार के जो ठोस है उनमें एक क्या समान बात है इन सब में एक समान चीज बताए मुझे मैंने पूछा था कि इन सभी में कि क्या समान बात है एक चीज इस वक्त चार ठोस आप देख पा रहे हैं इनमें जो कर हैं जो घटक है उनके बीच दूरी एक जैसी है सकते हैं यहां जिता दूरिवीया उतने दूरिवीया नहीं दुरिवी यहां जिता दूरी यहां भी वही distance, यहां भी वही distance, यहां जितना दूरी, यहां भी उतनी ही दूरी, यहां भी उतनी ही दूरी, यहां जितना दूरी, यहां जितना दूरी, यहां जितना दूरी, यहां भी उतनी ही distance, यहां भी उतनी ही distance, तो इन चारो में एक चीज़ कॉमन है, यह चारो, यह है बेटा क्रिश्टली ठोस इसलिए इन चारों में एक चीज समान है कणों के बीच घटकों के बीच एक जैसे दूरी का पाया जाना तो बसुर में बोल दिया था कि कोई भी ऐसा ठोस जिसमें जो घटक होते जो अडू होते जो परमाडू होते उनमें अगर एक जैसा दूरी भी पाया जाया तो क्रिश्टली ठोस कहला आएगा चले इसका स्क्रिनशॉट ले लिजिए ओके और थोड़ा अच्छे से इसको लिखें तो इस वाले को लिख सकते हैं हाँ इसका भी स्क्रिनशॉट ले लिजिए जो आप सो example सबसे क्रिश्टली टोस होते हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है निक्विश्ट तो आज का जो क्लास था हज आज हमने सिर्फ क्रिश्टली टोस के बारे में कुछ मूल भूद बातों को समझा है कुछ ब surg you जोग समझा है इस चैप्टर में अभी बहुत कुछ है यह तो सिर्फ एक सिंपल सा इंट्रोडक्शन था पिछले क्लास में हम लोगोंने क्लास 12 के केमिस्ट्री का जो पहला चैप्टर है ठोस अवस्था वो हमने शुरू किया था और जो पिछला क्लास था उसमें हमने सिर्फ एक इंट्रोडक्शन देखा था किसके बारे में ठोस अवस्था के बारे में तो एक बार मैं थोड़ा सा याद दिला देता हूं कि last class में हमने क्या-क्या पढ़ा था और फिर चीजों को वही से आगे बढ़ाएंगे तो पिछले class में आपको याद होगा कि हम लोगों ने इस बारे में बात किया था कि जो प्रकृती में जितने भी प्रकार के ठोस पाए जाते हैं वो दो ही तरह के हो क्रिष्टली और अक्रिष्टली यानि के क्रिष्टलाइन और अक्रिष्टलाइन और इसके जो प्रॉपाटीस थे इसके बारे में हम लोगों ने पिछले class से बात किया था कि जो क्रिष्टलाइन सॉलिड होते हैं इनमें जो अनू होते हैं जो पार्टिकल्स होते हैं उनकी जो विवस्था है वो बिल्कुल निस्चीत रहती है और जो अक्रिष्टली है इसमें कोई खास विवस्था नहीं रहता जो क्रिष्टली होते हैं इनका melting point यानि की गलनांक बहुत ज़्यादा होता है और fix रहता है जबकि amorphous में कुछ fix melting point यानि की गलनांक नहीं होता इसके अलावा हमने एक बहुत important point को discuss किया था कि जो क्रिष्टली ठोस होते हैं ये विशम दैशिक होते हैं यानि की anisotropic होते हैं और जो non crystalline होते हैं amorphous होते हैं ये सम दैशिक होते हैं तो ये कुछ ऐसे चीज़े थी जिसके बारे में हम लोग ने पिछले क्रिष्टली डिसकस किया था फिर हम लोग ने ये देखा था कि जो ठोस है ये दो तरह का होता है crystalline non crystalline पर मैंने आपको बताया था कि हम class 12 में सिर्फ पढ़ेंगे किसके बारे में crystalline solid के बारे में यहां से amorphous छूड जाएगा तो फिर हम लोगों ने देखा था कि crystalline solid जो होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं तो आपको याद होगा कि crystalline solid जो है बेटा चार तरह के होते ह हैं क्या-क्या सहसायोजक याने की कोवेलेंड solid आडविक याने की molecular solid धात्विक याने की metallic solid और आयनिक यानिक यानिक solid और ये कुछ एक्जामपल भी हम लोगों ने पिछले class में देखा था तो पिछले class में मैंने आपको बताया कि एब और फस अब हम यहां से छोड देंगे और सिर्फ crystalline solid के बारे में पढ़ेंगे और जो crystalline solid होते हैं वो चार तरह की होते हैं जो मैंने बताया फिर मैंने आपको बताया था कि भले ही क्रिश्टली थोस चार तरह के होते हैं पर इनक में आपके शीले बस में क्या है? आयनिक थोस। तो अब हम यहां से सिर्फ आयनिक थोस के बारे में रहेगा यानिक आयोनिक सॉलेट के बारे में तो चलिए वापस आते हैं तो आज हम देखेंगे कि क्रिश्टली थोस चार तरह के होते हैं जिसमें से हम आयोनिक थोस के बारे में अब यहां से आगे पढ़ेंगे आयोनिक थोस के बारे में अब हम यहां से आग और राइड हो जितने भी जितने भी ऑन ऐनक ठोल्ष होते हें उन्स सब में एक चीज़ कॉमन में एक चीज़ समान है जितने भी applies रांऑनीक होते हैं उन्में एक चीज़ कॉमन है क्या जब आप कीजीग जब आप कीसी बी ऑनकसा अमैं व सॉलिट के अंदर जहांके देखोगे तो सब में एक जैसा structure दिखाई देगा कैसा structure मैं आपको दिखाता हूँ जब गौर्ट से देखेगा मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ किसी भी ionic solid के अंदर अगर मुझे कभी जहांके देखने का मौका मिले तो किस तरह की चीज़े मुझे देखने को मिलेंगी तो जब गौर्ट देखना बेटा यह देखो मैं यहाँ पर एक structure बना रहा हूँ मैं यहाँ एक structure आपके सामने बना रहा हूँ यह देखिए यह यह मैंने एक structure बना लिया यह एक्जामपल के तौर पर हम एनसील का structure ले लेते हैं अब यहाँ पर एनसील में एक काम करते हैं सोडियम आयन को इस करेंगे और जो chloride आयन है उसको इस कलर के dot से रिप्रेजेंट करेंगे तो यह मैंने इस ट्रक्ट्चर अभी आपको बना के दिखाया है कुछ दर के लिए मानलो यह एनसील के इस ट्रक्चर है तो जानते हो क्लोराइड आयन आपको यहां मिलेगा यह देखो यहां पर यह क्लोराइड आयन है आपको कोनों पर सभी कोनों पर आपको क्लोराइड आयन दिखाई देगा साथ यह यहां पर फेस में फलक पे आपको क्लोराइड आयन दिखाई देगा यह देखिए यह क्लोराइड आयन है ब इंदर पर दिखाई देगा एक क्लोराइड तक टूर धूरीया भीत घूद यहां पर और एक और सोडिया में दो यहां पर यह देखिये तो यह मैंने आपके सामने एनसेल के इस्ट्रक्चर्चर बना तो जर्म इस structure को देखो कितना सुन्दर सा त्रिविम structure बना है त्री-dimensional structure बना है तो ये तो त्री-dimensional structure है इसे त्रिविम जालक या crystal lattice कहते है बेटा इसे त्रिविम जालक या फिर crystal lattice कहते है तो जर्म गौर सुने का आप दुनिया का कोई भी ionic compound ठाके ले आओ कोई भी ionic compound अगर आप उसके अंदर जाक के देखोगे तो ऐसा ही सुन्दर सा structure आपको मिलेगा ऐसा ही त्री-dimensional structure मिलेगा जिसको हम crystal lattice कहते है अब जर्म इस crystal lattice को ध्यां से देखिए आप साब साब देख सकते हैं कि इसके अंदर जितने भी ion है जितने भी particle है वो एक दूसरे से same same distance पर है एक जैसे दूरी पर है और ना सिर्फ NaCl बलकि कोई भी ionic compound आप ले के आ जाओ सब के अंदर आपको ऐसा ही थ्री-dimensional structure देखने को मिलेगा तो ये एक example मैंने ले लिए बेटा NaCl का अचा ठीक है तो ये जो structure आप देख पार है इसी को crystal lattice कहते हैं अब फिर से एक बार याद दिला दूँ बेटा crystal lattice अच्छा इसको त्रीविम त्रीविम याने कि इसको space lattice भी कहते हैं इसको space lattice भी कहते हैं यहाँ त्रीविम सब दूद हुआ है न तो space lattice भी कहा जाता है चलिए तो आप बस आते हैं हाँ जी तो ये बता रहा था कि इस structure को crystal lattice क्यों कहते हैं आपको मैंने ये पिछले class में बताया था एक बार चलिए फिर से आपको याद दिला देता हूँ सेम डिस्टेंस का होना और लेटिस का मतलब होता है जालीदार structure होना लेटिस का मतलब होता है जाल जैसा या जालीदार structure होना तो आप किसी भी ionic compound के अंदर अगर जाके देखेंगे तो आपको ऐसा ही structure मिलेगा अच्छा ठीक है तो ये जो example मैंने लिया है वो NACL का है अब चलो आगे बढ़ते हैं इस structure में मैं काम करता हूँ इसमें न एक box को अलग से मैं थोड़ा सा highlight कर देता हूँ इन देखो बेटा मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं एक बॉक्स को अलग से थोड़ा आप लोगों के लिए हाइलाइट कर रहा हूँ यह देखो ऐसा अब आप क्या मुझे बता सकते हो कि यह जो बॉक्स मैंने अलग से आपके सामने हाइलाइट किया है ऐसे इसको मिलाके और कितने बॉक्स आपको दिखाई दे रहे हैं इसको मिलाके आपको और कितने बॉक्स दिखाई दे रहे हैं बताएंगे मेरे को तुशार तुशार आप कहां सर सही है बेटा और कोई बताएंगे इस बॉक्स के अलावा इसको मिला के टोटल ऐसे इसी साइज के कितने box आपको दिख रहे हैं ओके आर्या, दिव्यांस, शीवम, सबका अंसर सही है बेटा कितने? आठ टोटल आठ ऐसे box आपको दिख रहे हैं कुछ लोगों ने चार लिखा है कुछ लोगों ने 9, 12 अरे नहीं भई, धियांसे देखो इस size के टोटल 8 box है ठीक है, अब मुझे एक बार बताओ ये जो box आप देख पा रहें अच्छा मैं पहले आपको ये बता दूँ ये जो पूरे structure में एक छोटा सा box मैंने आपके सामने जो highlight किया है बेटा इस छोटे से box को unit cell कहा जाता है unit cell या फिर इसको iki cell भी कहा जाता है गौर से सुनिए, इस पूरे structure में मैंने यहाँ पर एक छोटा सा box आपके सामने highlight किया है इस छोटे से box को unit cell कहा जाता है या फिर iki cell कहा जाता है मैंने कहा इसे हम यूनिट सेल कहते हैं या इकाई सेल कहते हैं अब फ्रस्ने ये उठता है कि इसे यूनिट सेल क्यों कहते होंगे इसे यूनिट सेल क्यों कहते हैं सबसे पहले आप मुझे एदा बताओ बेटा इकाई का क्या मतलब होता है यूनिट का क्या मतलब होता है कि यूनिट का मतलब या इकाई का मतलब क्या होता है तो लगभग तै होता है कि जो आंसर मुझे मिलता है वो होता है वो होता है थे तरह बच्चे कहते हैं सर्जीनरीलेल के मतलब होता है सुरुकर मैं थोड़ा सा इसका इसका डिकाई यानिकी का यूनिट में किता होता है, मिटर, मिटर, हाजी, लिएक काम करते हैं, यहाँ से यहाँ तक माली जी मैंने एक मिटर का डिश्टेस कासिडर कर लिया, अब मैं यहाँ से यहाँ से यहाँ तक जाना चाहता हूं, तो फिर मुझे कई one meter, one meter, one meter का यह उसका ना पड़ेगा, यह देखो, यह एक मिटर और ले लिया मैंने यह एक मिटर ले लिया मैंने यह एक मिटर ले लिया मैंने तो यह इस पॉइंट से इस पॉइंट तो जाने के लिए मुझे कई बार वन मिटर का यूज करना पड़ा अब तुम मुझे बताओ अगर मेरे लिए एक मिटर का मतलब इतना होता है तो यहाँ पर एक मिटर जितनी दूरी को कहा जाता है, यहाँ पर भी वहीं दूरी होगी, यहाँ पर भी वहीं दूरी होगी, यहाँ पर भी वहीं दूरी होगी, तो मिटर एक इकाई है, तो गौर सुनना इकाई का क्या मतलब होता है, कोई भी मान या कोई भी पैरामिटर, कोई कोई भी मान जब बीना अपना डाइमेंशन बदले बार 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 रिपीट होता है तो उसे यूनिट कहा जाता है उसे यूनिट कहा जाता है मैं आपको एक और साधरन एक्जांपल साथ समझाता हूं यह बताओ कभी अगर आप किसी सरकारी कॉलोनी में चले जाओ या तो अगर आप किसी सरकारी कॉलोनी में चले जाते हो देखनो वहाँ सब एक जैसे घर बने होते हैं जो सरकारी मुहला होता है कॉलोनी होता है वहाँ एक जैसे घर बने होते हैं तो यह बताइए एक कॉलोनी में लाइन से दस घर बना हैं सब घर एक जैसा है तो अगर मैं एक घर के अंदर घुसूंगा एक घर के अंदर घुसते ही मुझे समझ में आ जाएगा कि पूरे कॉलोनी में जो घर है वो बिल्कुल ऐसी होंगे अरे भई एक घर में ड्राइंग रूम का जो साइज है बातरूम का जो साइज है किचन का जो साइज है पूरे घर का जो साइज है पूरे कोलोनी में उसी साइज वाले घर मिलेंगे मुझे तो फिर वो एक घर मेरे लिए इकाई बन गया तो पूरे सिश्टम में वो एक घर मेरे लिए एक इकाई है क्यों मैंने इसको इकाई बोला क्योंकि यह बार-बार-बार रिपीट हो रहा है बीना अपना शेप या साइ बन गया क्योंकि वो बार-बार repeat हो रहा है बीना अपना dimension बदले बीना अपना आकार बदले तो बेटा इकाई का मतलब होता है किसी भी parameter का वो छोटा हिस्सा जो बार-बार repeat होता है बीना अपना आकार size, shape बदले उसको unit बोलते हैं तो अब मुझे यह बताओ यह जो box था यह जो आकार है इसका जो लंबाई है, चवणाई है बाकी सारे box के भी same size है? है जी? यह जो box है, इसका जो length है, जो breadth है, जो height है जो लंबाई है, चवणाई है, उचाई है बाकी सभी box का same है ना? तो इसका मतलब क्या समझे? यह एक box मेरे ले लिए क्या बन गया? unit बन गया और म बार-बार, बार-बार, बार-बार repeat हो रहा है बीना अपना dimension बदले, बीना अपना आकार बदले, बीना अपना shape, size बदले, तो फिर repeat करता हूँ, किसी भी system का, किसी भी निकाय का वो छोटा हिस्सा जो बार-बार, बार-बार repeat होता है बीना अपना आकार बदले, बीना अपना डाइमेंशन बदले उसी को बोलते हैं यूनिट उसी को बोलते हैं यूनिट और यूनिट सेल, सेल क्यों बोला? क्योंकि ये सेल नुमा आकार में है, है जी, सेल क्यों बोला? और तु दिखी रहा है ये सेल नुमा आकार में सेल बोल दिया, तो ध्यां सुनेंगे, कोई आप से पूछता है, इकाई सेल क्या होता है, यहाँ पर इस हिस्से में अगर आते हैं वापस, तो अगर भी पुछेगा, केमेश्ट्री में, इस चप्तर में, इकाई सेल क्या होता है, तो तुम कहना, किसी भी तिरीविम जालक के अंदर, किसी भी crystal system के अंदर, वो छोटा हिस्सा जो बार-बार-बार repeat होता है बीना अपना आकार बदले बीना अपना dimension बदले उस छोटे से हिस्से को आप क्या बोलेंगे बेटा unit cell बोलेंगे क्या बोलेंगे unit cell और मैं इस unit cell के उपर इसलिए इतना जोर डाल रहा हूं क्योंकि बेटा यह जो एक unit cell होता है यही इस बात को तैय करता है कि पूरे system का क्या गुण होगा क्या property होगा फिर इपिट करता हूं यह जो एक unit cell तुम देख रहे हो न यह एक unit cell इस बात को तैय करता है कि पूरे system का पूरे निकाय का गुर धर्म कैसा होगा ये ज़्यादा hard होगा कि soft होगा इसका गलनांग ज़्यादा होगा कि कम होगा ये इसका reactivity ज़्यादा होगा कि कम होगा और ऐसे ना जाने कितने properties तो मैं यहाँ पर इस unit cell के बारे में इसलिए इतना बता रहा हूँ आप लोगको इसलिए इतना जोर डाल रहा हूँ क्योंकि आगे चलके इस chapter में आप किसी भी क्रिश्टली ठोस का कोई भी गुर धर्मजब पढ़ोगे तो यहाँ पर इस unit cell के बारे में सब कुछ समझना पड़ेगा आपको इस unit cell के बारे में सब कुछ जाना पड़ेगा तो सब कुछ मतलब क्या अब मैं और क्या जानूँ मैं unit cell का definition तो जान गया अब मुझे और क्या जानना है तो बेटा यह जो unit cell होता है यह कई परकार के होते हैं यह जो unit cell होता है यहाँ पर जो इकाई सिल आप देख पा रहे हैं यह कई परकार के होते हैं अलग-अलग थोसों के अनदर अलग-अलग इकाई सेल पायाते हैं अलग- MARY-एलग सोलिड के अंदर अलग-अलग यूनिट सेल पाया जाता है और किसी भी solid का जो property है जो धर्मगूण है वो इस unit cell पे depends करता है अब कौन-कौन से धर्मगूण, कौन-कौन से property इस unit cell पे depends करता है यह हम बाद में देखेंगे पहले हम यह समझ लेते हैं कि आखिर यह unit cell कितने प्रकार किए होते हैं सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये unit cell कितने type के होते हैं, चलिए फिर मैं आपको दिखाता हूँ बटा, आखिर ये unit cell कितने type के होते हैं, तो unit cell कई प्रकार के होते हैं, मैं आपके सामने कुछ example रखूंगा, सबसे पहले आपके सामने आए बटा, ये देखो, cubic cell, ये सबसे subtle cell होता है जो क्यूबिक सेल होता है यह सबसे इजी वाला होता है अब देखना कोई पूछे का कि यह पर घं यह सेल क्या होता है तो अब जड़ा गौर से सुनेंगे इसके क्या मतलब है तो यह देखो मैंने यहां पर यहां पर मैंने एक घं बना दिया एक क्यूब बना दिया यहां से लेकि यहां तक को B दूरी माल लेते हैं, और यहां से लेकि यहां तक को C दूरी माल लेते हैं, तो कि पूछेगा कि क्यूबिक सेल क्या होता है, तो बोलना ऐसा सेल, जिसमें A, B, C, सब तरब दूरी बराबर होगा, जिसमें A, B, C, सब तरब दूरी वो बराबर होग यह देखिए, यह 90DG पे है, यह देखो बैटा, यह 90DG पे है, तो कहीं पर भी अगर इसको बेटा मान लिजे, इसको गामा मान लिजे, सब जगह आपको कोड 90 ही मिलेगा, तो कोई भी ऐसा सेल जिसमें सब तरब किनारों की दूरी बराबर होगी यह किनारा है ना इसे किनारा बोलते हैं बेटा तो सब तरब किनारों की दूरी अगर बराबर होगी और साथी साथ सब तरब जो कोण है वो 90 डिगरी होगा तो कहा देना वो क्यूबिक सेल है कहा देना क कि वो औक सिंपल्स क्योंबीक सेलधा और अगे बढ़ते हैं देखते हैं और कुने टाइट के और किते टाइट के युटेशन होता ही अभी ये देखो ये वालब देख योड़ एक इसमें जड़ा देखो तो यह जो A है और जो B है बेटा यह थ्री डाइमेशनली स्ट्रक्चर है जहां देना यह जो A है और जो B है इनकी दूरी बराबर होगी अब मैंने बनाया ऐसा कि आप ऐसा मत कहा देना प्लीज की A तो हमें ज़्यादा लंबा देख रहा है और B थोड़ा छोटा देख रहा है वो ऐसा जूका हुआ है इसलिए ऐसा है प्लीज थोड़ा कॉप्रेट करेंगे मैं अच्छी तरकला उतना भी अच्छा नहीं है हाँ जी तो यहाँ पर A और B ये दोरों बराबर दूरी पर यह ज जो है यह कुछ जाद ही बड़ा है तो आप कह सकते हैं कि A और B बराबर है पर C C A और B के बराबर नहीं होगा तो कोई भी ऐसा कोई भी ऐसा सेल जिसमें A और B की दूरी बराबर होगी पर कोई एक दूरी बराबर उनसे नहीं होगी उनके बराबर नहीं होगी तो आप इसे ये भी 90 है यहाँ पर ये भी 90 सब तरब आपको कोण जो है वो 90 डिगरी पर ही दिख रहा है तो फिर सी रिपीट कर दू कोई भी ऐसा इकाई सेल जिसमें A और B की दूरी बराबर हो पर C उनसे अलग हो और साथी साथ सब तरब जो कोण है वो 90 डिगरी हो इस तरह के सेल को हम क् स्क्रीन शॉॉट ले ली जिए यह अगर कॉपी करते हैं ठीस यह इसमत्स इस अब इस बार欸 काई सल मेरे सामने है अब एक यह देखो यहां पर यहां पर देखो ए ज्यादा है बी बहुत कम है और सी कुछ ज्यादा ही लंबा बना हुआ है तो तीनों A, B, C, तीनों की दूरी एक जैसी नहीं है तो इस तरह के अगर औहे जैरा के जो इक इनिसे ऑरफरोब्चस कहा जाता है लेकिन अगर bond angle की बात करें लेकिन अगर core की बात करें तो अगर दिख रहा है बेटा साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर भी bond angle 90 है है जी यहाँ पर भी bond angle 90 है और कहीं भी ले लो यहाँ पर भी bond angle 90 है तो bond angle आपको सब तरफ 90 ही मिलेगा यह और्थोरोम्बिक सेल यह कहलाएगा और्थोरोम्बिक सेल ठीक है और अब आते हैं आख्री आख्री एक्जाम्पल में इस बार कुछ इस तरह का इस्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा यह देख्यों बिट्टा थोड़ा सो अच्छा बना देता हूं एक मिनट थोड़ा सहयो करेंगे हाँ यह देखिए यह इस तरह का सेल बना हुआ है इसमें इसमें जो डिस्टेंस ए है डिस्टेंस बी है डिस्टेंस सी है यह तीनों एक जैसे होते हैं हाला कि दिख ऐसा रहा है आपको कि सायद भी छोटा है पर वो थोड़ा चिप्ठा से बना हुआ है वो थोड़ा दूर है इसलिए ऐसा दीख रहा है पर मैं आपको क्लियर कर दूँ कि यहाँ पर a,b,c , तीनों के दूरी बराबर है way अ,b,c , तीनों की दूरी जो है वो बराबर है लेकिन अगर कोड죠, परत करें तो कोड को आप साफसाफ दे ने दिख रहा है है यह 29t नहीं है यह जो कौड है यह होग यह 90 नहीं है यह जो कोड है यह 29t सेल्या में गइसा 11 जिसमें a b seat tina dori बराबर तो होंगी लेकिन कॉर्ट जो होंगे वो questions नहीं होगा सब तरफ जो कोन होंगे वो 90 डिक lípu नहीं होगा इस तरह के unit cell को trigonal cell कहा जाता है इस तरह के unit cell को trigonal cell है वह चलिए पहले इसे कॉपी कीजिए फिप्र आगे बढ़ाता हूं बेटा मैं हाँ आदित्य तुम जो पूछ रहे हो नो कोर्शन उसका मैं आपको आशार देता हूं अब सुनो यह जो मैंने अभी आपको ना यूनिट सेल बताए हैं इन सब में इन सब में सबसे यादा इंपोर्टेंट है यह वाला यह वाला सिंपल वाला अब इस चैप्टर में आगे आप यह सब नहीं पढ़ होगे मैं तो बस बता रहा था मैं तो बस बता रहा था कि जो यूनिट सेल होते हैं जो निकाय होते हैं क्रिश्टली निकाय होते हो कितने प्रकार के होते हैं वह मैं आपको उसी बता रहा था पर अब इस पूरे चेप्टर में आगे आप सिर्फ पढ़ेंगे यह सिंपल वाला क्यूबिक सेल के बारे में हाँ पर इनको भी आपको याद करना पड़ेगा आधी तुम पूछ रहा थे मेरे से हाँ बेटा इसको यादी करना पड़ता है इसको बारे में बना दीजेगा नहीं तो इतना लिखने से भी काम चल जाता है पर अपको अलग अलग प्रकार के कई सेल के बारे में बताई पर अगर अगर ओलए सब मुझे अब यहां से मुझे क्या पढ़ना है तो यह बहुत जादा Gent cruise सब्हें खंग करनेे ड़िए लक्हिए तो अब मुझे चैपतर में कंग तो मुझे क्या ड़िए बारे हम फिर यहां से चीजीजे ज्यादा इंप्वरियं वसक्राम जाओ पर अब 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 यहां से जो भी चालू करूंगा आगे वो सब बहुत important होगा तो चलिए जब मुझे पता चली गया है कि इन सब में बस अब मुझे आगे इसके बारे में पढ़ना है तो चलो फिर इसी को आगे लेके चलते हैं ठीक है तो चलो अब हम बात करेंगे बेटा घ में यही से आगे के चीजने बहुत जबाएं देखी गई है देखे पड़ना तो आपको पूरा है आपको सब कुछ पढ़ना होता है लेकिन आपको यह भी पता होना चाहिए कि मेरे बॉर्ड इक्जाम में कौन-कौन से चीज़ें कौन-कौन से कोशन्स या कौन-कौन जै ट करना है तो बेटा अब यहां से इस पूरे चैप्टर में मैं जो कुछ बताऊंगा सब आपके लगभग इंपॉर्टेंट होगा तो चलिए शुरुवात करते हैं इस चैप्टर का पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक क्यूबिक सेल के बारे में तो गौर से सुनेगा अब इतना पर एक क्यूबीक सेल बना दिया तो अब जरा गौर से सुनेंगे कोई आपसे पूछे गाना कि सिंपल या अचे पहला वाला कहलाता है सिंपल क्यूबिक क्यूबिक उनिट रिखते हैं तो अब में जिसको जिसको शॉट में SCC भी लिखते हैं बैटा इस तरह के unit cell को short में SCC भी लिखते हैं तो अब सुनेंगे क्या होता है सरल घने सरचना वाला unit cell तो आप कहेंगे कोई भी ऐसा unit cell जिसमे कर्ण या particle या atom सिर्फ कोनों पर पाया जाए सिर्फ कोनों पर ऐसा cell एसा unit cell जिसमें particle सिर्फ कोनों पर पाया जाए इसे कहते हैं सरल घन्य सरचना वाला unit cell या SCC या simple cubic unit cell इसको कहते हैं अब आते हैं फलक केंद्रिये घन्य सरचना ये क्या होता है तो ध्यान सुनेंगे ये देखो मैंने फिर से एक structure बना दिया अब आप से भी पूछेगा कि फलक केंद्रे घन्य सरचना क्या होता है तो ध्यान से सुनेंगे बेटा ये क्या होता है ऐसा ऐसा unit cell ऐसा इकाई जिसमें atom या अनू कोनों पर तो होंगे ही corner पर तो होंगे ही साथी साथ हर एक फलक पर हर एक फलक केंद्र पर भी पाया जाएगा ये बताओ एक क्यूब में कितने फलक होते हैं बेटा एक क्यूब में एक घन्य कितने फलक होते हैं टोटल छे टोटल छे ये देखो तो अब ज़रा गौड सुनेंगे कोई आप से पूछता है कि भई फलक केंद्र गणी सा रचना क्या होता है या फिर कोई आप से पूछता है कि इसको ना इंग्लीज में लिखते हैं बेटा हम एक मिनट हाँ जी इसको इंग्लीज में लिखते हैं बेटा हम लोग फेस सेंटर्ड क्यूबिक यूनिट सेल Face Center, फलक, फलक को हम Face बोलते हैं तो Face, फलक के केंदर में, Face के सेंटर में फेस के सेंटर में भी जब पार्टिकल पाया जाए तो यह फलक केंदरे घने सरजना कहलाता है और इसको Short में, इसको Short में हम लोग FCC लिखते हैं आप जब प्रस्ट में बनाओगे, जब आप कोशन बनाओगे तो आपको बहुत सारे कोशन में ऐसा Short में लिखाव मिलेगा FCC, SCC, ऐसा लिखाव मिलेगा तो उसका मतलब आपको याद रखना है न तो जो फलक केंदरे घने सेंटर यूनिट सेल होता है उसे, उसे FCC शॉट में लिखते हैं चलिए, अब आगे बढ़ते हैं बेटा, तीसरा है अब यहाँ पर तीसरा है क्या, अंता, केंदरे, घने, सारचना अब यह क्या होता है? तो जड़ा ध्यान से देखेगा फिर से मैंने यहाँ पर एक इकाई सेल बना लिया और इसमें जो पार्टिकल है जो आयन है या जो अडू है, यह जो परमाडू है वो कोनों पर तो पाया जाएंगे ही गौर से सुनेगा कोई पूछता है कि अंता, केंदरे, घने, सारचना क्या होता है? तो आप कहना ऐसा सेल जिसमें पार्टिकल कन कोनों पर तो पाया जाएंगे ही, साथे साथ इस घन के केंदर पर भी पाया जाएगा एक कन इस घन के केंदर में भी पाया जाएगा, इस तरह के इस तरह के यूनिट सेल को इस तरह के इकाई सेल को हम लो cubic unit cell कहते हैं, या जिसको short में bcc भी लिखते हैं, इसको short में bcc भी लिखा जाता है, जो short form है इसको भी आपको याद करना पड़ेगा, तो चलिए, आपको मैंने बताया कि cubic cell कितने इसे प्रकार के होते हैं, ये कहलाता है simple cubic cell, इसे बहुते हैं face center cubic cell, इसे बहुते हैं body center cubic cell, बाकि ये जो नाम दिये गए हैं, वो बिल्कुल इस पस्ट है, structure को देखे आप जान जा रहे हों कि इनको ये नाम क्यों दिये गए, बस एक बात याद रहना, कुछ भी हो जाए, जो particle होंगे, जो कण होंगे, वो कोनों पर तो होंगे ही होंगे, अब कोनों के अलावा, और कहां पाया जाएगा, उसी पर ये तै होता है, कि वो किस प्रकार का unit cell कहलाएगा, अच्छ चलिए, पहले से copy कर लेंगे, और अगर copy कर रहे हो, तो इस तरफ थोड़ा सा ना, अपने copy म जगह छोड़ देना, अभी यहां मैं कुछ लिखवाऊंगा आपको, इनके बारे में, अभी इनके बारे में और कुछ लिखवाऊंगा, पहले इसको copy कर लो, फटा-फट, यह screenshot ने लिए जो भी आपको ठीक लगता है, ओके, आगे बढ़ते हैं, तो अभी मैं आप लोगों इन सभी unit cell के बारे में और भी कुछ बताने जा रहा हूं, पर उससे पहले एक बहुत important बात जरा समझ लो, कि इस unit cell में यह जो atom आपको दिख रहे हैं, यह जो आपको, कण आपको दिख रहे हैं, यह कण पूरे-पूरे इनके नहीं होते, एकदम ध्यासुन में क्या बता रह हूं, जरा इस structure को देखो, कोई से पूछेगा, कोई अगर इस से पूछेगा कि बताइए आपके अंदर कितने particle हैं, तो यह जो unit cell है न, यह 8 नहीं कह पाएगा, भले ही आपको, यहाँ पर 8 particle दिख रहे हैं, पर यह सारे particle इस unit cell के नहीं हैं, अब इन सब बातों का क्या सब है, प्लीज, थोड़ा ध्या समझना बेटा, अब जो बताने जा रहा हूं, इस तो जब गौर से सुनना, यह बताओ, अगर मेरे पास, अगर मेरे पास एक, इकाई है, एक unit cell है, एक unit cell है, और इसमें, एक कण यहाँ पर है, यहाँ फलक पर, यह फलक है न, यह फेस आप देख सकते हैं, यह फरक आप देख सकते हैं, अब बताओ, इस घं के अंदर, इस cube के अंदर, एक आदमी खड़ा है, यह देखो, अंदर में एक आदमी खड़ा है, और यह जो cube है, यह जो घं है, वो इसी आदमी का है, अब तुम अगर इस आदमी से कहोगे, इस आदमी से प पार्टिकल दिखाई दे रहे हैं गौर सुनना अगर इस आदमी से पूछोगे तुमको कितने पार्टिकल दिखाई दे रहे हैं तो वो कहेगा मुझे एक पार्टिकल दिख रहा है ये कहेगा मुझे एक पार्टिकल दिख रहा है लेकिन जब तुम इससे ये पूछोगे कि त तुम्हारे हिस्से में कितना है तो वो एक नहीं कहेगा इस आदमी को एक पाटिकल दिखतो रहा है पर ये पूरा पाटिकल इस आदमी का नहीं है इस घं का नहीं है बैटा आप भूलेंगे नहीं आप इस बात को भूलेंगे नहीं कि कोई भी कोई भी इकाई अकेला तो नहीं होता कोई भी यूनिट सेल सिंगल तो नहीं होता उसके आसपास आगे पीछे उपर नीचे और बहुत सारे यूनिट सेल है है जी मैंने कहा unit cell कभी भी अकेला नहीं होता कोई भी unit cell कि आगे पीछे उपर नीचे दाइबाय सब तरफ unit cell होगा तो एक unit cell चारो तरफ से और दूसरे unit cell से घिरा हुआ होता है तो उसे क्या फराग पड़ेगा तो उसे फराग यह पड़ेगा कि कि इसको देखो इसको देखो यह एक unit cell है यह एक unit cell है पर यह अकेला तो नहीं है मेरे कहने के मतलब बगल मे भी तो एक unit cell होगा भई यह देखो बगल में कोई unit cell है यहाँ भी एक आदमी खड़ा है अब तुम बताओ मैं तुम से पूछ रहा हूँ कि ये जो फलक है, ये जो फेस है, ये फेस किस घंका है, किस क्यूब का है, ये जो फेस है, ये जो फलक है, वो किस घंका है, संजू, हाँ बेटा, सही जवाब, ये जो फलक है, ये दोनों का है, ये फलक दोनों का है, तो अब तुम मुझे दोनों का आधाधा होगा, तो क्या समझें, क्या समझें, फलक में, फलक में एक कण है, उसको दो लोग बारते हैं, फलक में एक कण है, एक कण है, जिसे दो लोग बारते हैं, और बेटा, टोटल फलक कितने होते हैं, टोटल फलक कितने होते हैं, छे, तो इसका मतलब, इस आद इस कमरे में तुम आप जहां भी बैठे होंगे आप जहां भी बैठे होंगे आप जड़ा आसपास देखिए आप के कमरे में 6 फलक होंगे 6 फेस होंगे कमरा का ये दिवाल कमरे का ये दिवाल आगे वाल दिवाल पीछे वाल दिवाल उपर वाल दिवाल और नीचे वाल दिव में छे दिवाल होते हैं छे फलक होते हैं और मैंने कहा कि एक फलक का इसे सिर्फ आधा हिस्सा ही मिलेगा एक फलक का इसको आधा हिस्सा मिलेगा तो बेटा इस फलक से मुझे आधा मिला इस फलक से आधा मिला एक हो गया सामने वाले फलक से आधा मिला पीछला फलक से आधा मि देक हो गया तो 60 फलक है सब में से आधा तक मोजा मेरे इसमें कितके राइंगे सिब्तीं कीप थे तीन liberum इसादमि के पास गवर्चैज तो ना इस आदमि के पास इसके हरे कहलं पलक में हरे थ Katy हरस में कर देखो हरे कि वर यहाद हर पो सबस्क्राइब दहां कि ये देखिए हर एक फलक न आपको कंड दीख रहा है छे फलक है, पर दिक्कत ये है कि इस unit cell के अंदर हर एक फलक में एक एक पार्टीकल दीख रहा है पर हर एक पार्टीकल को दो लोगों ने भाटा है और तोटल 6 फलक होते है तो इस एक घंग के अंदर कितने फलक पार्टीकल आएंगे तिन तो आपको कैसे आद sì, जी है है कि फलक केंद्रिय फलक केंद्रिय, जो इकाई सैल होता है उसमें दिखने के लिए 6 6 अड़ू आपको दिखेंगे पर आपके हिस्सें सिर्फ किता आएगा बटा तीन सिर्फ तीन आएगा अठा जी चलो अभी सिर्फ थोड़ा आगे बढ़ाते हैं अच्छा बुझिये बताओ कि अगर अगर इस उग्जामपल को देखो मैं तुमसे एक प्रश्न पूश रहा हूँ ऐसे इस क्युब में माल लो एक पार्रीकल यहां पर है कहां पर बटा किनारे पर कोने में नहीं किनारे में कोловने में नहीं किनारे में तो जैसे यहाँ पर मैंने बोला कि एक कड़ को दो लोग बारते हैं, क्या तुम बटा सकते हो? इस एक कड़ को कितने घण आपास में बातेंगे? अभी न वो सही जवाब बेटा देखते हैं, तो यहाँ देखो यह जो घण है, इसमें यहाँ भी एक घण होगा जी यहां भी एक घंड होगा यह देखो तो अब मुझे बताओ कुल मिलाके इस एक कण को कितने लोगों ने माटा? चार इस एक कण को कितने लोगों ने माटा है? चार तो क्या समझे? कोई भी कण, अगर कोने में हुआ किनारे पे हुआ अगर कोई कण किनारे पे हुआ, तो एक कण को चार घंड बाटेंगे और बेटा, यैसे किनारे कितने होते हैं? एक क्यूब में कितने किनारे होते हैं? एक क्यूब में टोटल कितने किनारे होते हैं? जल्दी बताइए बारा एक cube में कितने किनारे होते हैं 12 तो क्या समझे 12 होते हैं 12 हाँ जी तो ये बोल रहा था कि अगर कोई particle किनारे पर होगा किनारे पर होगा तो उस एक particle को एक particle को 4 cell बाटेंगे और total किनारे होते हैं 12 तो कुल मिला के इस एक इकाई के अंदर कितने पार्टिकल आएंगे बटल? सिफ थ्री तो याद रखना अगर कोई पार्टिकल किनारे पे हुआ तो उस एक पार्टिकल को चार घंड बाटेंगे और टोटल बारा किनारे होते हैं तो आपके हिस्से में से तीन पार्टिकल आएगा, चलिए एक एक एक्जांपल और दिखाता हूँ, एक एक्जांपल आपको और दिखाता हूँ, एक मिनट, हाँ, मैं आपसे एक और कोशन पूछ रहा हूँ, यहाँ देखना, हाँ जी, एक और आखरी प्रशन आपसे इस बार न इस बार एक particle कोने में है यह दो corner पे corner पे corner पे corner पे corner पे अब तुम मुझे बताओ क्या रखते हैं तुमको इस एक particle को कितने घंब आपस में बाटेंगे इस एक particle को कितने घं आपस में बाटेंगे answer आना चालो हो चुका है 8 सही बात है मैं आपको दिखाता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ क्या होगा बेटा यह जो unit cell है यह केला तो रहेगे नी और भी unit cell होंगे तो यह देखो मैंने बगलवाला एक और unit cell बना दिया है ना इसके बाद यह ऐसा दीखेगा यह ऐसा दीखेगा डाइग्राम बहुत सुन्दर तो नहीं बना है बस बनाने कुछिस कर रहा हूँ अब बता बेटा उस एक particle को कितने क्यूब ने बाटा उस एक particle को कितने लोगों ने बाटा आठ तो क्या समझे अगर कोई कर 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 कोने पे हुआ ये देखो, इस फलक को देखो, इस फलक में, इस घन में, इस क्यूब में पार्टिकल कॉर्नर पे है, तो अगर कोई पार्टिकल कॉर्नर पे होगा, तो एक पार्टिकल को आठ घन बाटेंगे, और टोटल कितने कॉर्नर होते हैं, कितने कोने होते हैं, आठ, तो इसका मतलब आ आपके हिस्सेम से किता है एक एक तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर किसी घं में आपको पार्टिकल कोनों पर नजर आ रहा है तो अब तुम बताओ मैं तुम से पुछूँगा कि इस घं में कितने पार्टिकल दिख रहे हैं तो आप बोलोगे आठ आप बोलोगे आठ पर जब गन के हिस्से में कितना पार्टिकल आया तो आप बोलेंगे बैटा वन आप बोलेंगे वन क्यूंकि एक पार्टिकल को एक पार्टिकल को आठ लोगों ने बाटा है एक को आठ ने बाटा इसको भी आठ लोग बाटेंगे इसको भी आठ लोग बाटेंगे इसको भी आठ लोग इसको भी आख तो हर एक पार्टिकल को अगर आठाट लोग बातेंगे और सब को जमा करोगे तो एक बनेगा जमा करोगे तो एक बनेगा तो क्या समझे बेटा अगर कोई पार्टिकल कॉर्णर पर है तो कुल मिला कि आपके हिस्से में सिफ एक आएगा तो यह सब मैं क्यों ब बनाए हुए हैं अब गवान और पुछेगा कि पुछेगा कि चलो इन सभी इन सभी इकाई और में इन सभी त्टेबे कर और कुल कितने फार्टिकल सक्रिट अभू पता लगाओ टोटल कितने पार्टी का है वो पता लगाओ तो बैटा अब मैं आपके सामने ये बता रहा हूँ कि टोटल नमबर आफ अडवो की संख्या या परमाडवो की संख्या कितनी होगी परमाडवो की संख्या कितनी होगी तो पहले वाले केस में आते हैं कोई पूछेगा СCC में कितने particle होते हैं तो आपकेहंगे total particle होंगे 1 by 8 in to 8 that is 1 तो कुल कोडो की संख्या होगी 1 किसमें simple में अब इस में आते हैं, इस वाले में FCC में आते हैं, कोई आब से पुछेगा FCC में total particle कितने हैं, तो बेटा, FCC में पार्टिकल कोनों पर भी है और फलक के केंदर पर है, तो कोनों के लिए क्या होता है, 1 by 8 into 8, that is 1, किसे के लिए, कोने के लिए, कोना मतलब कॉर्णर, कॉर्णर, और बेटा, जो फेस होता है, फेस, अभी फेस के लिए क्या बताया था हमें, जुटा टीकल हो गया चार तो कोई अगर आपसे पूछेगा कि एप सीची में टोटल पार्टिकल कि प्रक्न कितने होते हैं तो आपका जवाब होगा चार थीक अब आते हैं नीचे वाले में अब आप से की अनता केंदरिय यानिकि बॉडि सेंटर में बॉडि सेंटर में यहां भी तो कॉर्णर है यहां भी कॉर्णर है और कॉर्णर पर क्या फॉर्मला लगता है जी वन बाई एक इंट सकता यह पूरा-पूरा इसी का है अरे भई पार्टिक्ल अगर फलक पे होगा Kohni hai मजा फिरम खाफ तो उसे मेरे अलावा दूसरे घंडी मातें Config cocaine अगर से लेकिन कोई मेरे अंदर है मेरे घंड के अंदर हैं तो मेरा पूरा पूरा होगा तो जो Center में होता है center में अंदर में वह पूरा-पूरा लेते यहां पर लिखुनगा मैं तो अब बताओ दो तो आपको क्या याद रखना है बेटा कोई आपसे पूछेगा सी सी में कितने पार्टिकल होते हैं टोटल तो आपका जवाब होगा वन तो आपका जवाब होगा 4 यानि कि 4 और अगर बी सी सी में पूछेगा कोई तो आप कहेंगे टोटल पार्टिकल होंगे 2 और ये जो तरीका है आप ध्यारक ना आप इसको सुत्र मस्상ज़िए आप इसको फॉर्मूला मत समझो आप किसी घं को देखने के बाद जो उसमें जो कण होते हैं उनकी इस्थिती को देखने के बाद आप खुद बखुद यह फॉर्मूला बना सकते हैं अब इनके अलावा कोई नया टाइप का घं आ गया तो मैं कैसे बनाऊंगा फॉर्मूला बताता हूं पहले से कॉपी कर लेजिए इतना तो मीनिमिम्म आपको याद रख नहीं है हाँ यह शॉट फॉर्म जरूर याद रखने बेटी जरूर याद रखना ठीक है चलो इसे कॉपी करो या स्क्रीशॉट लेलो जो भी है बेटा आगे बरते चलो अब मैं आपको दिख तो आगी नहीं कोशन आ गया किसी ने पूच दिया कि भई एक घन है एक यूणिट रहे जिसमें जिसमें पार्टिकल्स कौनों पर है जो परमाडू है और सिर्फ और सिर्फ दो पलक पर है तो छे फलक होते हैं किसी भी दौ फलक में पार् 50 रखदो अब किसीMus पुछा संख्या कितनी होगे टोटल पाटिकल कितने होंगे तो अब आपको यहां बताना है कि टोटल एटम्स कितने होंगे टोटल एटम्स कितने होंगे तो कितने होंगे बैटा चलिए देखते हैं तो यह बताओ यह बताओ corner पे corner के लिए क्या formula होता है 1 by 8 into 8 that is 1 अब बस मुझे इतना बता दो इस 8 का क्या मतलब है इस 8 का मतलब है 8 कोनों में particle है 8 8 हो कोनों में particle है अच्छा जी अब ये तो हो गया corner के लिए corner के लिए अब फलक फलक के लिए मैंने क्या formula बताया था तो फलक के लिए formula था 1 by 2 into 6 पर बेटा इस 6 का मतलब क्या होता है 6 का मतलब होता है कि 6 फलक में आपको particle दिखने चाहिए 6 का मतलब होता है 6 फलक में आपको particle दिखने चीपर बेटा यहाँ तो सिर्फ 2 ही फलक में particle है तो अब यहाँ 6 ना लिखके यहाँ पर 6 ना लिखेंगे बटर 2 क्योंकि दो ही फलक है मेरे पास दो ही फलक है तो अब किता हो गया 1 तो यह किसके लिए हो गया फेस के लिए तो बताए कुल मिला के टोटल कितने पार्टीकल हो गया दो तो इस तरह से आप किसी भी स्ट्रक्चर को देखके उसका जो कुल संख्या है करो कि इसको अपनी काल सकते हैं इसे कपी करो और एक्जांपल दिखाता हूं मैं हाँ चलो अब एक दूसरा एक्जांपल माल लो किसी कोशन में पूछ दिया कि एक घन है जिसमें जिसमें परमाडों सभी कोनों पर है सभी कोनों पर है और साथीजिसाथ 12 किनारे होते हैं बारा में से चार किनारों में पार्टीकल से तो बताए कुल संख्या कितनी होगी इसकी और वो की परमाड़ वो की कुल संख्या कितनी होगी बताओ हां बताओ कितने यहाँ पर कण होंगे बैटा कॉर्नर के लिए 1 by 8 into 8 that is 1 8 क्यों लिखा क्यों आठो कोनों में पार्टिकल है और किनारे के लिए क्या बताया था 1 by 4 into किता लिखू चार ही चार ही किनारों में पार्टिक्र तो 4 that is 1 कुल संख्या कितनी होगी टू कुल संख्या कितनी होगी टू चार ही किनारे है और가 चाहरी किनारे हैं, आयसंद में, चलो, अगला एक्जामपल देखो, अगला एक्जामपल दिखाता हूँ मैं आपको बेटा, चलो, एक एक्जामपल और देखो, मालो किसी प्रक्ष्ण में पूछा गया, कि एक यूनिट सेल है, एक ध्याम से सुनना क्या बोर रहूं मैं, एक यूनिट सेल है, जिसमें ऑक्सीजन नाम का एटम कोनो पर है, केल्सियम नाम का एटम केल्सियम नाम का एटम है, वो केंदर पर है, सेंटर पर है, घं के सेंटर पर है, और, है, एक मिनट, एक मिनट ना बेटा, हुआ, है, यह न, ऑक्सीजन एक मिनट, थोड़ रूंह जाओ, हाँ जी, हाँ ऑक्सीजन एटम ना फेस में लेते हैं, यह फेस में हैं, फलक पर है, जो calcium है ये corner पे ले लेते हैं corner पर ले लेते हैं और carbon नाम का atom body के center पे है body के center पे तो चलिए बताइए ये तीनों मिलके कौन सा formula तयार करेंगे ये तीनों मिलके कौन सा formula तयार करेंगे तो यहां देखना बैटा, क्या करेंगे सबसे पहले oxygen या फिर एक काम करते हैं हां, सबसे पहले calcium atom की संख्या निकालते हैं calcium atom की संख्या, तो calcium कहा पर है, corner पे है तो corner के लिए क्ले क्या होता है, 1 by 8 into 8 that is 1 ठीक है, अब carbon atom की संख्या निकालते हैं carbon कहा है, carbon कहा है, center में है तो सेंटर में होता है, तो सिंगल होता है, यह हो गया बेटा 1, अब ऑक्सीजन कहा है, ऑक्सीजन एटम फलक पे है, सारे फलक पे है, तो 1 बाइ 2 इंटू 6, that is 3, तो कुल मिलाके, कैलसियम की संख्या I1, कार्बन की संख्या I1, और ऑक्सीजन संख्या I3, इसका मतलब है, कि आ बनाने के लिए भी एक्जाम में आता है, कबी कीजिए इसको, चलिए, अब, हाँ चलिए बटा उल्टा लिग दे कोई बात नहीं, पर एक जाना पचाना फॉर्मला बनना चाहिए, इसलिए ऐसा, ठीक है, हाँ जी, चलो, एक एक्जाम पर और देखो, एक प्रस्ण मैं आप को अपने तरफ से दे रहा हूं, उजब बना के बता रहा, ठीक है, माल लिजिए, कि एक यूनिट सेल है, इस यूनिट सेल में, ए, बी और सी नाम के एटम है, एटम ए जो है, गौर सुनना, एटम ए जो है, ये, आ, आल, कॉर्नर, सभी कोनों में, ए सभी कोनों पर है, बी ज जो है जहां सुनना बी जो है यह सेंटर पे है सेंटर पे है और जो सी है एटम सी है वो आँ अनली फोर फेस छे फलक में से सिर्फ चार फलक में सी पाया जाएगा तो बताईए इस कंपाउंड का का फॉर्मूला क्या होगा इस सेंटर पे हैं और जो सी होचार फलक में ले लेते है चले बताईए इस घन का सूत्र क्या होगा मैंने कुल संख्या नहीं पूछा है अमरिता बेटा मैंने कुल संख्या नहीं पूछा है मैंने इस ABC ये तीनों मिल के क्या सूत्र बनाएंगे क्या formula बनाएंगे ये पूछ रहा हूँ सही जवाब ABC2 ये है इस इश्टचर का formula ठीक आज मैंने आज मैंने कुछ बेहत साधरन कोशन आपको करवाएं हैं और मैं आपको घर में बनाने के लिए ठीक है मैं आपको ना कुछ कोशन देता हूँ बेटा आप इसको घर मना लीजेगा मैं आप लोगों को कुछ प्रशन दे रहा हूँ ये आप घर में बनाएंगे और निस्चित है कि इसमें से एक दो कोशन या तो आप से नहीं बनेंगे ये आपको थोड़ी परिशानी हो सकती है और मुझे पता है मुझे पता है कि आपको कौन-कौन से प्रशन में परिशानी हो सकती है फिर भी मैं कहूंगा एक बार कोशिस जरू करना बनाने का और जो भी कोशन नहीं बनेगा मुझे तो पता है मुझे मालूम है कि आपको कौन-कौन से कोशन में डाउट आने वाला है तो अगले class में उन्हीं questions के doubt को clear करते वे हम आगे बढ़ेंगे तो चलो इन questions का एक screenshot ले लो यहां potation का spelling थोड़ा सा mistake है cooperate कर लेना यहाँ ठीक है potation के यहाँ spelling ठीक है वहाँ वहाँ थोड़ा उल्टा हो गया है अगले क्लास में इसमें से जो प्रस्ट नाप से नहीं बनेंगे उसको पहले मैं समझाऊंगा फिर चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और उसमें हम लोगोंने जो यूनिट सेल होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में बात किया था और ये भी देखा था कि किसी भी यूनिट सेल में जो कन होते हैं वो किस-किस जगे पर पाया जाएगा उसके अधार पे हमने उसे कुछ हि बेसिकली तीन तरा का होता है एक क्या था बेटा सरल गन्य सराचना जिसको हम लोग Symmple जिसे हम लोग बॉडी centered cubic unit cell कहते थे याद रखना इनका जो short जो abbreviation होता है उसको आपको याद रखना पड़ेगा जो simple cubic unit cell है इसे हम लोग s c c से दर्शाते हैं face center वाले को, फलक केंदरे वाले को, f c c से और जो अंता केंदरे वाले हैं उसको हम लोग b c c से दर्शाते हैं कुछ बाते और याद दिला दूं कि s c c में कुल परमाडवों की जो संख्या थी वो किता थे बैटा? 1 by 8 into 8 that is 1 जो फलक केंदरे था इसमें कुल अडवों की संख्या कितनी थी? तो ये था 1 by 8 into 8 that is 1 और था 1 by 2 into 6 that is 3 तो टोटल हो गया था ये हमारा 4 तो चार जो पार्टिकल थे वो थे इसके बाद bcc में कुण अडवों की संख्या कितनी थी? तो ये थी 1 by 8 into 8 1 plus 1 जो घन के केंदरे में रहता है उसको हम एक लेकर के चलते हैं तो कुल यहाँ पर कणों की संख्या कितनी थी? तो पिछले क्लास में हमने सिर्फ यह देखा था कि किसी भी जो घनिसा रचना है किसी भी क्यूबिक सेल में कितने कितने परमाडू जो है वो पाय जाते हैं फिर उसके बाद हम लोगों ने कुछ कोशन्स भी किया था कुछ एक्जामपल मैंने आपको बताये थे और मैंने कुछ कोशन्स भी आपको दिये थे और मैंने आपसे कहा था यह वो कोशन्स बना के देखिएगा और जो कोशन्स नहीं बनेगा वो मैं आपसे डिसकस करूंगा तो वो कोशन्स एक बार मैं आपके सामने डिस्प्ले कर देता हूँ यह देखिए तो यह है वो सारे कोशन्स जो हम लोग ने पिछले क्लास में मैंने आपके साथ में डिस्प्ले किया था और कहा था एक बर इसको बना के देखिएगा तो काम कीजिए इसको एक बर और ध्यान से देखिए और मुझे बताईए इसमें से कौन-कौन सा कोशन आप ल देखिए आपके मैं कमेंट पड़ पा रहा हूं लगभग लोग जो है सारे कौशना मना लि conventions पर जड़ लोग मुझे लिख करके भेज रहे हैं तीसर ना कोशन और चौफ़ा कोशन कुछ लोग लिख करके भेज रहे हैं कि थर्ड कोशन और फौर्थ कोशन में आपको डाव तो यह जो कोशन से नीचे वाले दो यह एक बार मैं आपको समझा देता हूं कि कैसे बनेगा मैं चाहता हूं कि यह दो कोशन तो हम बना ही लेंगे इससे पहले इन दोनों कोशन को बनाने से पहले मैं आपको कुछ अपने तरफ से एक्जामपल देना चाहता हूं उस एक्जाम कि सपोज आपके पास कोई ठोस है जिसके अंदर जिसके अंदर 200 अणू है या परमाडू है जिसके अंदर 200 परमाडू है या एटम्स है गौड सुनेगा किसी ने question में पूछ दिया कि हमारे पास एक ठोस है जिसमें दो सब परमाडू है यानिकी एटम्स है तो आपको आपको ये बतारा है कि इस ठोस के अंदर कुल इस ठोस के अंदर कुल unit cell कितने होंगे कितने होंगे ध्या सुने तो question में कोशन में हाँ पर क्या बोला मैंने कि अगर आपके सामने एक ठोस आजा जिसमें 200 परमाड़ू है 200 एटम है तो बताए उसमें कुल यूनिट सेल की संख्या कितनी होगी और अगर और आपको वहाँ पर दिया हुआ है कि आपका जो ठोस है आपका जो ठोस है वो FCC तरीके से क्रि अब तु मुझको यह बताओ कि अगर आपके सामने FCC आजया है तो उन्हीन कुल परमाड़ू की संख्या कितनी होती है तो अभी मैंने कुछ देर पहले आपको बताया था, अभी मैंने कुछ देर पहले होता था कि FCC में, FCC में कुल परमाड़ों की जो संख्या है, वो कीता होता है बटा, फोर, तो मुझे आप ये बताओ, FCC का एक यूनिट सेल, FCC का एक यूनिट इकाई सेल के अंदर चार जो है होते हैं, इस बात को आपको दिमान में रखना है, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए, उस हिसाब से अगर देखा जाए, तो अब तुम मुझे बताओ, कि FCC में, FCC में एक जो यूनिट सेल होता है, इकाई सेल होता है, उसमें चार कण होते हैं, या मैं ऐसा कह सकता हूं क्या कि चार एटम चार एटम मिलके बनाते हैं एक इकाई सेल यानि कि एक यूनिट सेल एक यूनिट सेल बनाते हैं एपसीसी में एपसीसी में चार एटम मिलके एक यूनिट सेल बनाते हैं तो बैटा एक एटम एक परमाडू कितना unit cell बनाएगा 1 by 4 unit cell बनाएगा तो फिर कितना बोला है मैंने 200 तो फिर 200 परमाडू यानि कि 200 atom मिलके कितने unit cell बनाएगे यह होगा बैटा 1 by 4 into 200 unit cell तो मैंने question में क्या पूछा था मैंने question में आप से यह पूछा था कि अगर किसी ठोस में 200 परमाडू पाया जा रहे हैं तो 200 परमाडू मिलके कितने unit cell बनाएगे कितने unit cell बनाएगे यदि वो FCC तरीके से क्रिश्टली करण हुए हो या क्रिश्टलाइज हो तो आपने कहा कि FCC के अंदर आपने कहा कि FCC में FCC में चार एटम मिलके एक इकाई cell बनाते हैं तो 200 एटम मिलके कितने unit cell बनाएगे तो यह जो प्रस्ण है इसे नोट कर लीजिए इसी पर आधारित है वो जो मैंने अभी कोशन बताया था न कुछ दर पहले वो इसी पर आधारित है तो पहले आप इसको एक बार नोट कर लो प्लीज ओके अधरसर आपका जो चैट मुझे दिख रहा है न वो किसी वज़े से बार-बार डिसपियर हो जा रहा था आपके जो लाइव चैट है वो अच्छली गयाब हो जा रहा था इसलिए थोरा सा क्लास जो है वो डिश्टर्ब हो रहा था चलो ठीक है तो बैटा यह बन गया सबसे बन जाएगा यह आगे बताओ ठीक चलो इसी प्रकार का इसी प्रकार का एक और एक्जामपल आपको दिखाता हूँ मैं जाद गौर से सुनना बैटा इसी प्रकार का चलो एक और एक्जामपल मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ देखो माल लोyas किसी ने किसी ने हमसे पूछा ध्यान देना एक प्रशन आपके सामें रखता हूं इस बार मैंने आपसे प्रशन में यह पूछा कि माल लोग आपके पास 5 ग्राम सोडियम का ठोस है पांच गराम सोडियम का ठोस है ध्या सुनने बिटा पांच गराम सोडियम का ठोस है तो आपको बताना है कि यदि सोडियम यदि सोडियम एप सी सी क्रिश्टलाइज होगा यदि सोडियम एप सी सी तरीके से FCC तरीके से crystallize होगा crystallic run उसका हुआ होगा तो बताइए sodium के अंदर कितने sodium के अंदर कितने iqai cell कितने iqai cell cell होंगे कितने unit cell होंगे प्रस्ट क्या है आपका कोशन क्या है पिटापका कोशन में पूछ रहे हैं अगर आपको मैं 5 ग्राम sodium दे दूँ और अगर sodium FCC तरीके से crystallize है तो बताओ sodium में कितने iqai cell पाय जाएंगे और आपको प्रस्ट में दिया हुआ है कि sodium का जो अणु भार है sodium का जो अणु भार है वो 23 ग्राम प्रती मोल है sodium का जो अणु भार है या आपको पता ही होगा sodium का जो अणु भार है वो 23 ग्राम होता है तो चलिए अब इस प्रस्ट को किस तरीके से बनाया जाएगा इसके बादे में बात करते हैं तो प्रस्ट में क्या पुछा गया है कि 5 ग्राम sodium के अंदर कितने सारे iqai cell होंगे कितने सारे unit cell होंगे तो अब तु मुझे यह बताओ सबसे पहले मैं आपसे question पूछता हूँ कि sodium अचा sodium का तो अडु भार मैंने लिखी दिया है एक दूसरा example पूछता हूँ carbon के carbon के एक परमाडू का दर्वेमान कितना होता है भार कितना होता है carbon के carbon के एक परमाडू का एक एक एटम का वेट कितना होगा बताएंगे प्लीज carbon के एक एटम का वेट कितना होगा अखंड भारत 12 तेजपाल 12 अंजली 12 सोनल 12 सबने आशर दिया है बेटा 12 ओके ध्यास सुनो मैंने आपसे पूछा carbon के carbon के एक एक एटम का वेट कितना होगा carbon के एक एटम का वेट कितना होगा तुमने लिखा है 12 ग्राम तुमने लिखा है 12 ग्राम यह आंसर सही नहीं है carbon के एक एटम का वेट 12 ग्राम नहीं होता आपने class 11 चेप्टर में class 11 में जो first chapter था class 11 में जो first chapter था mole मोल वाला जो चैप्टर था उसमें मोल के सिध्धाच में आपको कुछ चीजे पढ़ाई गई है चलिए अब मैं आपको याद दिलाता हूं गौर सुनना मैंने आपसे पूछा कि कार्बन के एक एटम के वेट कितना होगा तुमने लिखा है 12 ग्राम तुम खुछ सोचो कार्ब बहुत प्रशन है कितना सारा एकम लेकि हाऊ तो बेटा तो बेटा आप जब 6.022 into 10 to the power 23, carbon का atom लाओगे, carbon का अगर atom लाओगे तब जाके होगा 12 gram और इसको क्या बोलते हैं बेटा मोल, इसके क्या बोलते हैं एक मोल, तो याद रखना, कोई भी आप से पुछेगा, कोई भी आप से पुछे, carbon के कितने सारे atom का वेट 12 gram होता है, तो एक atom का वेट 12 gram होता है मत देना आप बोलना 6.0 to 2 10 to the power 23 carbon के atom का वजन होता है 12 ग्राम ठीक उसी प्रकार ठीक उसी प्रकार अगर मैं आपसे पुछूं अगर मैं आपसे ये पुछूं कि sodium का sodium का आणविक दरवेमान 23 ग्राम है तो उसका ये मतलब थोड़ी के एक sodium का वेट 23 ग्राम होगा तो उसका ये है कि 6.022 into 10 to the power 23 sodium के जो परमाडू होंगे जो एटम होंगे उसका वजन होता है 23 ग्राम उसका वजन होता है 23 ग्राम तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि 23 ग्राम sodium के अंदर 6.022 into 10 to the power 23 एटम होते हैं मैं ऐसा कह सकता हूँ न कि 23 ग्राम sodium के अंदर इतने एटम होते हैं तो बेटा 23 ग्राम के अंदर अगर इतने एटम होते हैं तो पांच ग्राम में कितने एटम होंगे तो फिर पांच ग्राम sodium के अंदर कितने एटम होंगे 6.022 into 10 to the power 23 into 5 divided by 23 एटम होंगे तो ये देखिए ये देखिए आपने ये पता लगा लिया आपने यहाँ पर ये पता लगा लिया कि 5 ग्राम sodium में कितने सारे कितने सारे परमाडू होते हैं कितने सारे एटम होते हैं पर आपने ये क्यों निकाला पर आपने ये क्यों निकाला मैं आखों दिखाता हूं हमारा प्रस्ण क्या था हमारा प्रस्ण क्या था कि 5 ग्राम के अंदर कितने सारे एकाई सेल होंगे तो पहले मैंने क्या निकाल लिया 5 ग्राम के अंदर कितने ए लेखते हैं तो बैटा फिर यहां FCC लिखा हुआ है फिर वहां FCC लिखा हुआ हुआ तो आपको तो पता है कि FCC में FCC में जो चार एटम होते हैं वो मिल के एक unit cell बनाते हैं तो एक एंटम मिलके कितना इन्ट चल बनाएंगे तो फीर तो फिर इतने एंटम मिलके कितने इन्टट बनाएंगे तो बैटा 6.022 into 10 to the power 23 into 5 divided by 23 atom मिल के कितने unit cell बनाएंगे तो 6.022 into 10 to the power 23 into 5 upon 23 1 by 4 इतने सारे इकाई सेल बनेंगे तो कोशन में क्या था तो कोशन में क्या था कि 5 ग्राम में प्रस्ट नहीं है था कि 5 ग्राम में कितने इकाई सेल बनेंगे तो मैंने पहले क्या किया 5 ग्राम में कितने परमाडू है वो निकाल लिया फिर उतने परमाडू में फिर फिर उतने परमाडू में उतने परमाडू में कितने इकाई सेल होंगे मैंने वो निकाल लिया तो इस तरह से इन कोशन को बनाया जाता है तो प्लीज इसे copy कर लेंगे बेटा, यह example मैंने अपने तरफ से बताया है, कैसा आपने copy कर लिया, ओके चलो तो अब एक काम करते हैं, वो जो प्रस्ण आपको दिये गए थे, जरा उस पे वापस आते हैं बेटा, तो वो जो प्रस्ण आपको दिये गए थे, जरा उस पे बनाईएगा, तो मेरे ख्याल से ये दो कोश्ण तो आपने बहुत आसानी से बना लिये होंगे, इन दो कोश्ण में थोड़ा सा दिक्कत हुआ होगा, तो उसको देख लेते हैं फिर, को दिक्कत निये, जरा एक बार कोशिस कीजिए, इसको बनाने का, अभी जो मैंने बताय ऐसा ही बनेगा, जैसे अभी कुछ दर पहले मैंने आपको अपने तरफ से एक्जामपल दिया था, आप इस कोश्ण को बनाएंगे, तो जैसे मैंने अभी बताया था, से वाइसी बनेगा, और इसके बाद वाला कोश्ण भी, जो पोटेशन वाला है, ये भी बिल्कुल सकं करने होंगे बेटा, तभी तो समझ में आएगा, ये देखो FCC मतलब होता है, फलक के अंदर है और प्रश्न में लिखा हुआ आता है, कि आपका जो ठोस है, वो FCC है, एक कि FCC है, कि BTC है, तो जब भी FCC लिखा हुआएगा, तो हम कर्णो की संख्या कितना ले लिएते है, फो वापस आते हैं अब आज के क्लास में चेप्टर को आगे बढ़ाते हैं और आज जो टॉपिक हम देखने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है बेटा density ध्यान सुनेंगे तो आज के क्लास में जो टॉपिक हम देखने जा रहे हैं टॉपिक का नाम है बेटा density density of unit cell ओके यह बहुत important टॉपिक है इसके numerical भी आते हैं इसके numerical भी आते हैं और theory भी आता है board exam में अब वापस आते हैं बेटा density का मतलब क्या है और यहाँ पर मुझे density जैसा concept क्यों पढ़ना पढ़ रहा है इस chapter में density मुझे क्यों पढ़ना पढ़ भूलेंगे नहीं आप ठोसवस्ता पढ़ रहे हैं बेटा आप ठोस अवस्ता पढ़ रहे है और ठोस अपने भारी घंत के कारान जाना जाता है भाई यह जो टॉपिक है घनतव यह हम क्यों पढ़ रहे हैं सबको पता है बेटा कि गैस के जो परमाडू होते हैं वो दूर दूर होते हैं लिक्विट के परमाडू थोड़े पास होते हैं और जो ठोस होते हैं उसके जो परमाडू होते हैं वो एकदम पास पास होते हैं जुड़े होते हैं एक दूसरे के साथ टाइटली जुड़े होते हैं अब सभाविक सी बात है कि ये परमाडू अगर एक दूसरे के साथ एकदम टाइटली जुड़े होंगे तो इनका घनत्व इनका जो डेंसिटी ह वो बहुत हाई होगा, डेंसिटी बहुत हाई होगा, तो बेटा हम इस चेप्टर में घनत्व नाम का टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो ठोस होता है, ठोस वो अपने भारी घनत्व के कारण जाना जाता है, तो सुभाविक सी बात है, ये टॉपिक तो मुझे इस च रहा चुका हूँ, कि भई, किसी भी ठोस के अंदर, किसी भी ठोस के अंदर, बहुत सारे इकाई सेल होते हैं, ये देखो, ऐसे बहुत सारे इकाई सेल होते हैं, आपने ये पहले ही पढ़ा हुआ है, आपने ये पहले ही पढ़ा हुआ है, कि एक ठोस के अंदर, ऐसे बहुत सारे इकाई सेल होते हैं तो बेटा सिम्पल सी बात है कि अगर आपको ये पता चल जाए कि एक इकाई सेल का घनत्व कितना है तो अपने आप समझ जाएंगे कि पूरे ठोस का घनत्व कितना है वही सिम्पल सी बात है एक unit cell का density पता करना पड़ेगा और अगर आपने कह दिया कि इस थोस का इस थोस के अंदर जो join cell है उसका density बहुत हाई है तो कह देना पूरे solid का density बहुत हाई होगा तो complex बात है सिंपल सी बात है किसी थोस का घंदध वो पता करने से पहले आप पहले किसी इकाई सेल का घ्नत्व पता कर लो फिर अपने आप आपको पूरे ठोस का जो घ्नत्व मालूंन चल जाएगा, तो चली देखते हैं, कि किसी भी ठोस का अंदर जो इकाई सेल होते हैं, उनका घ्नत्व कैसे निकाला जाता है, खान सुनेंगे बेटा, अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ, कि किसी भी ठोस के अंदर जो इकाई सेल होते हैं, उनका घंटव कैसे रिकालते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि किसी भी किसी भी इकाई सेल का कैसे निकालते हैं गहनत वह गौर से सुन्येगा तो अब यह बताओ आपको किसी इकाई सेल का घहनत वह निकालना है तो बेटा मैं ने क्या किया मेरे पास तो कई प्रकार के इकाई सेल है मेरे पास तो कई प्रकार के इकाई सेल हैं रगू थोड़ा ध्यान दे बेटा हाँ तो कई प्रकार के इकाई सेल हैं क्या सिंपल वाला फेस सेंटर वाला बॉडी सेंटर वाला है ना एक क्या था सरल घन्य इकाई सेल दूसरा फलक केंदरे इकाई सेल तीसरा अंता केंदरे इकाई सेल तो बेटा हमें काम करते हैं एक इकाई सेल का घनत्व निकालने के लिए हमना सिंपल वाला यानि कि सरल यूनिट सेल को ले लेते हैं तो ये देखिए मैंने यहाँ पर एक यूनिट सेल ले लिया मैंने यहाँ पर एक यूनिट सेल ले लिया और अब मैं इस unit cell का घनतव आपको निकाल के दिखाता हूँ तो सबसे पहले आप मुझे यह बताओ बेटा घनतव का क्या सूत्र होता है density कैसे निकालते हैं density कैसे निकालते हैं है जी तो अगर आपको density निकालना है तो density निकालने का formula होता है बेटा mass by volume याने की द्रव्यमान बटे आयतन यह बात हो सबको पता है किसी भी चीज का जब density हम निकालते हैं तो density निकालना तरीका है बटा द्रव्यमान बटे आयतन पर कोशन है किसका किसका density आप निकाल रहे हैं प्रस्न है कि आप आखिर किसका डेनसिटी निकाल रहे हैं यूनिट ल का इकाई चाहिए होगा आपको यूनिट चल का तो अगर आपको ये पता चल जाए कि किसी भी किसी भी इकाई चल का ड्रवय मान कितना है किसी भी 21 सेल का आयतन कितना है तो आप बहुत आसानी से उसका घंणतो निकाल सकते हैं तो कैसे निकालूं घंणतो यहाँ देखना तो यह एक unit cell है जिसमें मालो यहाँ पर कण रखे हुए हैं कोनों पर अब चलो सबसे पहले एक काम करते हैं हम सबसे पहले आयतन निकाल लेते हैं इस घंण सेल का पहले हम आयतन निकाल लेते हैं तो बेटा यह बताओ अगर मुझे वॉल्यूम निकालना है वॉल्यूम यानि कि अगर मुझे आयतन यहाँ पर निकालना है तो आप उच्छे ये बताईए, आप लोग एग बाप उच्छे बताओ, ये जो किनारा है, इसे आप क्या बोलते हैं बेटा, लंबाई, चवडाई, उच्छाई, लंबाई, चवडाई, उच्छाई, और आपको मैं बता दू, आपको मैं बता दू कि ये जो किनारा होता है न लंबाई, चवणाई, और उचाई, तीनों का जो गुडांक होता है, यही तो आयतन होता है, और आप कह रहे हैं कि लंबाई को भी आप A कहेंगे, चवणाई को भी आप A कहेंगे, यानि कि एज कहेंगे, और उचाई को भी अगर आप A कहेंगे, तो बेटा घनत वक्त, इस व हमको आयतन मिल गया हमको आयतन मिल गया अब देखते हैं द्रव्यमान कैसे निकालेंगे हम इस इकाई सेल का द्रव्यमान कैसे निकालेंगे तो बहुत सिंपल है सुनना बहुत सिंपल है अगर आप इस इकाई सेल का द्रव्यमान निकालना चाहते हो जहां सुनेंगे अगर अगर आप द्रव्यमान निकालना चाहते हो, एक मिनट, द्रव्यमान निकालना चाहते हो, अच्छा मुझे बताओ, द्रव्यमान मतलब की मास, यानि की वेट, वेट, आप मुझे बताओ, इस पूरे इकाई सेल का, इस पूरे इकाई सेल का, कैसे निकालेंगे आप द्रव्यम होगे अगर आपको यह पता चल जाए कि एक परमाडू का द्रयमान कितना है और यह पता चल जाए कि कुल परमाडू कितने हैं तो आपके सामने टोटल द्रयमान निकल के आ जाएगा अगर आपको इस यूनिट सेल का द्रयमान निकालना है तो क्या करेंगे अगर आपको एक परमाडू का द्रहवान पता है और अगर आपको टोटल कितने पर माडू है यह पता है तो फिर अपने का द्रव्यमान गुरा खुल पर्माणुकी संख्या अगर आपको इस इकाई सेल का द्रव्यमान निकालना है ड़ आपको दो बाते मामूमोंबादा चिहे एक कि एक पर्माणुकु द्रव्यमान कितना होता है और दूसरा कुल परमाड़ों की संख्या कितनी है तो सबसे पहले मुझी एक बाह बता बेटा सबसे पहले आप मुझी एक बाह बताईए कि एक परमाड़ू का दर्यमान कैसे निकालते हैं एक परमाड़ू का दर्यमान कैसे निकालते हैं अभी अभी मैंने बताया था अभी अभी मैंने आपको बताया था यह बताओ कि 6.022 x 10 to the power 23 जब इतना सारा इतना सारा तुमने sodium लिया था तब जाके उसका द्रवयमान था 23 ग्राम तो बेटा एक sodium के परमाडू का एक sodium के परमाडू का द्रव्यमान कितना होगा तो 23 बटे 6.022 इन्टू 10 पावर 23 तो आपने एक एटम का इस प्रकार से द्रव्यमान निकाला तो गोर सुनना कोई आप से पूस्ता है कि एक एक प्रमाडू का एक प्रमाडू का द्रव्यमान आप कैसे निकालेंगे तो आप बोलेंगे अुबार ये क्या है बैटा अडूबार ये तो अणूबार बटे इसको क्या बोलते हैं ये जो 6.022 इंटू 10 पावर 23 लिखा इ सैंक्टेशा ये है जी एवोगेड्रो एवोगेड्रो संख्या इसे क्या बोलते हैं बैटा एवोगेड्रो संख्या तो बस मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि एक परमाडू का द्रव्यमान कैसे निकालते हैं अरुभार बटे एवगेड्रो संख्या कैसे निकालते हैं अरुभार बटे एव वापस आते हैं तो अभी मैं आप आप से ये पूचा था कि एक पर्माडू का द्रह्यमान कैसे निकालते हैं तो वे बेटा आडू भार बटे आवो गेड रो संख्या तो ये है एक पर मार्मार्वाल निकाले कि तरीका तो अगर मैं इसको यहाँ to इसके मान को अगर यहाँ put up कर दो टो मैरा क्वेशन क्या बन जाएगा तो फिर मैरा उक्वेशन क्या कितनी हैं क्या है अडू भार बटे एक मिनट ओहो तो कैसे निकालेंगे यह निकालेंगे अडू भार बटे एवोगेड्रो संख्या गुड़ा इधार क्या लिखा है इधार क्या लिखा है बेटा कुल परमाडवो की संख्या तो लीजिए तो लीजिए हमको हमको यहाँ पर घंत्म निकालने के लिए हमको द्रव्यमान चाहिए था और आयतन चाहिए था था थो बेटा हमने यहाँ पर आयतन निकाल लिया है और यहाँ पर द्रव्यमान भी निकाल लिया है, तो चलिए, इनके मान को अगर वहाँ पूटप करें, अगर इनके मान को हम वहाँ पूटप करें, तो नतिजा क्या होगा, तो चलो देखते हैं, डेंसिटी निकलने वाला है, जल्दी बताईए, द्रव्यमान का मैंने क्या फॉर्मूले यहा पर अडुभार बटे एवोगेड्रो संख्या क्या लिखाया पर बेटा कुल कुल पर मारवो की संख्या कुल पर मारवो की संख्या और नीचे में क्या लिखा हुआ पटा आयतन तो बस समझे लो ये है फॉर्मूला किसी भी इकाई सेल का घरत्व निकालने का ये है फॉर्मूला किसी भी इकाई सेल का घरत्व निकालने का तो बस मैंने क्या किया मैंने यहाँ पर दो चीज़े की हैं घनत वरी कालले का तरीका होता है द्रवेमान बटे आयतन तो मैंने यहाँ पर आयतन बता दिया आपको आयतन कितना है एक क्यूब और द्रवेमान कितना होता है वो भी मैंने बता दिया इसको बस मैंने यहाँ पूट अप किया और एक बार मैं clear आपको लिख देता हूँ, यहाँ देखना, मैंने आप से क्या पूछा था कि density, एक मिनट, मैंने आप से पूछा था कि density याने कि घनत्व आपको किसका निकालना है, यूनिट सेल का, तो इसका सुत्र बना, इसका सुत्र बना, अडू भार, अडू भार, गुडा कुल परमाडवो की संख्या बटे आयतन गुडा अवोगेडरो संख्या और इस फॉर्मूला को, इस फॉर्मूला को ऐसे भी लिखते हैं बेटा, अरू भार को M से दर्स आते हैं, कुल परमाडवो की संख्या को Z से दर्स आते हैं, आयतन को A क्यूब से दर्स आते हैं, और अवोगेडरो संख्या को N नौट से दर्स आया जाता, तो ये है, मा यह किसी भी इकाई सेल का घरता वनिकांने का formula अ कि यह फॉर्मला यहाँ, यहाँ पर बनेंगा, तो इसके पहर लिख लो बैटा, तो जब qoshen बनाएंगे, जब numerical बनाएंगे, तो यह वाला formula आपको use करना है, यह formula आपको use करना है, लिख लेंगे, लेकिन अब होता क्या है? य ये तो एक्जाम में अगर कोशन पूछ दिया कि किसी भी इकाई सेल का घनत वोनीकाल के बताओ तो आप इसको बस जो कुछ मैंने बताया है उसको आप लिग दीजेगा उसको आप लिग दीजेगा लेकिन जब निमेरिकल आएगा जब निमेरिकल आएगा तो फिर उस केस में होता क्या है, simple theory पढ़ने से numerical पूरा पूरा नहीं बनता, गौर सुनेगा, पूरा theory पढ़ने से आप numerical पूरी तरीके से नहीं बना पाओगे, numerical बनाने के लिए आपको formula तो याद हो नहीं चाहिए, साथी साथ और भी कुछ छोटी मोटी चीजी आपको मालूम होने चाहिए, numerical ब formula है, इस formula में जो M है, M है, बेटा वो atomic mass है, जरत Z के बारे में जान लेते हैं, जरत Z के बारे में जान लेते हैं, मैंने पूछा, Z क्या है, तो Z है कुल परमाड़ों की संख्या, तो आपको पता है, कुल परमाड़ों की संख्या कितनी होगी, तो Z का मान एक होगा, अगर सरल केंद्रिय याने की FCC ठोस होगा तो तो जब numerical बनाओगे तो प्रश्ण में लिखा हुआ आएगा कि आपका जो ठोस है वो सरल घनी सरचना वाला है कि फलक केंद्रिय सरचना वाला है कि अंता केंद्रिय सरचना वाला है तो प्रश्ण में लिखा हुआ आएगा तो उसके अधार पर Z का मान आपको लेना है, अच्छा, अब यहाँ पर N not क्या है, तो बटा N not Avogadro संख्या है, जिसको क्या लिखते हैं हम लोग, 6.022 into 10 power 23, अब मैं आपको एक बात बता दू, जिब आप numerical solve करोगे, तो बटा numerical solve करते वक, 6.022 लिखने से, जो calculation है, जो गड़ना आप करते हैं वो थोड़ा कठीन हो जाता है, मैं आपको एक सरल तरीका बताता हूँ, जब भी आप exam में 6.022 लिखते हो, तो calculation थोड़ा जादा हो जाता है, तो आप चाहो, आप चाहो तो exam में, आप सिर्फ इसको न, 6 into 10 power 23 लेके भी हल कर सकते हो, यादगना, लिखना 6.022 ही, लिखने का काम जब करोगे, तो लिखते समय 6.022 लिखना, पर जब गड़ना करो, जब calculation करोगे, तो calculation करते बाद, आप 6 लेके बनाना, answer लगभग उतना ही आता है, अब आप देख लिजी, अगर आपको लगता है, कि 6.022 लेके आप हल कर सकते हो, तो अच्छी बात है बेटा, पर कई बच्चों को थोड़ी calculation में परिशानी होती ही, मुझे पता है, खास करके जो बायो वाले बच्चे होते हैं, उनको calculation में थोड़ी दिक्कत होती है, तो वो चाहें, तो 6 लेके आप हल करना, answer लगभग उतना ही आएगा, ठीक है, पर लिखेंगे यही, बस हल करते हो, तो 6 ले Age, मतलब किनारा, किनारा या किनारे की दूरी, या किनारे की दूरी, अब यह क्या चीज़ है, तो अभी कुछ दिर पहले मैंने आपको ऐसा structure बना के बता味 था ने, बैटा, तो जब भी आपको एक आमान जब भी आपको एक आमान दिया रहेगा, तो समझ जाना आपको क्या दिया है आपको एक कंड से दूसरे कंड तक की दूरी दी हुई है जब भी किसी प्रस्ट में आपको एक आमान दिया रहेगा तो समझ जाना आपको एक परमाडू से दूसरे परमाडू तक का डिश्टेज दिया हुआ है तो ठीक है तो ए का मतलब हो किनारे की लंबाई होगी हो किनारे की लंबाई होगी दूरी नहीं होगी हाँ अब वापस आते हैं अब प्रॉब्लम क्या है आपको पता है आपके बुक में जितने भी प्रश्ण दिये हुए हैं आपके बुक में जितने भी प्रश्ण दिये हुए हैं उनमें एका जो मान है वो पीको मिटर में दिया रहता है, एका जो मान है, वो पीको मिटर में दिया रहता है, अब परशानी क्या होगी? अब परशानी क्या होगी? जब आप घनत वो निकालेंगे, जब आप घनत वो निकालेंगे, तो बेटा, एका मान आप पीको मिटर में लेंगे, अगर एका मान आप पीको मिटर में लेंगे तो ऐसे में घनत्व का इकाई क्या बन जाएगा अच्छा घनत्व का इकाई क्या होता है ग्राम पर सेंटीमिटर क्यूब ये इसकी इकाई है ये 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 घनत्व की इकाई है तो अब दिक्कत क्या है दिक्कत ये है कि घनत्व की इकाई होती है ग राम प्रती सेंटीमीटर क्यूब पर सेंटीमीटर क्यूब अब रॉबलम क्या है कि तुम्हारे प्रषण में आप खोल के देखो जितने प्रषण आपके बुक में दिये हैंने हर बार एक जो मान है वहirty को मितर में दिया रहता है और 우리가 कि आपको किसमे लाना है सेंटीमेटर में तो आप पीको मिटर को सेंटीमीटर कैसे तो यहां सुनना डेटा मैं कुछ दूमर न는 आपको बता है ठीक है जैसे कि एक पीको मीटर दस के घंड में होता है 10 to the power 10 cm के बराबर एक आंघ च्ट्रॉंग 10 to the power minus 8 cm के बराबर होता है 1 nanometer 10 to the power minus 7 cm के बराबर होता है 1 micrometer 10 to the power minus 5 cm के बराबर होता है तो ये सब कुछ छोटी मोटी चीजे हैं जो आपको पता होना चाहिए ये कुछ छोटी मोटी चीजे हैं जो आपको पता होना चाहिए तभी आप निमेरिकल बना पाऊगे तो काम करो पहले आप इसको लिख लो फिर बताता हूं कि इसका उपयोग कैसे करेंगे लिखो बैटा क्या है ना आफ लाइन पढ़ाते पढ़ाते ही आदत हो गया है जब भी आफ लाइन क्लास चलती है तो बच्चों को बोलना पड़ता है कि चलो इसे कॉपी करो पर ऑनलाइन में फैदा कि हाँ भई स्क्रींशॉट ले लिए या वीडियो तो ही हमारे पास दुबारा एक बार पीछे जाएंगे और देख सकते हैं चलो ठीक है हाँ तो आप चलो मैं आपको दिखाता हूं इसको उप्योग कैसे करेंगे इसको उप्योग कैसे करेंगे तो यह बताओ कि अभी आपका जो सेंटीमेटर में हैं अगर एक कामान पेकोमिटर में है तो फिर आपको एक एक शाथ so happy आपको एक साथ नाट करना पड़ेगा एक के सासी तो आपका जो आनसर है वो की समया आगा स। जी मि6 कमांकि अचलों स्आख миज altern अभगो सेंटीमिटर में आजाएगा आप इसको आपको क्यूब करना है ना आप एक यूब लिखे हो इसार देखो यहां एक यूब लिखा हुआ है तो एक यूब अगर जब करोगे तो आपका सूत्र ऐसा हो जाएगा M into Z N naught मैंने क्या बोला A के साथ A के साथ आपको क्या गूड़ा करना परेगा 10 to the power minus 10 इसको जब क्यूब करोगे तो फिर इसका जो आंसर है तब इसका जो आंसर है वो ऐसा हो जाएगा क्या हो जाएगा a cube 10 to the power minus 30 अब आपका answer gram प्रती सेंटीमिटर cube में आ जाएगा तो अब आपको यहाँ पर density का तो अब आपको यहाँ पर density का यह formula throughout use करना है तो बस आपको इतना आद रखना है कि जब भी किसी question में जब भी किसी question में a कामान पीको मिटर में दिया रहेगा तो आपको बेटा a के साथ 10 to the power minus 30 multiply करना होगा 10 के power में minus 30 multiply करना होगा तो प्रीज कॉबी कर लीजिए फिर मैं आपको एक दो परश बना के दिखाता हूँ ठीक है कॉबी करो तो अब चलो एक काम करते हैं बेटा मैं आप लोगों को कुछ उदाहरान दे के बताता हूँ और अगले क्लास में उसका हम specific question भी बना लेंगे ठीक है तो यहाँ देखो माल लिजे मैं आपको कुछ प्रशन दिखाता हूँ कैसे प्रशन आएगा बेटा इसका जैसे माल लो किसी ने पूछ दिया किसी ने पूछ दिया कि एक धा सुनेगे एक ठोस है गोर सुनेगे बेटा एक ठोस है जो है सिल्वर सिल्वर यानिकी एजी सिल्वर यानिकी एजी और किसी ने बताया कि silver जो है वो BCC तरीके से crystallize है यानि कि क्या अंताग केंद्रिय तरीके से crystallize है और बताया गया कि silver के ठोस के अंदर एक परमादू से दूसरे परमादू को दूरी है यानि कि age जो है वो 200 picometer है 200 picometer तो चलिए silver का silver का घनत हो यानि कि density find out कीजिए density आपको पता करना है तो बेटा कैसे करेंगे एक example मैं दिखाता हूँ क्या करोगी जी density निकालना है formula क्या था M into Z N naught into A cube तो बेटा अब मैं याँ पर क्या करने वाला हूँ तो जल्दी बताए फिर हाँ M silver का स Rück अचा silver का अडू भार जानते हैं बैटा कित्ता होता है इसे कित्ता होता है अडू का अडू, यहाद ओनी ही ठत्क पर जाए State 1.8,6 G 022 into 10 to the power 23 और और एक आमान किता दिया है बेटा 200 तो 200 का हम यहां cube कर देंगे बागि 10 के power minus 30 तो लिखेंगे और जो इसका जो answer निकल के आएगा वो gram प्रती centimeter cube में निकल के आएगा तो इस तरह से आपको घनत्व का numerical बनाना है हाँ बेटा 200 gram प्रती cc भी लिखते हैं cm3 को न cc भी लिखा रहता है किसी-किसी बुक में cc भी लिखा रहता है cc मतलब cm3 यानि घन cm3 cc भी लिखा रहता है चले काम करते हैं एक प्रफ्ष्ण और आपको देता हूं यह मुझे आप बना के दिखाओ फिर आगे बढ़ेंगे बेटा एक प्रफ्ष्ण मैं बस आपको दे रहा हूं यह आप मुझे बना के दिखाना ठीक है माल लीजिए ध्या सुनेंगे माल लीजिए कि आपके पास एक ठोस है गोर सुनेंगे बेटा माल लीजिए आपके पास एक ठोस है एक सॉलिद है और वो सॉलिड है ही पोल्टेंज स्य होगा है ओट हो ऊधों आगा हुए सब्सक्राइबन होता है विए तर्टीन ग्राम प्रती मूल अब आपको बताना है अगर अगर पोल्टेश्यम का पुटेश्यम मेंड़ अगर प्रहंड्रेड पीकोमीटर हुआ थो देंसिटी का मान किता होगा चलिए आप मुझे बताएं किसने हल करने कुशिस की तो एक बार बस मैं सूत्र में सूत्र में लगा देता हूं आप लोग कन्फर्म करना कि आप लोगो ने भी वैसा से किया है कि नहीं ठीक है एक बार सूत्र में इसको मैं लगा देता हूं और कंफर्म करना आप लोग ऐसे किया हो क्या डेसिटी निकालना था एम कमान 39 जेट कमान एप सी सी लिखा है मतलब 4 एवो गैडर नमबर 6.022 इंटू 10 पावर 10 पावर 23 और एक कमान कितना है बेटा 100 का हम यहां पर क्यूब करेंगे साथ में 10 पावर मैनस 30 लिखेंगे और आंसर आएगा ग्राम प्रती सेंटी मिटर क्यूब में बस इतना बता द है उसके घनत्व के बारे हम बात किया याद रखिए हम अभी ठोस अवस्था के बारे बढ़ रहे हैं और हर बार हम इसी बारे हम बात करते हैं कि जो ठोस है वो बाकी के जो अवस्थाएं होती है जैसे कि गैस और द्रब उसके मुकाबले ठोस अलग क्यूं है उसमें क्या अ आखिर जो ठोस होते हैं, उनके अंदर जो परमाडू होते हैं, वो किस तरह से विवस्थित रहते होंगे, कैसे उनका पैकिंग होता होगा, मैंने कहा पैकिंग, तो अगले क्लास में हम ये देखेंगे, कि किसी भी ठोस में जो परमाडू होते हैं, उनका पैकिंग कैसा होता है कि वो इतने हाड हो जाते हैं, जो ठोस होते हैं, वो इतने हाड क्यूं हो जाते हैं, तो उनके अंदर packing की विवस्था आपको समझनी होगी, चलिए, तो आज class भी तई करते हैं बेटा, अगले class में हम जो परमाडू होते हैं, उनके packing के बारे में बात करेंगे, संकुलन के बार होत्त क्लास है तो एक बार मैं आपको शॉट में याद दिला देता हूं कि अब तक हम लोगों इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ा है तो आपको याद होगा हम लोगों ने इस चैप्टर में ठोस अवस्था हमने शुरू किया था और जब चप्टर शुरू हुआ तो आपको याद होगा कि हमने ये जाना कि प्रक्रिती में जितने भी ठोस होते हैं जित्ते भी ठोस होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं, क्रिष्टली और अक्रिष्टली, जिसमें से हमको इस पूरे चेप्टर में किस तरह के ठोस के बारे में पढ़ना है, क्रिष्टली ठोस के बारे में, फिर जब हम आगे बढ़े, फिर जब हम आगे बढ़े तो हमें पता पिर जब आयोनिक ठोस के बारें पढ़ना चालू किया तो हमने सीखा कि जितने भी आयोनिक ठोस होते हैं उनके अंदर एक थ्री-डायमेशनल स्ट्रक्चर होता है जिसको हम क्या बोलते हैं त्रिविम जारग बोलते हैं या क्रिश्टल लेटीज बोलते हैं और उसके अंदर छोटे-छोटे बोक्स जैसे इस्ट्रक्चर पाय जा रहे थे जिसके हम क्या बोलते हैं इकाई सेल और जब इकाई सेल के बारें पढ़ा तो हमें पता चला कि जो इकाई सेल होता है इकाई सेल में हमें किस तरह के इकाई सेल के बारें पढ़ना था क्यूबिक सेल इकाई सेल तीन तरह के क्यूबिक सेल हमने पढ़े थे उसके बाद उसके बाद हम लोगोंने कुछ कोशस बनाये थे आपको याद होगा पिछले क्लास में हम लोगोंने उसे कुछ कोशस भी किये थे उसके बाद हम लोगोंने घनत्व देखा था ठोस का घनत्व देखा था और आज के क्ल में हम देखने जा रहे हैं बेटा क्रिस्टली ठोसों के अंदर संकूलन यह बहुत important topic है देखिए board exam में इस chapter से numerical भी आएगा और theory भी आएगा पर जब theory की बात करते हैं तो यह जो topic है यह topic theory में आता है यह topic है वो theory में आता है हाला कि इसके आगे चलते कुछ numerical भी आपको देखने को मिलेंगे पर अगर आप यह पूछेंगे कि इस chapter में theory कहा कहा से आता है तो इस chapter में theoretical question की सुरुवात इसी topic से होगी ज्यादत तर जो theoretical question होता है वो यहीं से शुरू होता है तो चले फिर देखते हैं आखिर संकूलन का क्य मतलब होता है यहाँ पर संकूलन का क्या मतलब होता है बैटा फिछले क्लास को खतम करते करते मैंने आपको एक बार का था था कि जो ठोस होता है वो द्रव और गैस से इस लिए अलग है क्योंकि ठोस के अंदर जो परमाडू होते हैं उनमें बहुत घना संकुलन होता है उनमें बहुत अच्छे से पैकिंग होता है इसलिए ठोस जो होता है वह बाकी दो अवस्थाओं से एकदम अलग होता है तो अब यह बताओ ठोस तो कई अबर भी यह ठोस है पर दोनों में फरक है ना लोहा में लोहा में आप सबको पता है हाडिनेस ज्यादा होता है वो ज्यादा हार्ड होता है और जो रबर है है rubber के अंदर जो παरमाडू होते हैं जो atंस होते हैं उनमें उतना अच्छा टैकिंग नहीं होता उनमें Looze टैकिंग होता है तो क्या समझे कि rubber भी एक ठोस था लोहा भी एक ठोस था पर दोनों जो परमाडू है जो एक पैकिंग अलग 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 है तो particles का जो packing होता है कणो का जो संकूलन होता है वही इस बात को तैय करता है कि कोई भी ठोस कितना hard होगा कितना soft होगा उसका गल्लांग कितना होगा उसका density कितना होगा उसका stability कितना होगा तो भाई ठोस जाना ही जाता है ठोस जाना ही जाता है परमारुवों के बीच strong packing के लिए पैकिंग होता होगा उसमें किस प्रकार का पैकिंग होता उसके बारें बात करेंगे तो बेटा जब आप किसी ठोस के बारें बात करते हैं तो आप समझ जाते हैं कि जो परमाडू होते हैं वो एक दूसरे के साथ एक दूसरे के साथ टाइटली जूड़े होते हैं एक दूसरे ये चाहता है कि वो ज्यादा हाड बने तो कोई भी ठोस ज्यादा हाड जब बने गया तो ज्यादा इस्थाई हो जाएगा कोई भी ठोस चाहता है कि वो ज्यादा हाड बने ताकि वो इस्थाई हो जाए तो याद रखना ठोस सुनते ही हमारे दिमाग में आता है बेटा हाड अ मैं एकदम स्ट्रॉंग बनूँ गा मैं एकदम एक्टिव बनूँगा मेरी डेंसिटी बहुत ज्यादा होना चाहिए मेरा कोधन वंदों बहुत जाहता हूं तो अगर कोई ठोस बनना चाहता है तो कोई बी सच ये चाहेगा कि मेरे अंदर की प्रमाडू है उनका जो packing है, उनकी जो वेवस्था है, वो बहुत अच्छे से हो, ताकि वो ज्यादा hard बन सके, वो ज्यादा hard बन सके, वो ज्यादा इस्थाई बन सके, वो ज्यादा stable बन सके, तो आज के class में हम यही सीखेंगे, कि आखिर परमारवों की बीच में संकुलन कैसे होता है, कितन उपर साप सब लिखा हुआ है, कि कोई भी ठोस अपने आपको इस्थाई करने के लिए, अपने अंदर के परमारवों को करीब से करीब रखना चाहता है, जहां सुनेगा, ठोस के अंदर जो परमारू होते हैं, वो पास पास होते हैं, पर लोहे के अंदर के परमारू कुछ ज़्यादा ही पास होते हैं, रबर के अंदर के परमाडवों उतने पास नहीं होते हैं, होते हैं पास पल्लोहा जितना नहीं, तो कोई भी ठोस अपने आपको इस्थाई रखने के लिए, कोई भी ठोस अपने आपको इस्थाई रखने के लिए, पूरी कोसिस करता है कि वो ड्विम-बंद संकुलित सरचना बोलते हैं या फिर इसको बोलते हैं भाटा two-dimensional packing दो अक्ष में आप इसका packing करेंगे और एक होता है त्रिविम्-बंद संकुलित सरचना इसे हम three-dimensional packing कहते हैं इसे हम थ्री-dimensional packing कहते हैं ऑज़े कर देयन हम समझ गया होंगे वेटा टू-डाइमेशनल पैकिंग का मतलब है कि आप परमाडवों को दो एक्सिस में रखोगे परमाडवों को दो एक्सिस में रखोगे है ना यहाँ पर यहाँ पर टू-डाइमेशनल पैकिंग का मतलब है आप परमाडवों को दो एक्सिस पर रखोगे और three dimensional के मतलब है three dimensional के मतलब है कि आप परमाडवों को आप परमाडवों को तीन एक्सिस पे रखोगे अच्छा चलो मैं आप आपको दिखाता हूँ कि याखिर परमाडवों के बीच कैसा होता है packing जरक गौर सुनेगा जरक गौर सुनेगा तो बैटा मैं अब आपको इन परमाडवों के बीच किस प्रकार का packing होता हूँ वो दिखाता हूँ सबसे पहले two dimensional packing कैसे होता उसके बारे में बात करते हैं तो असल में जो two dimensional packing है उसमें परमाडवों को आप किसी एक दिशा पर रखेंगे और नीचे के तरफ एक दूसरी दिशा में भी आप जाएंगे तो बैटा ये मैंने एक लाइन से परमाडवों को रख दिया अब मुझे नीचे भी परमाडवों रखना है तो जब नीचे परमाडवों रखूंगा तो पहला परमाडवों की विवस्था मुझे बनानी होगी तो मेरे पास एक विकल्प और है क्या है बेटा ये देखो ये मैंने परमाडवों को पहले एक लाइन में जमा दिया अब मुझे नीचे भी परमाडवों को रखना है तो मैं एक के नीचे एक परमाडवों को एक के नीचे एक ना रखके ऐसा भी तो कर सकता हूँ जलगर डो परमाड़गों के बीच में जो गहराई बनी हुई है उसमें मैंने रख दिया यह देखो बेटा तो एसे भी परमाड़गों को जमाया जा सकता है इनकी विवस्था बनाई जाय सकती है तो ये देखो, इन दोनों तरह के संकुलन में इन दोनों तरह के packing में एक बात समान है, कि ये जो packing हुआ है, ये two dimensional है, two dimensional मतलब दो अक्ष में, आपने सिर्फ दो अक्ष में जो अरुवों कहों रखा है, पर अब ध्यान देने वाली बात क्या है जब भी आप टू डाइमेशनल पेकिंग करेंगे तो आप यह पाएंगे कि गौर से देखो बेटा इस एक परमाडू को चारो टरफ से चार परमाडू टच कर रहे हैं को जोड़ू तो यह ऐसा दिखाई देगा तो इसी लिए इस तरह के इस तरह के संकुलन को वर्गाकार बंद संकुलन कहते हैं देख लो बैटा इस तरह के संकुलन को वर्गाकार बंद संकुलित सरचना कहते हैं यहां वर्गाकार क्यों बोला मैंने वर्गाकार क्यों बोला द चारो तरफ से जो है छै पर मारू घेर रहे हैं चारो तरफ से छै पर मारू घेर रहे हैं तो आप यहां पर कहेंगे इस तरह के सारचना को इस तरह जाना को शट फल किया बंद संग्खू आ रजहां को इसकोash एकजा एक है हैं एक जट गॉनन शतômफ ए छ जटेसें लज सेट गॉनन शोल चैंग कहते हैं इसे देगा पिसको एक फॉन nossa क्लोस टे किंग का ढऄा ब्षाट में यह सीपी भी लिखते हैं जो श्रट्फल के चलोच है है इससे शॉर्ट में exceptältि भी 팔 Rider अब देख रहें इस वाले को वर्णाकर यानि की स्क्वायर यानि की is Guayrode कुलोस फैकंग भी लिखते हैं एक फ़ता है कि वर्ण को हम square बोलते हैं तो वरगा- कार यानिकी स्क्वाइर क्लोस पेकिंग कहलाता है या फिर इसी को या फिर इसी को सी सी पी भी कहते हैं सी सी पी मतलब होता क्यूबिक क्लोस पैकिंग क्यूब क्यूब जैसा इस्ट्रक्चर बनना तो आपको याद क्या रखना है कि जो टू डायमेशनल पैकिंग होता है यह द द्यृटि में यह बताओ बैटा जो ठोस होता है उसके अंधर जो पर वारू होते हैं वह तो तो 312 दिशा में तीनों डारेक्शन में जमे होते हैं तो अब देखते हैं कि अगर मुझे तीन अक्ष में तीन एक्सिस में परमाडवों को रखना हुआ तो मैं कैसे रखूंगा यहां देखना सबसे पहले मैं यहां पर आपके सामने यह मैंने कुछ परमाडवों रख दिये इसके नीचे अच्छा मैं आपसे एक कोशन पुछता हूँ इन दोनों में से कौन सा वाला पैकिंग ज्यादा अच्छा है ज्यादा इफिशेंट है ज्यादा कारगर है इन दोनों में से कौन सा वाला पैकिंग ज्यादा अच्छे से हुआ है मतब इन दोनों में से किस केस में ठोस अपने आपको ज्यादा इस ठाई पाएगा ज्यादा इस टेबल पाएगा नीचे वाला है एक्जागुनल वाला सही बात है नीचे वाला क्यूकि आपको दिख र वाले case में जो परमाडू हैं वह ज्यादा अ अच्छे से packing की है इनका घनत वो ज्यादा है, यह ज्यादा पास-पास हैं, यह ज्यादा पास-पास हैं, तो कोई आपसे पूचेगा कि कोई भी ठोस अपनी आपको किस तरह के संकुलन में रखना-पसंद करता हैं, तो आप है जो शंकूलन है ज्यादा अच्छा होता है तो मैं यहाँ पर शट फल किया जो संकूलन है उसी का उधारान लेकर आगे बढ़ता हूं यह देखो मैंने हाँ पर कुछ परमाडू ले लिए अब नीचे में भी कुछ परमाडू रखूंगा मैं यह देखो और मैंने नीचे में रख दिया इधर भी रख देते हैं तो यह तो टू-डा Mars गहुआ- अब हम बात करें त्रिमं बंद संकूलित सरगाना कि यानिकि three dimensional packing की तो three dimensional में क्या होता है कि आपको अब इनके उपर भी अब आपको इनके उपर भी परमाडू रखने होंगे तो अब आप अगर इनके उपर परमाडू रखेंगे तो वो कैसा दिखाई देगा तो यह देखो चला अब इनके उपर रखते हैं यह देखो अब मैं इनके उपर परमाडू को रखना शुरू कर दे रहा हूँ इस प्रकार से यह देखिए अब मैंने इनके उपर भी परमाडू रखना चालू कर दे तो जब आप तीनो अक्ष में तीनो दिशाओं में परमाडू का संकुलन बनाएंगे तो आप कहलाता है थ्री डाइमेशनल पैकिंग यह कहलाता है थ्री डाइमेशनल पैकिंग यानि कि त्रिवीम बंध संकुली सरचना अब ध्यान देने वाली बात क्या है ध्यान देने वाली बात यह है कि आप परमाडू को लेकिन यहाँ तक बिच बिच में जो gap बना हुए है रिक्तियाँ बनी हुई है यहाँ रिक्ति स्थान है खाली स्थान है बीच बीच में आपको कुछ खाली स्थान दिखाई देंगे, तो आप इन परमाडवों को कितना भी अच्छा पैकिंग कर लो, आप इन परमाडवों कितना भी ठूश-ठूश के भर दो, बीच-बीच में जो गैप बना हुआ है, आप इन गैप को नहीं भर पाओगे, वो तो रह जाएगा, बीच-बीच म में भी एक परमाडू रख दोगे तो बिटा अंदर में जो गैब बना है जो रिक्तिया बनी हुई है जो खाली स्थान बने हुए है वो भली ढख जाएंगे पर भरेंगे नहीं तो किसी भी ठोस में किसी भी ठोस के अंदर हम कितना भी अच्छा पैकिंग कर ले पर बीच या फिर हम इन्हें वाइट कहते हैं या फिर गैप सिंपल भाशा में गैप कहते हैं सिंपल भाशा में गैप कहते हैं तो यहां पर मैं सब बताओं आपके एक्जाम में संकुलन से ज्यादा प्रश्ण नहीं आएगा आपके एक्जाम में संकुलन से ज्यादा प्रश्ण नह लिखा गया है तो बेटा मैं साहा साथ आपको बताते भी चलूँगा कि किस चीज पर आपको ज्यादा फोकस करना है तो यहां पर यहां पर यह जो वाइड है इसको अच्छे समझना तो पहले काम कीजिए इसका स्क्रीन शॉट ले लिजिए फिर मैं आगे बढ़ता हूं तो मैंने बताया कि आप परमाड़ू के बीच कितना भी अच्छा पैकिंग कर लो पर बेटा बीच बीच में जो गैप रह जाते हैं उसको आप नहीं भर सकते हैं आपको पता है किसी भी ठोस के अंदर कितना परसेंट हिस्सा कितना परसेंट हिस्सा यह परमाडू घेरते माल लो कि मेरे पास एक ठोस है तो बेटा आप किसी ठोस में परमाड़ू को कितना भी ठोस ठोस के भरा जाए बीच बीच में गैप रह ही जाएगा उसे आप नहीं भर सकते और आपको पता है किसी भी ठोस के अंदर 74% से ज़्यादा हिस्सा आप नहीं भर सकते और जो 26% हिस्सा है वो क्या है? गैप है जिसको रिक्तिया कहते है या फिर जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा? वाइड कहते हैं तो कोई आप से पूछेगा वाइड क्या होता है? रिक्तिया क्या होती है? तो आप कहना किसी भी ठोस के अंदर हम परमाड़ों को चाहे कितना भी विवस्थित तरीके से उनका संकुलन किया जाए अधिक सिया धिक 74% हिस्सा ही परमाड़ों द्वारा घेरा ज सकता है जबकि बचा हुआ हिस्सा जो खाली रह गया है उसे को हम गैप या वाइड कहते हैं गैप या वाइड कहते हैं तो चलिए फिर अब मैं आपको बताता हूं बेटा कि वाइड इतना इंपोर्टेंट क्यू है और इससे सम्मंदित कैसे कैसे एक्जाम में कोशन आते है ओके तो अब देखते हैं चलिए अब हम बात करने वादे हैं रिक्तियों के बारे में जिसे क्या कहते हैं बेटा वाइड कहते हैं जिने हम वाइड कहते हैं तो अब जड़ा गौर से सुनेगा यह तो दिखराने क्लियर है हाँ बेटा एंडिये में पूछ रहे हो आप एंड कोई बच्चा जो है पूछ रहा कि एंडिये में भी इसके कोशन आते हैं क्या तो हां बेटा पर ध्यान देना एंडिये कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो जो नुमेरिकल वाला पार्ट है उस पर थोड़ा ज्यादा फोकस कीजिएगा चलिए वापस आते हैं तो अब वाप यह वाइड बैसिकली दो टाला क्या होता है एक होता है चतुस फलकीया जिसको हम बोलते है बैटा टेटरा करूंगा अगर आप बारवी बोर्ड के बाद और भी कुछ एक्जाम देना चाहते हैं और आप चाहते हैं उसमें केमिश्ट्री सब्जेक्ट आपका हिस्सा बने तो याद रखेगा आप इंग्लीज शब्द हैं इसको भी थोड़ा याद करना चालू किजिए आप अपने बो हिंदी के शब्दावलियों के मुकाबले जो इंग्लीज के वर्ड होते हैं थोड़ा जल्दी याद होता है तो बस छोटा से नीविदन है कि आप साह साथ ये जो इंग्लीज वर्ड है इनको भी थोड़ा सा याद करना चालू करेंगे ठीक है चले वापस आते हैं तो अब म उपर में भी मैंने एक परमाडू रख दिया अब आप देख सकते हैं बेटा यहां अंदर में यहां अंदर में एक गैप दिख रहोगा यहां बीच ओ बीच एक गैप दिख रहोगा और क्योंकि वो गैप क्योंकि वो गैप चार परमाडू से बना है इसलिए उस गैप को इ TETRAHEDRAL VUOID बोलते हैं याने की चतुस फल की रिखती बोलते हैं वो जो बीच में गैप बना हुआ है वो गैप क्योंकि चार एटम से मिलके बना है इसे लिए उसको चतुस फल की रिखती या अब आप उझे एक बहां बताओं, Class 11th में, आप लोग, जो अणू होते हैं, उनके सरचना पढ़े होगे बेटा, बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं, टेट्रा हेडर, औक्टा हेडरल, ट्राइगुनल, बाइपिरेमिडल, पेंटागुनल बाय पिरेमिडल, स्क्वायर पिरेमिडल ऐसे आपने बहुत सारे इस्ट्रक्चर पढ़े होंगे तो उसी में आपने टेट्रहेडरल भी पढ़ा था उसी में आपने तो मैं यह बता रहा था कि आप लोग क्लास 11 में टेट्रहेडरल यानिकि चतुष फल किये, सरचना पढ़े होगे क्या मुझे आप एक्जामपल बता सकते हो कौन से परमाडू का सरचना टेट्रहेडरल था किसका इस्ट्रक्चर हाँ जी, चैप्टर 4 किसका इस्ट्रक्चर टेट्रहेडरल होता है एक्जांपल दीजिए किसी परमाडू का आपने क्लास 11 ने पढ़ा होगा दिव्यांश CH4 सही जवाब अच्छा आपको याद है वो सरचना दिखता कैसा था वो सरचना दिखता कैसा था CH4 CH4 का सरचना हमाट टेटरहेडल होता है और वो दिखने में कैसा था आप सबको याद होगा बेटा यह इस प्रकार का बना हुआ था है ना CH4 जो है वो इस प्रकार का बना होता है इसी को हम टेटरहेडल इस्टर बोलते हैं आपको याद होगा यहाँ पर बंद कौन और एक 188 डिग्री ऐस आरवा एक से genuinely 28 i.e. आपको याद अधोगा तो सी आच 4K जो इस्टरक्टीर यो में जस्ट्रक्टर हैं वी मिंटा है विट इसी ओंड प्रशने ये उटता है कि क्या किए क्या यह जो ट्रक्चर है यह आपको टेक्टर हेडरल दिख रहा है यह जो ट्रक्चर है क्या वह आपकोון डुक्त मैं आपको दिखाता हूँ दरसल यह इस ट्रक्चर कैसे बना है अब मैं आपको दिखाता हूँ यह इसको आप अभी उपर से देख रहे हो इसको अभी आप सामने से देख रहे हो या उपर से देख रहे हो अब मैं इसी को ना आपको साइड से दिखाता हूँ अभी आप उपर पर बहुद से पर माडू ऊपर से यहां पर आ रहा है बीच में तो इन पर माड़ों को मैं ठोडा ओर दूर-दुर करता हूं तो hike मैंने इन पर मात बहुत दूर-दूर कर दिया जैसी मैं नगों की दूर-दूर किया ब feato अपस अप्स देख सकता हूं कि यहां पर इन छारों के मिलने से इन चारों के मिलने बीचों बीचों बीच यहां पर एक गैप बना है और यह जो गैप बना है वह चार परमाड़ों कि मिलने से बना इसलिए इसको जिए क्या मोलेंगे पेटा टेट्रा हेर्ड़लवाइड क्या वोलेंगे टेट्रहडल वाइड व्यक्त आपको इतना ढूरा कि जब भी चार परमारू आपस में मिलेंगे तो बीच में बनने वारा जो लोट अप ऑल बैंत में ऑक्ताहेडरल वाइड में मुझे बताईए ऑक्ताहेडरल जो वाइड है जो अश्ट फल के रिक्ती है वो कितरे परमाड़ों की मिलने से बनेगा वेटा एक बच्चा बारबर प्रश्ण पूछ रहा है कि यह जो केमिस्ट्री पढ़ाएं है वो पेपर में फस जाएगा या कम समाएगा देखो बिटा सीलिबस तो आपको पूरा कराया जा रहा है हाँ मेरा क्राम है यह बताना कि कौन को से टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है पर आप इंपोर्टेंट टॉपिक में बात ध्यमत रहिएगा मैं रिक्वेस्ट करता हूं आपको पूरा पढ़ना है मैं को आपको क्लास 11 में नहीं पढ़ाया है पर आप चिंता ना करें आपको हर चीज बताया जाएगा बस क्लास अटेंट करो हरे क्लास को देखो ध्यान से तो अब जब चैप्टर को अच्छे से समझ जाओगे न तो फिर आप इस चीज पर बाउंडेड नहीं रहते कि क्या प्रणा पूरा है पर जो इंपॉर्टें टॉपिक होंगे उस पर ज्यादा फोकस कारना है तो हां यह टॉपिक सच में इस चेप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट है यह टॉपिक आता है बोर्ड एक्जाम में तयार रहेंगे हां जी तो मैंने अभी एक प्रश्न पूछा लोग लिखे हैं बता दूं ुटा पर्माडवों की मिलने से एल्ट नहीं अधिकाहस रोग यह आठ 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 लिखे हैं जबाइस्टा अगर आप बात करते हैं सॉरी अस्ठ फल्क यानि कि जिसको हम बोलते हैं वेटा58 हैंड तो सुनना किसी परमाडू का घ्जांपल बताओ क्लास 11 में आप पढ़े हो ना किसी परमाडू का इग्जांपल बताओ जिसमें अस्ठ्सद्क्वले सरसना पया जा रहा था जिसका ड्ला Hour F6 ऐसा होता था इसका सरचना इसी को तो हम अश्ट फलकिया बोलते हैं ने बेटा इसी को तो हम अश्ट फलकिया बोलते हैं करेक्ट इसी को अश्ट फलकिया सरचना बोलते हैं अब बस इत्ता बता दो बेटा अश्ट फल्किय सुनके लगता है आठ अश्ट फल्किय सुनके लगता है आठ अक्ता अक्ता मतला भी होता है आठ अब एक प्रस्ट नहें कि जब मैंने आपसे कोशन पूछा कि किसी मॉलेक्यूल का एक्जामपल बताओ तो हमारे सामने कुछ लोगों ने आंसर दिया आज-सफ फसी सुगत पर दो पूछ집 पाबताओ अक्ता हेड्र रल को अक्ता हेड्रल क्यू बोलते हैं भई इसमें कुछ भी आठ नहीं है इसमें तो कुछ भी आठ नहीं है विदीक ना कुछ यहां से लेकि यहां तक एक फेस बन गया यहां से लग्या यहां तक एक face बन गया तो बैटा octahedral में 8 face होते हैं यहाँ एक face होगा इधर एक face होगा सामने 1 face होगा पीछे 1 face होगा वैसे ही नीचे भी 4 जो face होगा तो इस तरह का कुछ structure होता है वो इस तरह का कुछ structure होता है तो याद रखेंगे octahedral को octahedral इसले कहते हैं कि उसमें 8 face होते हैं, 8 फलक होते हैं, ठीक है, तो अब वापस आते हैं, तो इतना समझ में आ गया ना, कि बेटा जो 8 फलके सरचना है, उसमें 8 फलक होते हैं, पर, पर, 8 फलके सरचना कितने परमाडवों के मिलने से बनता है, 6, द मैं आपको बना के दिखाता हूँ, मैं आपको बना के दिखाता हूँ, यह देखो, ओ, मैं आपको इसे बना के दिखाता हूँ, यह देखो बेटा, यह मैंने तीन परमाडवों ले लिए, ठीक है, तीन परमाडवों, यहापर मैंने और ले लिए उपर में, अब ये बताओ, इन 6 परमाडवों के मिलने से यहाँ बीचो बीच एक gap बना है और यह जो gap बना है क्योंकि वो 6 परमाडवों के मिलने से बना है तो सभाविक सी बात है आप इसे octahedral white कहेंगे आप इसे octahedral white कहेंगे पर बेटा यह देखने से ऐसा तो नहीं दिख रहा है यह देखने से अश्ट फल किये सरचना जैसा तो नहीं दिख रहा है तो अब मैं आपको दिखाता हूं इसको अश्ट फल किये रूप में कैसे बना सकते हो तो यहां देखना जरसल इस स्ट्रक्चर में गौर्श देखो यहां यह जो परमाडू है यह वाला यह जो पीला रंग का परमाडू है उसको मैंने यहां पर बना दिया यह देखो यहां पर बना दिया ठीक है और यह जो हरे रंग का परमाडू है यह वाला यह नीचे वाला ब कि यहाँ पर दो हरे पारटिकल है और और यहां पर यहां पर दो पीले पार्टिकल लमना सब फल कई और और जैसे ही यह चय पारटिकल आपस में मिलेंगे तो बीचो बीच एक गैप और तो आपको सिर्फ इतना हाद रखना है कि जब भी 6 पार्टिकल आपस में मिलते हैं तो फिर वहाँ पर बनने वाले गैप को प्रोलेंगे बेटा ओक्टाहेड्रल वाइड थीक है तो अभी तो मैंने सिर्फ आपको थेहरी बताया है कि टेट्रहेटरल वाइड और ओक्टाहेटरल वाइड दिखते कैसे हैं कितने परमाड़ों के मिलने से बनते हैं लेकिन अब आते हैं कि इनसे संबंधित प्रश्ण कैसे आते हैं इनसे संबंधित प्रश्ण कैसे आते हैं निमेरिकल निमेरिकल तो इनके जो निमेरिकल है वो बह रिक्तियां दो परकार के होती है अब ये देखते हैं कि इनसे सम्बंधित प्रश्ण कैसे आता है तो अब जहाँ सुनेंगे जहाँ सुनेंगे एक्सपरिमेंट करके साइंटिस्टों ने कुछ चीजें पता लगाई हैं कि ये जो रिक्तियां होती हैं इनकी संख्या कितनी होगी गौर सुनेगा तो बेटा अब यहां पर गौर सुनेंगे एक बहुत इंपोर्टेंट बात है कि कि यह जो परमाडू दीख रहे हैं आपको गोल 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 यह है क्या यह है क्या और बीच में जो गैप बनेगा उसका क्या होने वाला है अभी मैं आपको निमेरिकल बतान से पहले कुछ बातों को समझ लीजिये पहला चीज 오늘 गोल गोल पार्टिकल बनाए है मैंने यह है क्या और बीच में जो गैप है जिसका वॉइड कहते हैं उसका करना क्या है उसके करना क्या थो गोल और सुन निमेरिकल बनाने के लिए बहुत सारी बातों को ध्यान में रखना पड़ता है, तो आपको एक बात ये याद रखना है, कि जब भी परमाडवों के बीच में संकुलन होगा, पैकिंग होगा, तो बेटा, आप एक बात दिमाग में छाप लो, कि संकुलन याने की पैक संकुलन करने का काम किसका होता है, और बीच बीच में गैप बने हैं, इने ही गैप में केटायन फंसा हुआ रहता है, इसमें केटायन फंसा हुआ पाया जाता है, तो अब प्रस्ट नहीं था कि भाई बीच-बीच में जो रिक्तिया बनी हुई हुई है, उनको करना क्या है तो बैटा वे जो रिक्तिया होती है वो केटायन के लिए होती है, अब आपको तो पता होगा, आप क्लास 11 Account ॅब क्या सक состо i r एनायन का आकार बड़ा होता है यानि की संकुलन यानि की पैकिंग पैकिंग हमेशा एनायन ही कर सकता है याद रखना एनायन ही हमेशा पैकिंग करेगा केटायन पैकिंग नहीं कर सकता अगर केटायन पैकिंग करेगा तो उसके बीच में इतने छोटे छोटे गैप बनेंगे क इन इन उसमें नहीं फस सकता तो हमेशा रखना पैकिंग हमेशा इनायन करेगा और उसके द्वारा बने हुए बीच बीच में जो गैप है इन गैप में क्या पाया जाएगा केटायन इस बात को बस ध्यान में रखेंगे आप डायरेक्ट फॉर्मुला याद करोगे तो बहुत सारे निमेरिकल नहीं बनते निमेरिकल बनाने के लिए बहुत सारी बातों को दिमाग में रखना पड़ता जैसी यह एक बात है कि आपको क्या याद रखना है पैकिंग हमें सा इनायन करेगा चाहे वह पैकिंग SCP हो, चाहे वह CCP हो या SCP हो अभी कुछ दिर पहले मैंने यह बताया था क्या-क्या होता है ना इसक्वायर क्लोस पैकिंग, क्यूबी क्लोस पैकिंग, हेग्जागॉनाल क्लोस पैकिंग तो जब भी तुम सुनोगे किसी ने packing किया है तो समझ जाना वो एनायन ही होगा पैकिंग हमें से एनायन करता है और केटायन बीच बीच में बने हुए gap में फंसा हुआ पाया जाता है बस इतनी से बात आपको याद रखनी है चलिए अब मैं आपको कुछ निमेरिकल वाली बाते बताता हूं तो निमेरिकल बताने से पहले यह जो वाइड होते हैं यह जो रिक्तिया होती है यह कितने होते होंगे किसी भी ठोस के अंदर यह जो gap होते हैं यह जो रिक्तिया पाई जाती हैं वो कितने हो सकते हैं तो एक्सपेरिमेंट से कुछ चीजे निकाली गई है एक्सपेरिमेंट करके कुछ डेटा निकाला गया है कि यहाँ सुरेंगे कि नमबर ओफ एनायन यानि एनायनों की संख्या गवर सुनना एनायनों की संख्या जितनी होती है एक्जेक्ली उतना ही उतना ही उतना ही ओक्ताहेडरल वाइड यानिकी अश्ठ फल किया वाइडों की संख्या पाई जाती है फिर सुनना ध्यास क्या बोरो मैं जितने एनायन होंगे उतने ही ओक्ता हेडरल वाइड होंगे और ओक्ता हेडरल वाइड की जो संख्या उसे हम N से दर्साते हैं जो अश्ट फलकिया रिक्तिया होती है उसे हम N से दर्साते हैं अब प्रस्ण है कि टेट्रा हेडरल वाइड कि जश्ट दुगना होता है Octahedral white के जश्ट दुगना होता है इसलिए इसको 2N लिखते हैं इसलिए इसको 2N लिखते हैं बस आपको इतनी सी बात याद रखनी है ये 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 experimental value है इसको experiment से निकाला गया है तो अगर आपको अगर आपको इस topic का numerical बनाना है तो बस इतनी सी बात याद रखनी है कि जब भी आप N-I-N सुनोगे जब भी आप N-I-N सुनोगे तो तुरंट उसको N मान लेना जब भी आप N-I-N सुनोगे तो उसको N मान लेना या फिर Octahedral white सुनते ही उसको N मान लेना और Tetrahedral white सुनते ही उसे 2N मान लेना Tetrahedral white सुनते ही उसे 2N मान लेना बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है देखो फटाफट अभी कैसे question बनेगा पहले से copy कर लो फिर मैं आपको question बताता हूँ बेटा कैसे आएगा बेटा आपको देखो आप हरी state board में हो तो numerical की संख्या थोड़ी कम होती है थेयोरी यादा आता है पर फिर भी मैं कहूँगा numerical आपको सीखना चाहिए क्योंकि जो आप numerical सीखो गए ने बेटा तो आपका IQ लेवल थोड़ा बढ़ेगा आपका potential बढ़ेगा आपी छमता बढ़ेगी जिससे आप जो बड़े बड़े एक्जाम है उसमें आसानी से survive कर सकते उसलिए मैं हर numerical करवाऊंगा जिस chapter में जितने भी प्रकार की numerical होंगे मैं आपको हर एक numerical को बनाग दिखाऊंगा आप उसके चिंता ना करें तो आपने एक आपी कर लिया होगा ओके अब चलिए ये जो आप लिखे होना बस इसे की अधार पर सारे कोशन बन जाएंगे बस क्या याद रखना है एन आयान सुनते ही एन लेना है या ओक्ताहेडरल वाइड सुनते ही एन लेना है और टेटराहेडरल वाइड सुनते ही टू एन लेना है बस अब दिखाओं आपको प्रश्न तो यहाँ देखना मान लो अच्छा एक उधारान ही ले लेते हैं हम लोग ज्यादा अच्छा रहेगा यह देखो यह देखिए यहाँ पर आपको कुछ प्रश्न दिखाई दे रहे होंगे तो यहाँ जो प्रश्न आप देख पा रहे हैं इसी तरह के कोश्चन आएंगे मैं एक प्रश्न पढ़कर सुनाता हूँ बेटा जैसे बोला है कि एक योगीक है जिसमें X और Y नाम के दो तत्व पाये जा रहे हैं Y तत्व एनायन है प्रश्न में क्या लिखा है Y तत्व एनायन है और इस Y ने CCP सरचना बनाया है अब बेटा CCP हो या HCP हो या SCP हो तीनों का मतलब क्या होता Packing तो तुमने सुना कि Y CCP सरचना कर रहा है तुमने क्या सुना Y CCP सरचना कर रहा है तो CCP मतलब Packing Packing कर रहा है तो प्रश्न में लिखा है कि Y Packing कर रहा है तो बस सुनते ही समझ गया Packing मतलब ये एनायन है Packing कौन करता है एनायन करता है तो यहाँ पर Y Packing कर रहा है मतलब ये एनायन है और A9 की संख्या क्या लेंगे बेटा N अब प्रश्ट में आगे क्या लिख्या है कि जो X तत्वा है जिसको आप केटायन कह रहे है ये सभी अश्ट फल किये रिक्तियों में पया जा रहा है सभी अश्ट फल किये रिक्तियों में पया जा रहा है तो बताईए यहाँ पर उस ठोस का क्या सूत्र होगा तो इस प्रकार के आपको प्रश्ण देखने को मिलेंगे अभी मैं आपको एक बार रीड कर देता हूं एक प्रश्ण और देखो प्रश्ण में लिखा है कि यह एक बी यौगिक है जो SCP पैकिंग कर रहा है अब फिर नहीं CCP, SCP, SCP सूनते ही समझ जाना जाना की वो पैकिंग है और B अगर पैकिंग कर रहा है मतलब आनायन है और आनायन की नंबर को N लेते हैं इस प्रश्ण में क्या लिखा है कि आज ततवा है वो चतुस फल के रिकितियों के टू बाई, थ्री हिस्से में पाया जा रहा है प्रश्ण में क्या लिखा है ए जो केटायन है वो चतुस फल के रिक्तियों के टेट्राहेडरल वाइड के तूथड हिस्से में पया जा रहा है तो चलो बताओ कि उस योगी का सूत्र क्या होगा तो प्रश्ण ऐसे होते हैं तो यह प्रश्ण में दुबारा आपके सामने इसमें दो तातवा हैं ए और भी दो ततवा है ठीक है दो एटम है और प्रश्ण में यह लिखा हुआ है प्रश्ण में यह लिखा हुआ है कि बीने बीने ऐक्जाओ बोस्टेति ऑी B ने hexagonal close packing किया है और जो A है, A जो है वो जितने भी चतुस फल किये रिक्तियां होती हैं, उसके एक तिहां हिस्से में पाया जा रहा है, जहां सुनना रिक्तियों में कौन पाया जाता है? केतायन, तो बेटा प्रस्ट में लिखा है कि A और B मिलके एक ठोस बना रहे हैं, बी ने बी ने पैकिंग किया और ए टेट्रहेडरलवाइट के एक तिहाई हिस्से में पाया जा रहा है तो चलो ए और बी मिलके जो योगिक बनाएंगे उसका सूत्र बताओ सूत्र बताओ तो आपको बस क्या करना है सबसे पहले आप मुझे बताओ इतना तो आप जानते होंगे कि बेटा जब भी हम एक आयोनिक कंपाउंड की बारे में बात करते हैं तो आयोनिक कंपाउंड में आपको याद होगा कि हमेशा केटायन पहले रहता है केटायन पहले रहता है और एनायन बाद में रहता है है ना हमेशा हरे बेटा हम हमेशा एने सिये लिखते हैं सिये एने थोड़ी लिखते हैं ये तो आयू प्येस्टी के नियम है कि हमेशा केटायन लेफ्ट में होगा और एनायन राइट में होगा तो हमेशा केटायन को लेफ्ट बे रखेंगे और एनायन को राइट में तो सबसे पहली बात इस प्रस्ट में इस प्रस्ट में सबसे पहले आपको ये पहचानना है कि एनायन कौन है एनायन कौन है तो मैंने जैसे सुना B पैकिंग कर रहा है अच्छा, B पैकिंग कर रहा है, मतब बेटा, B एनायन है, B पैकिंग कर रहा है, मतब वो, एनायन है, और A केटायन है, तो बस आपको A और B का अनुपात निकालना है, अब सुनू आगे, मैंने आप से बोला था, कि B अगर एनायन है, तो एनायन की संख्याओ क्या दोते हैं, पड़ेगए देखो नायन सुनते ही और लेना है दो आफ़ अब वापस उते हैं with हाँ तो मैंने सुना कि बी ने पैकिंग किया है और पैकिंग कौन करता है एनायन करता है तो मैं समझ गया बी एनायन है और एनायन की संख्या क्या होगी एन एनायन की संख्या एन अब कोशन क्या बोला है है यह टेट्रहेड्राड्र वाइड के वरण थर्ड मेथा यह बताओ के ट्रहेडरा सुनते ही क्या लिख द unity कर लिगते हैं तो प्रस्ट में लिखा है कि KT Ayan 2n के यानि कि टेटराहेडरल वाइड के वन थर्ड हिससे में पया जा रहा है तो चलो सूत्र बनाते हैं आप यहां से यहां से यह एन और यह एन कैंसल हो गया अब इक्वेशन क्या हो जाएगा यह क्या बचा भटा टू बै थ्री इधर वन बचा अब इस एक्वेशन तो ऐसे बिं A to B 3 तो इस तरीके से हम किसी भी ठोस का सूत्र निकाते हैं इसे कॉपी करो फिर फटाक से आपको और एक्जांपल दिखाता हूं बेटा चलो अब आपको एक दूसरा प्रश्ण दिखाता हूं यह रिख लिए ठीक है अब मुझे बोला गया कि जो X परमाडू है उसने क्यूबिक क्लोस पैकिंग किया है और जो Y परमाडू है यह टू थर्ड टू थर्ड औफ अक्ता हेडरल वाइड में पाया जा रहा है सुनो ध्यांस कोर्शन क्या बोल रहा है कोर्शन कहा रहा है कि X और Y दो परमाडू है जिन्होंने मिलके ठोस बनाया हुआ है और बताया जा रहा है कि X ने CCP किया है क्यूबिक क्लोस पैकिंग किया है और Y ने Y ने जितने भी ओक्ता हेडरल वाइड है उनके अंदर दो तिहाई हिस्सा घेरे हुए है जो Y है वो ओक्ता हेडरल वाइड का दो तिहाई हिस्सा घेरा हुआ है तो अब कैसे बनाएंगे बटा कोशन को तो सबसे पहले मैंने क्या बताया था आपको क्या लिखना है लेफ्ट में रहेगा केटायन राइट में रहेगा एनायन सबसे पहले आप मुझे यह बताओ एनायन कौन है एक्स और वाई में से एक्स और वाई में से एनायन कौन है एनायन कौन है एक्स कैसे पता चला बेटा एक्स ने क्यूबिक क्लोस पैकिंग किया है पैकिंग किया है पैकिंग सुनते में समझ गया वो एनायं है कि Y occupy two thirds of octahedral wide यानि कि Y octahedral wide का दो तिहाई हिसा घरा हुआ है दो तीहाई हिस्था घरा हुआ ह३आ है वाइऑ और या करो और कि और सुनते क्या लिखना है Cambon job ऑ 당시 देख उन्तेका अनीम तो अनिक एनरे अन्लों सबस्क्राइए ऎंसे क्या प्लाइब चुनता ही नि évidemment यह बटा वाई टू और एक्स थ्री तो यह है इस कंपाउंड का इस्ट्रक्चर यह इस कंपाउंड का फॉर्मूला कभी कीजिए फिर मैं आपको प्रश्ण आपके सामने रखूंगा और एक प्रश्णा मुझे बनागे दिखाना कभी कर लो या स्क्रीन शॉट ले लो इसका तो चलो अब काम करते हैं चलो मुझे न इसमें न पहला वाला और थाड़ वाला आप मुझे बनाखे बताओ एक बट्राइ करो थोड़ा स्क्रीन को हलक असा बड़ा कर देता हूं बेटा अला वाला एकस वाई आया वन इस्टु वन पहले वाले का अनुपात पहले वाले का अनुपात एकस और वाई का एकस और वाई का वन इस्टु वन आया होगा बेटा कन्फर्म करो वन इस्टु वन आया पहले वाले का अनुपात वन इस्टु वन आना चाहिए हाँ ठीक उसी प्रकार चलो ये तीसरा वाला ट्राई करो तो चलो ये टॉपिक मैंने कंप्लिट कर दिया जो रिक्तियां थी जो वाइड है अब इसके बाद आगे इस चेप्टर में ज्यादा निमेरिकल वाले टॉपिक नहीं है अब पुरा थेवरी आएगा बेटा ये जो च सिसके बाद आएगा विल्ले इसके बाद आएगा रसा Anda के बाद एलेक्रोकेमेश्टरी तो इन चारो फीजिकर चेप्टर में सबसे कम कॉंसेप्ट्टैल यही चेप्टर है, सबसे कम कॉंसेप्ट इसी में हैं, पर इसके बाद जो चैप्टर आएंगे, वह भयानक इंट्रेश्टिंग है, आप मतलब एक मिनट के लिए भी स्क्रीन से हट नहीं पाएंगे, इतने इंपोर्टेंट अब इतना आपने स्क्रीन शॉट ले लिया होगा अब अगले क्लास फिर मिलते हैं बेटां जो बचेवे टॉपिक है वह मैं आपको अगले क्लास में कराता हूं ठीक है तो चले परते रहें आपको याद दिलायता हूं अभी क्लास 12 के फर्स्ट चेप्टर में हैं हम चैप्ट क्लास में हम लोगों ये देखा था कि ठोस के अंदर जो परमाडू होते हैं उनमें किस तरह का पैकिंग होता है उनमें संकुलन किस प्रकार का होता है और पिछले क्लास में हमने ये भी देखा था कि जब परमाडूओं की बीच संकुलन होता है जब हम परमाडूओं को पैक लिट हम लोगों ने कुछ निमेरिकल कोश्यम भी बनाया था तो चलिए अब कहानी को ही से आगे बढ़ाते हैं तो पिछले क्लास में हम लोगों ने ठोस अवस्था के अंदर रिक्तियों के बारें पढ़ा था पिछले क्लास में हम लोगों ने रिक्तियों के बारें पढ़ा और मिलने के बाद, मिलने के बाद, ठोस आवस्थात आयार करते हैं तो हमने ये देखा था, कि किसी भी तरह के structure में, जब परमाडू आपस में मिलते हैं तो बेटा, बीच-बीच में gap बन जाते हैं, उन्ही gap को हम wide कहते हैं, या फिर रिक्तिया कहते हैं और आपको याद होगा, wide जो है, वो दो परकार का होता था, एक है, चतुस फल किये, या फिर टेट्रहेडरल वाइड और दूसरा होता है बेटा, अश्ट फल किये, यानकी ओक्ताहेडरल वाइड, तो पिछले क्लास में हमें होना सीखा था, कि किसी भी परमाडू में, जब प परमाडू लिए हुए है, यह जो गोल आकार में, मैंने यह पर जो एटम लिए हुए, यह क्या होते हैं, पिछले क्लास में, हम लोगों ने इस बारे में डिसकस किया था, कि यह जो गोल गोल पार्टिकल है, यह एनायन होते हैं, यह रिणायन होते हैं, और बीच में, बीच में वो जो वाइड रहता है वहां कौन फसा हुआ पाया जाता है केटायन पाया जाता है ठीक है तो पिछले क्लास में हमने ये देखा था कि जो परमाडू बहुत सारे परमाडू मिल करके एक ठोस अवस्था तयार करते हैं पैकिंग करते हैं तो बीच-बीच में कुछ गैप बन जाता है उन गैप को हम वाइड कहते हैं और उन वाइड में केटायन पाया जाते हैं अब आज हम इस बारे में थोड़ा से डिसकास कर लेते हैं कि ये जो वाइड होता है बीच में जो गैप होता है आप जब परमाडवों का आप जब परमाडवों का संकुलन करते हैं त इस गैप का साइज क्या होगा इसका अकार क्या होगा तो आज एक लास में हम थोड़ा साइज बारे में देखने वाले हैं कि यह जो वाइड होते हैं इनका साइज क्या होता है इनका अकार क्या होता है तो चले फिर आगे बढ़ते हैं तो आज हम रिक्तियों के अकार के बारे वो जो एनायन होते हैं, उनके 0.225 के बराबर होता है, अब इसका मतलब क्या है, जड़ा गौर सुनना, यह यह टेटरहडलवाइड है, यह ओक्टरहडलवाइड है, जड़ा गौर से सुनने है बेटा, माल लो कि मैं यहाँ पर, यह देखो, परमाडवों का एक संकुलन का ले आज हम इसके आकार के बारे बात करेंगे, तो सुनेंगे, इसको न अभी जो कुछ दिर पहले बढ़ने बताया था, हाँ, एक मिनट, जड़ा यहाँ देखना, माल लो, इसको थोड़ा बचाव बनाना पड़ेकर मिरे को, यह मैं न थोड़ा बना लिया, यह में थोड़ा ब बारें बात करेंगे साइस के बारें बात करेंगे तो सुनना बेटा असल में होता क्या है इस बड़े गोले को आप क्या बोलते हैं एनायन बोलते हैं तो इस एनायन का यह जो त्रिज्या है उसको मैं कैपिटल आर से दर्साओंगा यह जो एनायन होते हैं यह जो एनायन होते ह और यह चोटा केटायन है यानि कि इस जो रिक्ती बनी हुई है जो गैप बना हुआ है इसके त्रिज्या को इसमाल आर्से में दरसाने वाला हूँ जरो गवर सुनेगा इस एनायन के त्रिज्या को कैपिटल आर्स दरसाऊँगा और इस छोटे से गेप के अंदर जो केटायन फिट होता है उसके तिरिज्या को मैं इसमाल आर्फ दर साऊंगा तो उससे नतीज़ा क्या हो गा तो उससे नतीज़ा यह होगा कि एक्सपेरिमेंट से यह पाया गया है कि की जो वाइड होता है कोई सा वाइड टेटरहेडरल तो जो टेटरहेडरल वाइड होता है ने बेटा ये 0.225 होता है किसके capital R के ध्यान देना small r क्या है small r उस gap का तरिज्य है और capital R क्या है उस NIN का तरिज्य है गहर सुनेंगे बेटा ये small r है अब इसका मतलब क्या है ज़र गौर सुनना अगर किसी ने आपको यह बता दिया अगर आपको यह बता दिया कि आपने यहां जो एनायन लिया है आपने आपने यहां जो एनायन लिया है इस एनायन की त्रिज्या किसी ने मुझे बताया इस एनायन की त्रिज्या है वो सपोस् अनायन की त्रिज्य थो 200 fix क्या हो गिए आपको ये बता रहे हो कि अंधर में जो क्या होगा तो सुननने डैट कि त्रिज्य को 200 पीको मिटर लेके चलते हैं तो इस रिक्ति की इस गैप की तरिज्या कितनी होगी तो आप इसको जब सॉल्फ करेंगे तो 0.225 आर किता है तो यह जो आंसर आएगा यह करीब 45 के आसपास आएगा 45 तो इसका यह मतलब है इसका यह मतलब है कि अगर आप 200 पीको मिटर वाला 200 पीको मिटर त्रिज्या वाला एनायन लोगे संकूलन के लिए तो बीच में बने हुए गैप में ऐसे केटायन आप आएगे जिनका त्रिज्या 45 पीको मिटर के आसपास होगा 45 पीको मिटर के आसपास होगा एक बाद फिर से रिपीट करता हूँ मैंने बोला कि अगर आप 200 पीको मिटर वाले एनायन को लेके संकूलन करोगे उनका पैकिंग करोगे तो फिर अंदर में जो गैप बनेगा उस गैप में जो केटायन आएगा उसका त्रिज्या 45 पीको 200 तो यह करीब आएगा 22.5 परसेंट 22.5 परसेंट आप ऐसा भी कह सकते हो चिन जो एनायन है उसका जो आकार है उसका 22.5 परसेंट अकार वाला ही केटायन इसके बीच में आ सकता है फिर जी रिपिट करता हूँ 22.5% का मतलब ये है कि आप जिस आकार का एनायन लेंगे उस एनायन का जो भी आकार होगा उसका 22.5% आकार वाला ही केटायन आप इसके अंदर में भर सकते हैं तो ये जो वैलिव आप देख पा रहें बेटा ये फिक्स वैलिव होता है ठीक उसी प्रकार यहां पर जो अश्ट फल की रिक्तियां होती है बेटा इसमें इसमें केटायन का जो आकार होगा वो 0.414 होगा कि इसके इनायन के आकार के बराबर तो यहां देखिए इसका क्या मत लगाँ हो यह देखो यह मैंने यहां पर ऑप्या लिया है और आपको याद होगा पिछले क्लास्ट में आपको बताया गया था कि जब 6 पर माणू मिलते हैं तो बीच में जो गैब बनता है उस gap को octahedral wide कहते हैं octahedral wide तो बेटा ये जो figure है वो ये बता रहा है कि जब आ octahedral structure बनाओगे गौर सुनना जब आप octahedral structure बनाओगे तो यहाँ पर जो NIN लोगे यहाँ पर जो NIN लोगे उसका जो भी आकार होगा उसके मुकाबले उसके मुकाबले इस रिक्ती के अंदर भरे हुए केटायन का जो अकार होगा वो 41.4% होगा 41.4% अकार वाला केटायन आप भर सकते हैं तो अगर कोई आपसे पूशता है कि भई चतुस फल की ये रिक्ती का size क्या होता है तो बस तुम इत्ता कहा देना कि यहाँ पर यह जो बड़े-बड़े एनायन होते हैं इनका जो भी आकार होगा उसका 22.5% अकार वाला केटायन बीच में भर सकते हैं और इसमें आप कहेंगे कि जब हम अश्ट फल की सरचना तयार करते हैं तो यहाँ पर जब एनायन पैकिंग करेंगे तो उस एनायन का जो भी आकार होगा उसका 41.4% साइज वाला केटायन ही आप इसके अंदर फिल अप कर सकते हैं तो इसको याद रखेंगे बेटा इसे प्लीज स्क्रीन शॉट ले लिजे इसका यहाँ पर मैं आपको केटायन किस आकार का इसके अंदर फिट बिठाया जा सकता है वो बता रहा हूँ अच्छा वेट आपको यह तो पता है ना आप सबने पिछला वाला क्लास अटेंड किया होगा आपको पता है ना कि यह जो बीच बीच में गैब बनते हैं यहाँ कौन फसे हुए पाए जाते हैं केटायन तो आज हम बस यही पता लगा रहे हैं कि यहाँ जो केटायन बीच में फसेगा वो किस आकार का होगा यहाँ बीच में जो केटायन फसेगा वो किस आकार का होगा तो अगर चतुस फल के इस्ट्रक्चर है तो यहाँ पर बीट में फसने वाला केटायन का जो आकार है वो 22.5% होगा इन एनायन के आकार के और अगर आप अश्ट्फल किया पैकिंग करते हो तो यहाँ पर जो केटायन आप फसाओगे उसका आकार 41.4% होगा किसके इनायन के आकार के ठीक है तो अभी हम लोग ने देखा कि आखिर इन रिक्तियों में कितने आकार का हम केटायन को फसा सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते ह आप पिछले कुछ क्लासे से ये परते आरे हैं लगातार कि जो ठोस होता है वो किस चीज के लिए जाना जाता है प्था अपने बहतर संकूलन के लिए अपने Strong Packing के लिए इस ट्रॉंग पैकिंग के लिए पर आपको याद होगा हम आपको ने इस बारे में डिसकस किया था कि किसी भी ठोस के अंदर जब आप परमाडवों का संकुलन करना चालू करते हो यानि कि परमाडवों को भरना शुरू करोगे तो आप देखोगे कितने भी अच्छे से आप पैकिंग कर लो बीच बीच में गैप तो रह जाते हैं तो आज हम चलो ये भी जान लेते हैं कि आखिर किसी भी ठोस के अंदर जब पैकिंग होगा तो पूरे ठोस का कितना हिस्सा इन परमाडवों द्वारा घेरा जाएगा और कितना हिस्सा खाली रह जाएगा फिर रिपिट करता हूँ अब हम थोड़ा इस बारे में भी जान लेते हैं कि जब हम संकुलन करते हैं पैकिंग करते हैं तो इस पूरे ठोस का कितना आयतन या कितना हिस्सा इन परमाडवों द्वारा घेरा जाएगा और कितना हिस्सा खाली रह जाएगा तो थोड़ा सा मैंने आपको इसके बारे में पिछले क्लास में बता चुका हूँ चलो फिर भी मैं आगे बढ़ता हूँ बेटा तो यहाँ द चुक पैकिंग फ्रेक्शन शॉर्ट में इसको पिएफ लिखते हैं इसको पीएफ लिखा जाता है चलो जरा इसका मतलब समझ लेते हैं इसका और यह मतलब होता च्नकुलन कर दीया लेकिन लेकिन मैंने एक ऐसा ठोस लिया है मैंने एक ऐसा ठोस लिया है जिसके अंदर जिसके अंदर जो परमाडू है उन्होंने उन्होंने जो 21 सेल बनाया हुआ है वह SCC है वह SCC मतलब simple cubic structure तो तो गोर से सुनेंगे, अगर आप सरल घण्ये इकाई सेल वाला थोस लोगे तो उसके अंदर उसके अंदर जो परमारू होंगे, वो इस पूरे ठोस का 52% हिस्सा ही घेर पाएंगे, बाकी हिस्सा खाली रह जाएगा, फिर रिपिट करता हूँ, अगर आप एक ऐसा ठोस लेते ह जिसके अंदर सरल घन्य इकाई सेल पाया जा रहा है तो बेटा ऐसे ठोस के अंदर इन परमाड़ों को जब आप मिलाओगे तो आप यह पाओगे कि टोटल जो इस पेस है उसका स्रिफ बावन परसेंट हिस्सा ही यह पार्टिकल घेरेंगे बाकी हिस्सा खाली रह जाएगा ठ आपके पास एक ठोस है आपके पास एक ठोस है और उसके अंदर उसके अंदर आपने एक ऐसा इकाई सेल वाला इस ट्रक्चर लिया है यह देखो इस बार आपने ऐसा इकाई सेल वाला ठोस लिया है जो कुछ इस प्रकार का दीख रहा है जाली बताब ये कौन सा इस्ट्रक्चर है ये कौन सा इस्ट्रक्चर है FCC फलक कैंद्रे घंय इकाई सेल तो गौर सुनना अगर आपके पास ऐसा ठोस आज़ाए जिसके अंदर ऐसे इकाई सेल पाय जा रहे हैं जो FCC है तो बैटा FCC इकाई सेल वाले इस ट्रक्चर में कुल जो इस्थान होता है परमाड़ूगों का वो कितना होगा? 74% बागी 26% हिस्सा खाली रह जाएगा और अगर आप अंता केंद्रिय ठोस के बारे में बात करते हैं तो बैटा अंता केंद्रिय ठोस क्या होता है आपको पता है यह देखिए मैंने यहाँ पर एक इकाई सेल ले लिया जिसमें परमाड़ू अपनी इस कंडिशन भी ए देखो एकदम बीच में है सेंटर में इसको और क्या बोलते हैं बैटा हम लोग BCC तो गौर से सुनना फिर से मैं वही सेंटर से रिपीट करूँगा जब आप कोई ऐसा ठोस लेके आते हो जिसके अंदर BCC structure पाया जा रहा है तो बैटा इस अवस्था में सारे परमाड़ू मिलके इ 66 अधि 68% हिस्सा ही घेर पाएंगे तो यह ना MCQ में पूछते हैं बैटा multiple choice question में यह सब पूछा जाता है कि चलो बताओ FCC में कितना संकुलन गर्णांख होगा तो आप बोलेंगे बैटा 74% multiple choice में question आता है कि body center में यानकी अंता ठोस में परमाड़ू द्वारा कितना हिस्सा घेरा जाएगा तो आप बोलेंगे 68% तो बस आपको यह figure जो है वो याद रखना है बस आपको यह figure जो है वो याद रखना है ठीक है तो एक पर देख लिजे इसको हाँ एक बच्चा पूछ रहा सर इसके derivation भी है हाँ बेटा इसके derivations भी है बहुत सरल पैथा गरास ठीरम से इसके derivation बनाया जाते हैं कल शाम को notes ready हो चुका है कल शाम तक आपको notes मिल जाएगा तो इनके ना इनके कुछ बिलकुल साधरन derivation दिये हुए है अब देखो derivation को मै है बुक से देखके यहां छापूँगा फिर आप उसको छापोगे मतलब उतना ही होगा तो जो derivation है उसको लिख लिख के practice करना है और उसमें कुछ भी ऐसा नहीं कि आपको समझ में नहीं आएगा तो कल शाम को जब आपको हमारे application के through जब notes मिलेगा तो उस notes में मैंने एकद last class हम करेंगे जिसमें हम multiple choice question भी देखेंगे उस दिन अगर आपसे नहीं बनेगा तो मैं करवा दूँगा पर चिंता ना करें इसके जो derivation है वो बहुत easy है आप notes में एक बार देखो कि आपको सब्समें आई जाएगा simple pathogras theorem से बना है पर आपको minimum यह याद रखना है कि कि किस आप बाकी जो notes हैं जहां से physics के notes और mathematics के notes आप हमारे application से बिल्कुल free download कर सकते हैं तो वहां भी आपको कल शाम को इसका notes मिल जाएगा कल शाम तक upload हो जाएगा PDF के form में आपका notes तो आप उसको download कर सकते हैं आप चाहें तो उसको print भी करवा सकते हैं अपने पास रख सकते हैं ब चाहता है बेटा की book पढ़ना चाहिए आपको पता है कि यह जो books होते हैं हमारे teacher थे वो कहते थे कि जो books वहां पर यह जरूरी नहीं है कि आप किसी book से पढ़ते हैं कि notes से पढ़ते हैं या किसी पीचीज से पढ़ते हैं एक बार अगर आप topic को समझ गया तो बेटा जैसी ओ topic आपके सामने आएगा चाहिए book के form में आए चाहिए PDF के form में आए या notes के form में आए आप उसको आसानी समझ जाएंगे तो बस मैं यह कहना चाहता हूं कि notes मैं आपको दे दूंगा और आप book भी खरी लेना लेकिन बस आप चीजों को ध्यान से समझो पिर आप किसी पीचीज नहीं से पढ़ेंगे आपको समझ में आही जाएगा चलो आगे बढ़ते हैं तो अब इस chapter का इस chapter का लगभग 70% हिस्सा हमने complete कर लिया है अब यहां से अब यहां से जो topic आपके सामने आ रहा है वो इस chapter का सबसे important topic मैंने कहा इस chapter का सबसे important topic है और वो topic क्या है मैं आपको दि इस टॉपिक को ना थोड़ा ध्यान समझना ये टॉपिक क्यों इतना इंपॉर्टेंट है आप चाहे छहमाही परिच्छ दें चाहे अधवार्सी परिच्छ दें चाहे एन्वाल के एक्जाम दें या किसी भी कॉम्पेटिटिव एक्जाम में बैठें हंड्रेड परसेंट है हंड्रेड परसेंट है कि इस टॉपिक से आपको कोशन देखने को मिलेगा ही मिलेगा ये इस चेप्टर का एक ऐसा टॉपिक है जिससे कोशन हर बार आएंगे हर बार आएंगे चाहे आप टेस्ट दीजिए चाहे हाथ फेरली दीजिए चाहे एन्वाल इसके कोशांस अक्सर देखने को मिलते हैं बेटा लागभगता है होता है कि प्रफान classe आपको मिलेंगे अभी जब अपने एक्जाम में बैठोगे इसकुल के एक्जाम में तब देखना आपको टीचर इसके कोशन जरूर देगा तो प्लीज रिक्वेस्ट करूंगा यह जो टॉपिक अब आपके सामने आ रहा है यह बहुत इंपोर्टेंट है इसको थोड़ा ध्यान समझना चलिए तो मैं आपको दिखाता हूं यह क्या है यह क्या है यह टॉपिक क्यों इतना इंपोर्टेंट है और कोई भी टीचर इस टॉपिक को हर एक्जाम में क्यूं देता है सारी बातों को समझ लेते हैं शुरुवात में लोग ऐसा सोचते थे कि जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं वो अच्छा पहले मैं आपसे कोशन पूछता हूं देख़े एक बच्चा बोल रहा है कि हां सार इस बार भी आया था इस टॉपिक के कोशन एक बच्चा भी मैसेज किया हुआ है वैभाओ कि हासर इस टॉपिक कोशन है बेटा हर सार आता है कुछ ना कुछ आएगा तब डायरेक्ट कोशन आएगा कभी घुमा हुआ कोशन आएगा पर सच बता रहा हूं इस टॉपिक कोशन से आप बच नहीं पाओगे यह बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है अच्छा इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आपसे कोशन पूशता हूं कि कोई भी ऐलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करता है क्या वह व्यादूत चालकता दरशाता है जो डॉब आया सही बात है जो आंवीक कमपाउंड होते हो ववए दू चालकता दर्शाते चलो एक चाहल मेंसे माल मेरे घर में बाठा प्लास्टिक बरतन है इस बरतन के अंदर म phones दिया यह देखो मेरी मम्मी ने इस बरतर में नमक रखा हुआ है यह देखिए यह नमक है इस बरतन में नमक रखा हुआ है जिसका उपयोग घर में किया जाता है अब मैंने क्या किया इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड लगा दिये यह देखो बेटा इसके अंदर मैंने दो इलेक्ट्रोड लगा दिये और अब मैं यहां से इलेक्ट्रिसिटी दूँगा अब मैं यहां से दो वायर लगा दिया और अब मैं यहां से इलेक्ट्रिसिटी दूंगा तो तुम बताओ क्या आप इस नमक को छू सकते हो क्या आपको करेंट लगेगा मैंने भी आपसे कोशन पूछा था कि जो यह एने सेल आयोनिक कंपॉन है ने बेटा यह आयोनिक सॉलीड है बताओ क्या यह इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करेगा क्या वैदू चालकता दर्शाएगा बहुंसा लोग बोर रहे हैं यह सर और लगेगा कि इस से में करेंट नहीं लगेगा तो बेटा आयोनिक समपॉंड जो आयोनिक ठोस होते हैं वह वैदू चालकता दर्शाएगा पर 10 जब उन्हें पानी में गोला जाता है या पिघ्लाया जाता है सवस्था है आयोश तो नमक या कोई भी आउनिक कंपाउड नमक या कोई भी आउनिक कंपाउड जब थोस अवस्था में होता है वो तब इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट नहीं करता वो तब करता है जब आप इस नमक को पानी में घोलोगे वो तब करेगा इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट जब कोई भी आउनिक कमपाउंड गौर सुनना कोई भी आउनिक कमपाउंड थोस अवस्था में इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट नहीं करता कब करता है जब उसका आप जली वीलियन मनाएंगे याने कि उसका पानी में घोल देंगे या उसको आप पिगला देंगे ठीक तो मैंने कह मैंने कहा कि किसी भी आउनिक ठोस में वैदुचालक्ता तब नहीं होता जब वो ठोस अवस्था में होता है क्या मैं ठीक बोर रहा हूं आउनिक कमपाउंड जब सॉलिड श्टेट में होता है तब वैदुचालक्ता नहीं दर्शाता लेकिन अब एक बहुत इंपोर्टेंट बात गौर सुनना बेटा ऐसे बहुत सारे आउनिक ठोस पाए गए अब सुनो ध्यांसे ऐसे बहुत सारे आउनिक ठोस पाए गए जो ठोस अवस्था में भी इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्त करते थे ठोस अवस्था में वो इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्त करते थे साथी साथ चुम्बकिय गुड भी दर्शाते थे मैंने कहा ऐसे बहुत सारे ऐसे बहुत सारे आयोनिक ठोस पाए गए हैं जो ठोस अवस्था में भी इलेक्ट्रिसिटी कंड़र्ट करते हैं चुम्बक के गुड़ दर्शाते हैं ये बड़ा अजीब था कि ऐसे कैसे हो सकता है सुरवात में लोगों को ऐसा लगता था कि कोई भी आयोनिक कंपाउंड ठोस अवस्था में इलेक्ट्रिसिटी कंड़र्ट नहीं कर सकता पर जब रिसर्च हुआ लोगों ने शोध किया तो पाया ऐसे बहुत सारे आयोनिक कंपाउंड होते हैं ऐसे बहुत सारे आयोनिक कंपाउंड होते हैं जो ठोस अवस्था में भी इलेक्ट्रिसिटी कंड़र्ट कर रहे थे अरे बेटा एक बच्चा लिख रहा है लोहा बेटा लोहा धातू है आयोनिक ठोस नहीं है धोता है और लोहा तो धातू है ने बेटा आयोनिक ठोस थोरी है मैं आयोनिक ठोस की बात कर रहा हूँ याने की ऐसे compound के बारे में बात कर रहा हूं जो आउनिक होते हैं यह देखो यह होते हैं आउनिक compound लोहा सोना यह सब थोड़ी होता है हाँ यह simple भाशा में आप सीधा salt बोल दो बिटा नमक बोल दो यह सब नमक होते हैं यह सब अलग अलग प्रकार के नमक होते हैं तो मैं यह कह रहा था कि काफी समय तक लोगों को ऐसा लगता रहा कि जो आउनिक ठोस होते हैं वो ठोस अवस्था में electricity कंड़ट नहीं करते पर जब धिरे धिरे research होना चालू हुआ तो लोगों ने एक अजीबो गरीब चीज नोटिस किया उन्होंने ये नोटिस किया कि कुछ ऐसे आउनिक ठोस होते हैं जो solid state में भी ठोस अवस्था में भी electricity कंड़ट करते हैं अब बड़ा अजीब था क्योंकि सब सोचते थे कि ऐसा नहीं हो सकता लोग अचंभे में पड़ गए कि ऐसा कैसे हो सकता है एक आउनिक कंपाउंड जब उसको पानी में घोलते हैं वो तब electricity करेगा कंड़क्ट जब उसको पिखलाएंगे वो तब करेगा electricity कंड़क्ट पर सबको लगता था कि कोई भी आमनी कंपाउंड ठोस अवस्था में असा नहीं कर सकता पर जब लोगों ने कहा कि आखिर ऐसा क्यों होता है तो जब लोगों ने ध्यान से चीजों को समझा तो पाया कि वे सारे ठोस जिनके अंदर परमाड़ों की व्यवस्था बिगड़ी हुई है गौर सुनना वे सारे ठोस जिसके अंदर के आयंस या परमाड़ों की व्यवस्था बिगड़ी हुई है ऐसे ठोसों के अंदर ही ऐसे अजीबों गरी प्रापर्ट है उनमें कलर भी आ जा रहा है तो बेटा लोगों ने ये देखा कि जब कि जब जो ठोस होते हैं जब उनके अंदर परमारवों की जो विवस्ता है जब बिगड़ी भी पाई गई तो हमको पता चला कि उसके अंदर जो है उसके अंदर अजीब गरी प्रॉपर्टी हैं तो अं आउनिक थोस दो प्रकार के होते एक जिसे हम आदर्श जिसे हम आईडियल सॉलिड बोलते हैं और एक को बटर Il एक को non-ideal बोलते हैं तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब है अ देखो यह मैं आपके सामने एक आयोनिक थोस बना रहा हूं तो आपके सामने मैं यहाँ पर एक आयोनिक ठोस बना रहा हूं यह देखो यहां पर यह मैंने एक आयोनिक ठोस बना दिया बेटा जरगोर से देखो इस आयोनिक ठोस के अंदर इस आयोनिक ठोस के अंदर जो प्लस चार्ज वाले हैं वो केट आयन है जो मैनस चार्ज वाले हैं वो एन आयन है और आप देखो इस किसी भी प्रकार की अव्यवस्था नहीं है सब कुछ एकदम सिस्टेमैटिक है एक दम सुन्दर से स्ट्रक्चर बनां है कोई गढ़बडी नहीं है सब कुछ एकदम सिस्टेमैटिक है तो इस तरह के ठोस को आदर्र सो ठोस याने की idea solid कहा जाता है ideal solid देखिए कितने सुन्दर तरीके से सारे के सारे आयंस एक के बाद एक एक विवस्थित है तो जब किसी ठोस के अंदर सारे आयंस एकदम systematic form में रखे हो ये अभी कुल विवस्थित तरीके से रखे हो उनमें कोई गड़वडी ना हो तो ये आदर ठोस कहलाता है लेकिन अगर आपके सामने कोई ऐसा ठोस आ गया जिसके अंदर परमाडू जिसके अंदर के परमाडू गायब है ये देखो बीट-बी से परमाडू गायब है और कहीं से extra आयन आ गया है ये देखो इधर उथर सब इधर उथर बिखर गया है तो बेटा जब भी किसी ठोस के अंदर परमाडवों की वेवस्था बिगड़ जाए जब भी किसी ठोस के अंदर परमाडवों की वेवस्था बिगड़ जाए तो समझ जाना अब ये ठोस शो करने वाला है बिलकुल एक दम अजीवों गरीब बिहेवियर शो करने वाला है तो जब भी किसी आयनिक ठोस के अंदर आयनों का विवस्था बिगड़ा हुआ पाया जाए तो समझ जाना कि उसके अंदर कुछ और कुछ अजीब होगा अजीब मतलब हो सकता है कि वह ठोस अवस्था में ही इलेक्ट्र भी पाई गई सबत जाना कि वह अजीवों गरीब प्रापटी शो करेगा तो अब उसी आधार पर अब चलिए हम चीजों को आगे बढ़ाते हैं तो मैंने कहा बेटा कि अब ऊपर कुछ लिखा हुआ है जरह एक बार रीड कर लेंगे जो मैंने बताया वही है एक बार उपर उनमें अपूरता आ जाए तो हम कहते हैं उस ठोस में क्या पाया गया दोश पाया गया दोस यानि हम बहुते बटा इसको हम लोग डिफेक्ट उसे बहुते डिफेक्ट और हम कहेंगे वह कैसा ठोस है डिफेक्टिव ठोस है डिफेक्टिव सॉलिड है तो जब भी फोस को हम बोलते हैं बेटा डिफेक्टिव सॉलिड डिफेक्टिव सॉलिड तो चलिए अब ये तो समझ में आ गया गौर सुनना अब ये तो समझ में आ कि वे सारे ठोस जिनके अंदर परमाडवों की विवस्था बिगड़ी हुई पाई जाए कह देना उसमें डिफेक्ट है यानि कि दोश है जिसके कारण हमें उसके कुछ अजीबों गरी प्रॉपर्टि देखने को मिल रहे हैं पर उनमें क्या अजीब होता है अगर किसी ठोस के अंदर परमाडवों का या आयंस का विवस्था बिगड़ जाया तो उनमें क्या आजीब होता है वो हम धीरे से समझेंगे पहले पहले यह समझ लेते हैं कि आखिर यह जो अविवस्था है यह कितने परकार के होते हैं डिफेक्ट कितने परकार के होते हैं तो बेटा जो डि समीकर्णिया दोश जिसे जिसे कहा जाता है इस टोक्यों मैंट्रिक डिफेक्ट इस टोक्यों मैंट्रिक डिफेक्ट इस टोक्यों मैंट्रिक डिफेक्ट इस टोक्यों मैंट्रिक डिफेक्ट या रस समीकर्णिया डिफेक्ट दूसरा होता है अरस समीकर्णिया इसे हम बोलते है बेटा नॉन इसे बोलते हैं नॉन नॉन इस्टोसिमेट्रिक डिफेक्ट है और एक होता है अशुद्धी दोश याने की इंप्यूरिटी डिफेक्ट इंप्यूरिटी डिफेक्ट इंप्यूरिटी डिफेक्ट सबसे बलता मुझे बताईए कि यहां पर समी करने मीतिय के मतलब क्या होता है आप जानते हैं इसका मतलब इस्टोक्योमेट्रिक या रस समी करने मीतिय मतलब क्या होता है बेटा इसका मत तो क्या समझते हैं आप मैं बताता हूं इसका मतलब का होता है बेटा इस टोकियो मेट्रिक या रस समी कर्णमीती मतलब होता है बैलेंस होना क्या बोला मैंने बैलेंस होना या इक्वल होना बैलेंस होना या इक्वल होना और नॉन इस टोकियो मेट्रिक मतलब होता है इंबैल होना imbalance होना या इक्वल ना होना imbalance हो या equal ना होना तो stoichiometric मतलब होता है balance हो न एक दम balance होना या equal होना non stoichiometric मतलब बैलेंस ना होना या इक्वल ना होना और impurity defect का मतलब समझ गया हुगे बटटा कुछ अशुद्धियां पाई जाएंगी ठोस के अंदर तो चलो अब एक एक करके मैं आपको पहले इनका मतलब समझा देता हूं एक एक करके मैं पहले आपको इनका मतलब समझा देता हूं आपसे प्रश्ण पूछता हूं मैं यह पहुंत ही अन्यूज्वल आपको लग सकता है यह कैसा प्रश्ण है इस प् sodium chloride नाम का एक salt है जिसका सूत्र दिया गया है एने CL जिसमें आप देख सकते हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि एने एक है CL भी एक है यानि एने और CL का जो अनुपात है यह वन इस्टू वन है वन इस्टू वन है इसका मतलब है एक एने के पीछे एक CL रहेगा एक CL की पीछे एक एने रहेगा 100 एने की पीछे 100 CL रहेगा 100 CL की पीछे 100 रहेगा तो मैं आपसे कोशन पूशता हूं कि अगर मान लो एक ठोस है इस ठोस के अंदर खूप सारे एने सी यल के आयन है खुब सारे एने सी यल के आयन है तो क्या तो क्या इस ठोस के अंदर जितने भी एने आयन होंगे उतने ही क्लोराइड आयन भी होंगे उनकी संख्या के साथ में समान होंगी जितने एने प्लस आयन होंगे उतने ही CL-N होंगे आपको क्या लगता है हाँ होंगे बिल्कुल होंगे तो बेटा अगर ये 100 है तो ये भी 100 है ये 1000 है तो ये भी 1000 है यानिकी यहाँ पर क्या है इनका संख्या का अनुपात क्या है 1 to 1 तो मैंने जब इनकी संख्या निकाली जब मैंने इनकी संख्या निका ली तो मैंने पाया सुनना मेरे बात जब मैंने एने सी यल के अंदर जाक के देखा जब मैंने एने सी यल के अंदर जाक के देखा और इस बात की गड़ना की कि क्या सच में एने और सी यल one is to one के रेशो में रहते हैं जैसे कि सूतर में बताया गया है तो मैंने देखा कि हाँ है सही था तो जब भी आपके सामने कोई ऐसा ठोस आ जाए जिसमें defect है सुनना जब भी आपके सामने कोई ऐसा ठोस आ जाए जिसमें दोश है लेकिन दोष होने के बावजूद अगर उनमे आयनों का अनुपात वैसा ही हो जैसा सूत्र में पाया जा रहा है तो बैटा इस तरह के ठोस को ही हम स्टोस्योमेट्रिक डिफेट बोलते हैं पिर से रिपीट करता हूँ मैंने क्या बोला जब किसी ठोस के अंदर डिफेक्ट आ जाए जब किसी ठोस के अंदर डिफेक्ट आ जाए दोश आ जाए और दोश आने के बाद भी अगर आयनों का अनुपात वैसा ही रहे जैसे उसके सूत्र में दिया गया है तो बेटा समझ जाना यह स्टोस्योमेट्रिक है वैसे भी स्टोस्योमेट्रिक के क्या मतलब बताया था मैं स्टोस्योमेट्रिक के मतलब बताया बेटा इक्वल होना तो वहाँ जैसा है यहाँ भी वैसा है दोनों तरफ इक्वल है दों तरफ इक्वल है अब सुनना मैं आपको और एक्जामपल दिखाता हूं मैं आपको एक और एक्जामपल दिखाता हूं अगला एक्जामपल है F E O का Ferrous Oxide Ferrous Oxide Ferrous Oxide तो बेटा यहां F E O का क्या अनुपाथ है दिख रहा है आप लोग को F E O का सूत्र में क्या अनुपात है 1 is to 1 है ना यहां फेरस ऑक्साइड का सूत्र में 1 is to 1 का अनुपात है लेकिन लेकिन जब लेकिन जब एफी ओ के इस्ट्रक्चर के अंदर ज्हाका गया और कैलकूलेशन किया गया तो बड़ा अजीब सा बड़ा अजीब सा रिजल्ट सामने आया और रिजल्ट क्या था सुनो अजीब सा रिजल्ट यह था कि जो फेरस आयन है और जो ऑक्साइड आयन है इनकी संख्या उस अनुपात में नहीं थी जिस अनुपात में सूत्र में दिया गया है जानते उसका अनुपात क्या था बेटा यह था 0.94 is to 1 यह 1 is to 1 नहीं था 0.94 is लूँ तो बेटा यह 94 था तो इसके मतब क्या समझे यहाँ पर एक एने की पीछे एक सील है सौ एने पिछे सौ इसील है लेकिन यहाँ पर सौ ऑक्सीजन की पीछे सौ फेरस आयन नहीं है सिर्प 94 है अब एक कैसे हुआ आपको आगे बताया जाएगा चिंता ना करो यह कैसे में नहीं पाया गया असल में नहीं पाया गया जब मैंने आयनों की गढ़ना की तो जब भी जब भी सूत्र में दिया गया अनुपात और आयनों का वास्तविक अनुपात अगर सच में इक्वल हुआ तो यह स्टोशोमेट्रिक कहलाएगा और अगर सूत्र में दिया गया अ और वास्तविक अनुपाद एक जैसा ना हो जिसे बोलते हैं नौन इस्टोश्योमेट्रिक तो यह इसका मतलब है अब कैसे होता है क्यों होता है बताया जाएगा पहले कहानी को आगे बढ़ाते हैं तो आपस आते हैं तो अब यहाँ पर मैंने कुछ चीजे लिखी हुई है अ इसको अब आगे बताता हूं मैं तो क्या समझे बेटा हाँ जी रस समी कर्णमिती दोश का मतलब होता है कि जब केटा जब केटायन का और एनायन का अनुपाद केटायन और एनायन का अनुपाद इक्वल हो जब केटायन और एनायन का अनुपाद इक्वल हो तो इसको आप क्या बोलें बटा इस्टोशामेट्री डिफेट और जब एक बहुत इजीब अस्था में पहुंच दोश chicken हमको एसा लगता था कि सारे जो 40 सु刧े यह झूट अधर्ष करेहे और हमने कभी सोचा खूचा भी नहीं था कि में कुछ यह आंदर भी हो गया तो इन सबकर पीछे कारण सबसे पहले इस टोशो मैट्रिक डिफेट के अंदर आते हैं बस इतने आद रखना इस टोशो मैट्रिक गोर सुनना इस टोशो मैट्रिक सुनते ही बस एक ही चीज़ दिमाग में रखना कि अगर किसी ठोश में दोश आ जाए यानि कि डिफेक्ट आ जाए और डिफेक्ट आने के बावजुद भी केटायन और एनायन की संख्या वैसे ही हो जैसे उसके सूत्र में दिया गया है तो वो इस टोशो मैट्रिक डिफेक्ट कहलाएगा या सिंपल भाषा में कहूँ तो आप इसको ऐसा समझ लो कि जब किसी ठोश में केटायन और एनायन जाए तो उसको आप इस टोशो मैट्रिक डिफेक्ट बोलेंगे की डिफेट बोलते हैं और एक जीसों फ्रेंकल डिफेट अब इसका मतलब क्या है चलो समझते हैं तो तो यहाँ देखना मेरे पास मैं पहले ना एक ठोश बना लेता हूँ एक मिनट थोड़ा सा समय देंगे मेरे को बनाने के लिए अरे कहां कर अबर कर दिया मैं ओफो एक मिनट बेटा थोड़ा सा सहो किजिए थोड़ा जल्दी बना लेता हूँ यह देखो मेरे पास एक ठोश है और आप देख सकते हैं इस ठोश के अंदर सभी आयोनों की विवस्था एकदम बढ़िया से बनी हुई है कहीं पर कोई डिफेक्ट नहीं है तो इस तरह के ठोश को क्या बोलते हैं बेटा इस तरह के ठोश को हम बोलते हैं आईडिया लियान मेरे पास एक ठोश आया मेरे पास एक ठोश आया उसके अंदर जब मैंने जहांक के देखा तो मैंने क्या पाया कि उसके अंदर आओ यह क्या हुआ यह लोग अब इस ठोस को देखो अब इसको देखो इस ठोस में देखो क्या यह आदर से ठोस है देखके बताओ क्या यह एक आदर से ठोस है बसी इतना बता दो मेरे को नहीं यह आदर से ठोस नहीं है इसमें तुरूटी नजर आ रही है इसमें डिफेक्ट नजर आ रहा है क्य तो गौर से सुनना, जब किसी ठोस के अंदर, केटायन और एनायन, केटायन और एनायन बराबर मातरा में गयब हो जाएं, अब गयब हो कहा गया बताऊंगा, माल लो किसी ठोस में केटायन और एनायन बराबर मातरा में गयब हो जाएं, तो इस तरह के, इस तरह के डिफेट को इस तरह के डिफेट को शोट की डिफेट कहा जाता है इस तरह के डिफेट को शोट की डिफेट कहा जाता है फिर इपिट करता हूँ यहाँ देखो इस ठोस में एक केटायन और एक एनायन गायब है बस मैं इतना पूछूँँगा कि इस ठोस में दोश आ गया है इस ठोश में दोश आ गया है लेकिन क्या दोश आने के बावजूद केटायन और एनायन की संख्या बराबर है क्या देखो जारा दोश आने के बाद भी क्या kétiain और eniain की संख्या बराबर है हाँ कि जब भी आपके सामने किसी ठोस में दोश आ जाए और दोश आने के बावजूद केटiain और eniain की संख्या बराबर पाई जाए तो वो stoichiometric defect कह रहाता है तो यह जो defect है यह stoichiometric defect के अंदर आता है क्यों इसके अंदर आता है तो जब भी कैसे आत रखोगे जब भी किसी ठोस में के टायन और एनायन इक्वल नंबर में गयाब हो जाए तो जब उस ठोस में दोस्ट आ गया तो हम किस तरह का दोस्ट है वो शौट की दोस्ट अच्छा अब इसमें देखते हैं दूसरा एक्जामपल दूसरा एक्जामपल जड़ा इसको देखना है बेटा अब जड़ा इस ठोस को देखो पहला प्रसना पहला प्रसना क्या इसमें दोश है हाँ दोश है हाँ दोश है हाँ दोश है और किस तरह के दोश है जरा गौर से देखो एक केटायन अपने इस्थान से खीसक के दूसरे दूसरे वाइड में यानि गैप में जाके फस गया है एक केटायन अपने वास्तविक इस्थान को छोड़के दूसरे गैप में जाके फस गया है तो यह बताओ यह आदर्स ठोस तो नहीं है दिख रहा है साप साप किस में डिफेक्ट है तो बटा गौर सुनना जब भी आपके सामने कोई ऐसा डिफेक्ट आ जाए जिसमें कोई क देटायन अपनी स्थान को छोड़के करी और फस थार पाया जाए तो इस तरह के दोस्तव को फ्रेंकल दोस्त कहा जाता यह तो इसना मंग स्ंट इश डिफेक्ट कि नहीं सुनना जारा अब सुनना ज़रा फीर से मैं वही प्रघ्ष में पूचूंगा इसकतार गौर से क्या इसमें क्या इसमें दोश आने के बावजूद या दोश आने के बाद केटायन और एनायन की संख्या बराबर है क्या हां केटायन और एनायन संख्या बराबर है बेटा हां देखो न अरे केटायन गाया थोड़ी हुआ है बस वो खिसा के दूसरे जगी पे चला गया है पटके डिफेक्ट और फ्रेंकल डिफेक्ट दोनों में एक चीश समान है क्या डिफेक्ट होने के बाद भी केटायन और एनायन की संख्या बराबर बनी हुई है केटायन और एनायन की संख्या बराबर बनी हुई है इसलिए ये दोनों किसके अंदर आते हैं इसलिए ये दोनो गायप कैसे हो गए ये केटायन खिसक कैसे गया और मुझे कैसे पता चलेगा किसी ठोस को देखके कि कौन से ठोस में शौट की डिफेक्ट पहा जाएगा और कौन से ठोस में फ्रेंकल डिफेक्ट और मुझे ये कैसे पता चलेगा कि किसी ठोस में अगर दोश आ भी गया तो दोश की आ जाने से उसके वास्तविक प्रकृती में क्या बदलाव आएगा तो अभी क्योंकि समय है नी बहुत लंबल यहाँ पर concept है और अभी बचेवे समय में जो concept है उसको explain नहीं कर सकता तो वो तो खर में next class में कराऊंगा पर ध्यान देने वाली बात यह है कि बस मैं यहाँ पर यह समझ पाया हूँ इतने देर में मैं बस यह समझ पाया हूँ कि यह आदर्स ठोश नहीं है इनमें परबाड़ वो कि यह आयनों की विवस्था बिगड़ी हुई है तो शोट की डिफेक्ट एक केटायन जब अपने इस थान से खी सक जाए तो फ्रेंकल डिफेक्ट लेकिन अभी बहुत कुछ जानना है पहला यह दोश आते कैसे हैं इसे ठोश के अंदर दोश कैसे आ जाता है दूसरा ठोश के अंदर अगर दोश है तो मुझे कैसे पता चलेगा कि किस तरह के ठोश में किस टाइप का दोश पहाए जाएगा और तीसरा अगर किसी ठोश में दोश आ भी गया तो आने से उस ठोश के नेचर में उसके प्रकृती में क्या बदलावाएगा तो यह सारी बाते अभी हमको समझनी है पर समय अभी कम है इसको आपको नेस ट्लास में कराऊंगा अब क्योंकि मैंने बोल दिया है यह ऐसा टॉपिक है जो आपके एक्जाम में आता ही आता है तो बेड़ा ध्यान समझेगा ठीक है तो चले काम करते हैं इसके कहानी को अभी सस्पेस में रखते हैं कि ऐसा क्यूं होता है कब होता है यह सब हम समझेंगे अगले क्लास में आखरी लगभग चरण में पहुंच चुगे हैं पिछले क्लास में आपको याद होगा पिछले क्लास में हम लोगों ने ठोसों के अंदर पाय जाने वाले डिफेक्ट के बारे में बात किया था दोश के बारे में बात किया था आपको याद होगा कि पिछले क्लास में पिछ में study किया गया तो पाया गया कि जो ionic compound होते हैं उनके अंदर ये जो अजीबोगरी property आ जाते हैं जैसे कि color property चुमबकिय गूड है ना magnetic property ये सब ऐसे property हैं जो किसी ठोस के अंदर किसी ठोस के अंदर आ जाते हैं उन ठोस के अंदर दोश होने के कारण तो हमने पिछले class में पढ़ा था कि जो दोश होते हैं जो defect होते हैं जो defect होते हैं जो defect होते हैं वो basically 3 तरह के होते हैं हमने पढ़ा था stoichiometric defect non stoichiometric defect और impurity defect जिसमें से हम इन दो defect के बारे में बात कर रहे है थे पिछले class में ओके तो चले वापस आते हैं यहां पर तो बेटा इस डिफेक्ट इस हिस्से में हमने क्या सीखा था इस हिस्से में हमने क्या सीखा था कि शौट की नाम के scientist ने एक ऐसे ठोस पर study किया जिसके अंदर cation और in on bora bar मात्रा में गाय पाय गयों है एक बड़ आपको याद दिलाता हुँ एक बड़ आपको याद दिलाता हूं एक बर शॉट में याद दिलाता हुँ यह देखिए मेरे पास एक ठोस है बेटा मेरे पास एक ठोस है यह देखिए यह देखिए इसके अंदर इस ठोस के अंदर आप देख सकते हैं कि एक केटायन और एक एनायन एक केटायन और एक एनायन अपने पोजीशन से गायाब है आप देख सकते हैं इस ठोस के अंदर एक केटायन और एक एनायन अपने पोजीशन से गायाब है तो हमने पिछले क्लास में पढ़ा था कि नमबर में गायाब हो जाएं इक्वल नमबर में बराबर मातरा में गायाब हो जाएं तो हम कहते हैं उस ठोस में क्या पाया जा रहा है शौट की डिफेक्ट यानि कि शौट की दोश और आपको याद होगा हमने ये पढ़ा था हमने ये पढ़ा था कि कि कुछ ठोस ऐसे होते हैं जिसके अंदर केटायन अपने वास्तफिक इस्थान को छोड़ कर अपने ओरिजिनल पोजीशन को छोड़ के दूसरे जगे में चला जाता है तो जब भी किसी सॉलिड के अंदर केटायन और एनायन इक्वल नंबर में गायब पाये जाएं तो हम कहते हैं वह शौट की डिफेक्ट है और जब किसी सॉलिड के अंदर कोई केटायन अपने ओरिजिनल पोजीशन को अपने वास्तफिक इस्थान को छोड़ कर इस दूसरे इस्थान में फसा हुआ पाया जाए तो इस तरह के डिफेक्ट को हम फ्रेंकल डिफेक्ट कहते हैं या फ्रेंकल दोश कहते हैं तो यहां तक हम पिछले क्लास में पढ़ा था अब आज हम इन्हीं कॉंसेप्ट को आगे बढ़ाते हैं चलिए अब मैं यह तो जान गया कि वास्तविक इस्थान से खिसा के कहीं और फसा हुआ पाया जाता है दोनों ही दोनों ही डिफेक्ट में एक चीज समान है क्या दोनों किसके हिस्से हैं बेटा इस टोशोमेट्रिक डिफेक्ट के याने कि इन दोनों में देखो इन दोनों ठोस के अंदर डिफेक्ट है इन दो हो गया डिफेक्ट तो हो गया डिफेक्ट होने के बावजूद केटायन और एनायन की जो संख्या है वो बराबर है तो जब भी किसी ठोस में डिफेक्ट आ जाए दोश आ जाए और डिफेक्ट आने के बावजूद केटायन और एनायन की संख्या बराबर बनी हुई हो तो इस मुझे कैसे पता चलेगा कि कौन से ठोस में शौट की डिफेक्ट होगा और कौन से ठोस में फ्रेंकल डिफेक्ट चलिए अब ये पता लगाते हैं कि कैसे पता चलता है कि किस तरह के ठोस में शौट की डिफेक्ट और किस तरह के ठोस में फ्रेंकल डिफेक्ट होता है पहचान और फ्रेंकल डिफेट पाया जाता किस तरह के ठोस में शौट की डिफेट और फ्रेंकल डिफेट पाया जाता गौर्भ सुनेगा। कैसे याद रखते हैं कोई आपसे पूछेगा कि भाई किस तरह के ठोस में शॉट की डिफेक्ट और किस तरह के ठोस में फ्रेंकल डिफेक्ट होगा यह कैसे पता चलता है तो जब भी गौर सुनेंगे जब भी आपके पास कोई ऐसा ठोस आ जाए जिसमें जिसमें केटाईन और एनायन का आकार यानिकि साइज एक जैसा हो जब भी किसी ठोस में केटायन और एनायन का साइज एक जैसा होता है अकसर ऐसे ठोस के अंदर शौट की डिफेक्ट पया जाता है मैं आपको यह सिखा रहा हूँ कि आप कैसे पहचान पाएंगे कि किस ठोस में शौट की डिफेक्ट होगा तो गौर सुना बेटा कोई भी ऐसा ठोस जिसमें केटायन और एनायन का आकार याने की साइज एक जैसा होगा एसे ठोस में शौट की डिफेक्ट होता है और यह बताओ अगर केटायन और एनायन दोनों का आकार एक जैसा होगा दोनों का अकार अगर एक जैसा होगा तो केटायन को घेरने वाले एनायनों की संख्या बहुत ज्यादा होगी यह देखो एक केटायन को घेरने वाले एनायन की संख्या कितनी बटा? 6, 6, 6 इसे हम कहते हैं इसे हम कहते हैं कोडिनेशन नंबर या coordination संखिया तो गौर सुनेंगे कोई आपसे पूछता है कि भाई किस तरह के ठोस में short की defect पाया जाता है तो तुम कहना वे सारे ठोस जिसमें cation और anion का size एक जैसा हो उसमें short की defect होता है या फिर आप कह सकते हैं ऐसे ठोस जिसमें cation को घेरने वाली anion की संखिया बहुत जादा हो ऐसे ठोस में क्या होता है short की defect जबकि frankl में क्या होता है frankl defect ऐसे ठोस के अंदर पाया जाता है जिसमें cation का अकार छोटा और anion का अकार बड़ा होता है जब भी किसी solid में cation का size छोटा होगा और anion का size बड़ा होता है अक्सर ऐसे ठोस में frankl defect पाया जाता है अच्छा जी तब यहाँ पर अगर cation का size छोटा है और anion का size बड़ा तो बड़ा ऐसे condition में आप ज़्यादा anion चारों तरफ नहीं रख पाऊगे यहाँ पर एक cation को घेरने वाले anion की संख्या कितनी है 4 तो आप कह सकते है यहाँ coordination number कम है यहाँ पर coordination number कम है तो याद रखना जब cation और anion का size एक जैसा होगा तो फिर घेरने वाले anion की संख्या ज्यादा होगी और अगर cation छोटा होगा तो उस इस्तिति में घेरने वाले anion की संख्या कम होगी तो आप कैसे याद रखेंगे जब cation और anion एक जैसे size वाले होँ तो उसमें short की defect होगा और जब cation anion से छोटा हो तो उसमें frankl defect होगा तो यह तो हो गया पहचानने का तरीका यह तो हो गया कि short की defect और frankl defect पहचानते कैसे हैं अब मैं यह तो जान गया कि short की defect, frankl defect क्या होता है और मैं यह जान गया कि किस तरह के ठोस में short की defect और frankl defect पाया जाता है पर अब प्रस्टने यह उठता है कि जब किसी ठोस के अंदर जब किसी ठोस के अंदर defect आ जाता है दोश आ जाता है तो दोश के आ जाने से किसी ठोस के नेचर में क्या बदलाव आएगा, उसके गुण में क्या बदलाव आएगा, अब उसके बारे में बात करते हैं, फिर से रिपीट करता हूँ, मैंने क्या बोला, मैंने कहा, मैंने कहा कि जब किसी ठोस के अंदर तूटियां आ जाएं, या द तो दोश के आजाने से किसी फोस के नेचर में क्या बदलाव आता है अब उसके बारें बात करते हैं तो बेटा अब मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ कि आखिर इन डिफेट्स के कारण इन डिफेक्ट के कारण, इन ठोस में, इन ठोस में क्या प्रभाव पड़ता है, इनके नेचर की उपर क्या प्रभाव पड़ता है, तो गौर सुनेंगे, डिफेक्ट आ जाने से इन ठोस के अंदर क्या प्रभाव पड़ता है, तो बैट आपको याद होगा, कि जब हम लोग करते हैं जब हम बात करते हैं शौट की डिफेक्ट की और फ्रेंकल डिफेक्ट इस सुनना डिफेक्ट आने से डिफेक्ट आने से किसी भी ठोस के नेचर में क्या परभाव पड़ता है तो बट आपको याद होगा कि जब हम लोग ने शौट की डिफेक्ट किया था जब हम लो गायब है एक केटायन और एक एनायम अपने स्थार से गायब है तो बताइए इससे क्या आपको दिख रहा है तो गऌर सुनेबैटा जब किसी ठोस में शॉट की कीडिफेट पाएगा किसी भी ठोस में उसका जो इस्टेबिलिटी गट जाएगा इससा कई स्टेबिलिटी जो है वह घट जाएगा जो इस्टेबिलिटी है वह घट जाएगा अगर कोई ठोस एक दम आदर्स ठोस बना Teams उसमें किसी प्रकार का दोश नहीं है, वो एकदम आदर्स है, एकदम आइडियल है, एकदम परफेक्ट है, तो सुभाविक सी बात है कि जब कोई परफेक्ट होता है, तो इस्थाई होता है, जब भी कोई चीज परफेक्ट होगा, तो इस्थाई होगा, और अगर इंपरफेक एक्षाइट मेंख़ा चैनल हो जाएगा इसके अलावा इसके अलावा रियक्टिवीटी याने क्रियाशीलता आपे हुसरे हो बीटी आप पता बैटा थे केमेश्ट्रि के भाष्य में एक बात कही जाती है कि जो कम है है वो ज्यादा क्रियाशील होता है यानि जादा रियक्टिव होता है जादा रियक्टिव होता है तो अगर अगर इस्थाइत वो घटेगा तो फिर रियक्टिविटी जो है वो बढ़ जाएगा क्रियाशीलता बढ़ जाएगा क्रियाशीलता बढ़ जाएगा अब उसके बाद अगला प्रॉ के अब ये ठोस इसी अवस्था में वैद्युत्चालक्ता दरशायगा यानए intensity कंड tablets करेगा फिस्रीपिट करता हूं अब यहां पर दोष आ जाने के कारण गैप बन जाने क कारण अब ये ठोस वैद्युत्चालक्ता दरशायगा यह बहुत वैद्दू चालक बन जाएगा याने के इलेक्ट्रिकल कंड़क्टर बन जाएगा तो अब प्रस्ट ने यह उठता है कि आप बीच बीच में गैप बन गया है तो गैप बन जाने से कोई कोई वैद्दू चालक कैसे बन जाता है यह आपको बताऊंगा अभी कलिए बस कारण इलेक्ट्रिकल कंड़क्टेंस इलेक्ट्रिकल कंड़क्टेंस मतब की वैद्दू चालकता यह बढ़ जाएगा वैद्दू चालकता जो है वो बढ़ जाएगा पर अभी प्रश्ट मेरे दिमाग में है कि भाई बीच बीच में गैप बन जाने के कारण होल बन जाने क कि क्रवाथ को है कुई ठोष कैसे वैद्दू चालग बन जाता है बताया जाएगा आज ही के क्लास में आपको बताया जाएगा मीइख बासितने याफ रख हो कि जब भी बीच बीच में gap बन जाता है न तो वो ठोस वेद्दू चालकता दर्शाता है कैसे बताऊंगे आगे बरते हैं अब उसके बाद उसके बाद क्योंकि बीच-बीच में खोखला पना गया है तो बेटा सभाविक सी बात है इस ठोस का जो घनत्व है घनत्व है जो density है वो कम हो जाएगा मैंने कह अब बीच-बीच में गैप आने के कारण जो density है जो घनत्व है वो कम हो जाएगा तो ये देखिए अभी मैंने आपको ये बताया कि शौट की डिफेक्ट के होने से उस ठोस के अंदर क्या बदलाव आएगा तो आप कैसे आद रखेंगे जब भी किसी ठोस में शौट की डि अब देखते हैं किसी ठोस में अगर फ्रेंकल डिफेक्ट हो जाए अगर किसी ठोस में अगर किसी ठोस में फ्रेंकल डिफेक्ट आ जाए तो फ्रेंकल डिफेक्ट आने से उस ठोस के नेचर में क्या प्रभाव पड़ेगा उस ठोस के नेचर पे क्या प्रभाव पड़ता है चले उसके बारे मैं बात करते हैं दो बेटा फ्रेंकल डिफेक्ट क्या होता है जी फ्रेंकल डिफेक्ट में एक केटायन अपने वास्तविक इस्थान को छोड़के कही और जाके अटक जाता है फस जाता है इसको हम कहते हैं बैटा फ्रेंकल डिफेक्ट तो अब देखते हैं फ्रेंकल डिफेक्ट के कारण इस ठोस में क्या असर पड़ेगा तो पहली बात यहां पर भी यह जो ठोस है यह एक आदर्स ठोस तो नहीं है यह एक आइडियल यह एक परफेक्ट सॉलिड नहीं है इसमें डिफेक्ट आ गया है एक आयन अपने स्थान से किसा गया है डिफेक्ट आ गया और जहां डिफेक्ट आया तो सुभाविक सी बात है इस ठाई तो घट जाएगा तो डिफेक्ट चाहे कैसा भी हो इस ठाई तो म ही बात कहूँगा कि यहाँ पर देखो बीच में गैब बन गया है बीच में खोकला पना गया है और जब किसी आयोनिक ठोस के अंदर बीच बीच में गैब बन जाए तो गैब बनने के कारण वो ठोस वैदुचालकता दर्शाने लगता है कैसे बताऊंगा पहले आगे बढ़त गायब हो गये थे आप देख सकते हो यहाँ पर आयन गायब हो गये तो घनत्म में कमी आ गया लेकिन यहाँ पर आयन गायब नहीं हुआ है बस वो खिसक के दूसरे जगे पर चला गया है तो अभी यहाँ पर कुल आयनों की संख्या उतनी ही है जितनी पहले थी यहाँ पर त तो घनतव में कोई changes नहीं आएगा, तो बेटा यहाँ पर जो density है, density वो उसमें कोई changes नहीं आएगा, no change, इस वाले में, frankal वाले में density में कोई फरक नहीं आएगा, तो अभी मैंने आपको बताया, short की defect, frankal defect क्या होता है, फिर मैंने बताया, किस तरह के ठोस में short की defect, frankal defect पहाता है, चलिए मैं आपको कुछ example भी दिखाता हूँ, तो बेटा, मैं आपको यहाँ पर कुछ example दिखाता हूँ, k, c, l, k, i, इस तरह के ठोस में short की defect पहा जाता है, ag, c, l, ag, i, इसमें frankal defect पहा जाता है, और एकलोता example है, ag, br का, बेटा, ag, br एकलोता ऐसा ठोस है, अब तक का पाया गया, जिसमें short की defect और frankal defect दोनों होता है, यह न multiple choice में कई बार कुछा गया है, कि ऐसा कोई compound बताओ, ऐसा कोई ठोस बताओ, जिसमें short की defect और frankal defect दोनों हो पाया जाता है, तो आप यह example जो है, वो याद करेंगे, चलिए, इसे screenshot ले लेजे, फिर आगे बढ़त वैसा ही है, जिसमाल जे किसी घर का एक दिवार है, तो किसी दिवार में खूब सारे इट रखी हुई है, बीच-बीच में से इट को निकाल दोगे, तो चार बीच-बीच में से इट को निकाल दोगे, तो घर का आकार बदल जाएगा, नहीं ना, घर का size तो उतना ही रहेग तो बेटा बीच बीच में आयन गायब होने से ठोस का आकारनी बदलता बूत नहीं रहता है चलिए तो अभी तक गौर्ज सुनेंगे अभी तक आपने ऐसे दोश देखे जो प्राकृतिक थे नेचुरल थे अभी तक आपने ऐसे दोश देखे जो प्राकृतिक थे जो नेचुरल थे मतलब इन ठोसों के अंदर ये दोश पहले से पाया जाता है लेकिन अगर किसी ठोस में तुरूटी ना हो दोश ना हो तो अब हम जान बूच के उसके अंदर दोश पैदा करेंगे ध्या सुनेगा मैंने कहा ये तो ऐसे ठोस थे जिनमें पहले से दोश थे पहले से डिफेक्ट थे लेकिन अब आपके सामने कुछ ऐसे ठोस आने वाले हैं जिनमें कोई तुरूटी नहीं होगी कोई दोश नहीं होगा हम जान बूच कर उसमें दोश पैदा करेंगे क्यों अ कैसे अशुधिया मिला के अब अशुधिया किसी पर्फेक्ट सॉलिड को इंपर्फेक्ट सॉलिड बनाने वाला है अब तीसरा डीफिक्ट आ रहा है वह अशुध्य दोस भीज visit से उसके अंदर दोश आ जाएगा और दोश आने से क्या होगा देखते हैं तो अब इस इक्जामपल को समझने के लिए पहले मैं अच्छा आपको पता पेटा अशुधी मिलाना इस घटना को या फिनोमीना को इस घटना को या फिनोमेना को हम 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 डोपिंग भी कहते हैं डोपिंग अशुद्धी मिलाना किसी परफेक्ट सॉलिड में अशुद्धी मिलाना इंप्यूरिटी मिलाना डोपिंग कहलाता है अब मुझे एक बाव बताईए इससे पहले कभी आप यह डोपिंग शब्द सुने हों ओ तो यहां सुनेंगे तो हमने इस टोशोमेट्रिक डिफेट देख लिया था आज चीजों को आगे बढ़ाते हैं यह बचा हुआ था नॉन चलिए तो पहले इसको समझ लते हैं बचा नॉन इस्टोशोमेट्रिक डिफेट यह चुड़ी था चमा चाहूंगा इसके मैं हाँ, तो अभी अभी कू ज nuances पहले जो沟 की defect था औरarancle defect था वो Stosometric defect के अंदर आता था और Stosometric मतलब क्या होता है याद ना? Stosometric मतलब होता है defect होने के बाद केटायन और एनायन की संख्या बराबर बनी रहेगी और बेटा non-stosometric का मतलब होता है डिफेक्ट होने के बाद केटायन और एनायन की संख्या बराबर नहीं पाई जाएगी जरो गौर सोनना, शौट की डिफेक्ट और फ्रेंकल डिफेक्ट जो होता है वो दोनों डिफेक्ट स्टोशोमेट्रिक के अंदर आता है लेकिन अब बात करते हैं नौन इस्टोशोमेट्रिक डिफेक्ट की इसमें आपके पास ऐसे ठोस आने वाले हैं जिनमें दोश तो होंगे डिफेक्ट होंगे लेकिन अब केटायन और एनायन की मातरा बराबर नहीं पाई जाएगी चाहिए लड़े आपको दिखाता हों कि ऐसे के अंदर ये दिफेक्ट कैसे प्यता होते हैं जड़ा गदर पहला इकजाम्पल देखो इसके अदर मैं आपको पहला एक्जाम्पल दिखा रहा है एकत्रम ध्यान से समझ देखा Hem थोड़ा ध्यान समझेंगे इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे यह देखो बैटा यह देखो मेरे पास एक ठोस आया ध्यान सुनना मेरे पास एक ठोस आया इसमें एक एनायन अपने जगे से गायब है एनायन गायब है पर केटायन गायब नहीं हुआ है यहां से एक केटायन एक एनायन अपने जगे से गायब है तो जब भी किसी ठोस के अंदर एनायन अपने वास्तवीक स्थान से गायब पाया जाएं, टो कह देना कि धातु अधिक के दोस के अंदर यह आता है, इसको जब भी किसी ठोस को आप देखते हो और ये पाते हो कि एक एनायन अपने इस्थान से गायब है तो बैटा एनायन गायब हुआ है, केटायन गायब नहीं हुआ है मैंने कहा एनायन गायब हुआ है, केटायन गायब नहीं हुआ है तो अब बताईए क्या यहाँ पर केटायन और एनायन की संख्या बराबर है सिर्फ एनायन गयाब हुआ है सिर्फ famine गायब वहन है के time गायब नहीं हुआ है तो यहाँ पर केटायन और एनायन की संखिया बराबर नहीं है जबभी किसी ठोसके अंदर एक एनायन जगा से गायब हो जाए केटायन गयब ना हो, सिर्फ एनायन गयब हो तो इस तरह के दोश को धादू अधिक के दोश कहा जाता है अब प्राब्लम क्या है? प्राब्लम यह है कि बेटा एनायन चला गया एनायन के चले जाने से अब केटायन और एनायन की संख्या बराबर नहीं है आप यहाँ पर count करके देख सकते हो, गिन के देख सकते हो, आप यहाँ देखिए, यहाँ केटायन और एनायन की जो संख्या है वो बराबर नहीं है, तो बैटा इसलिए यह non-istotiomatic defect है, इसलिए यह non-istotiomatic defect है, तो अब problem यह है कि एनायन चला गया, केटायन नहीं गया है, इसम और N.i.n की संखिया बराबर ना हो तो जादा फरक नहीं पड़ेगा पर बेटा पॉजिटिव चाइर और नेगेटिस चाइर तो एक्वाल रह नहीं पड़ेगाinde और भई एनायन देखो एनायन में माइनस चार्ज है एनायन में माइनस चार्ज है तो जब एनायन गया तो माइनस चार्ज के साथ गया तो उसके वजह से ए और बी की संख्या अब अनिक्वल तो हो ही गई है ना साथी साथ जब बाहर गया तो माइनस चार्ज के साथ गया तो बेटा अब सुना ध्यान से केटायन और एनायन की संख्या बराबर हो चाहे मत हो पर प्लस चार्ज और मैनस चार्ज हमेशा बराबर होना चाहिए वरना कोई भी ठोस इस्थाई नहीं रह सकता आज तक कोई ऐसा ठोस नहीं पाया गया है जिसमें प्लस चार्ज और मैनस से बाहर जाता है तो अपने माइनस चार्ज को छोड़ के जाता है जब यह एनायन यहां से बाहर जाता है तो अपने माइनस चार्ज को छोड़ के जाता है अब तुम मुझे बताओ माइनस चार्ज मतलब क्या होता है बेटा माइनस से मतलब क्या होता है इलेक्ट्रोन, भई कोई अपना माइनस चार्ज छोड़ सकता है क्या, क्या कोई अपना माइनस चार्ज छोड़ सकता है, हाजी छोड़ सकता है, क्योंकि माइनस चार्ज के मतलब क्या होता है बेटा, इलेक्ट्रोन, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन, मैंने कहा, एक्स्ट्रा इले तो ये chlorine चाहे तो अपने इस electron को कहीं पर भी छोड़ सकता है या बाहर निकाल सकता है तो याद रखना जो anion होते हैं उनमें जो minus charge होता है बेटा minus charge का मतलब होता है extra electron और कोई भी अपने extra electron को बाहर निकाल सकता है या छोड़ सकता है तो बस फिर क्या था यहाँ पर b था b मतल प्लस चार्ज और मैनस चार्ज की संख्या बराबर है। तो इस बात को याद रखना वैद्युत उदासिंता बनाई रखने के लिए याने कि system को electrically neutral रहने के लिए या स्थाई रहने के लिए ये बहुत जरूरी है कि plus charge और minus charge बराबर हो तो बेटा B चला गया कोई बात नहीं पर जब B बाहर जाता है तो अपने minus charge को छोड़ के जाता है ताकि इस ठोस का neutrality है वो बनी रहे जो उदा सिंता है वो बनी रहे तो बस फिर क्या है electron कैसे छोड़ देता है बेटा मैं फिर से repeat करता हूँ minus charge को मतलब होता है extra electron और extra electron को निकाला जा सकता है extra electron को निकाला जा सकता है तो अब यह B जब बाहर गया तो अपने लिए electron को निकाल गया अब आप साफ साफ देख सकते हो इस ठोस के अंदर plus charge और minus charge equal नहीं है लेकिन अब इन सब चक्करों में जर्गाशर सुनेंगे इन सब चक्करों में हुआ यह कि इस इस स्थान पर एक free electron छूड़ गया इस स्थान पर एक free electron इस स्थान पर एक मुक्त इलेक्ट्रों एक free electron छूड़ गया और इस free electron के कारण अब इस free electron के कारण ये ठोस अब ये ठोस color दर्शाएगा वैदित चालकता दर्शाएगा सिर्फ इस electron के कारण इस free electron के कारण अब ये ठोस वैदित चालकता दर्शाने लग जाएगा साथी साथ इसमें कलर आ जाएगा आपने क्लास 11 में ये पढ़ा है कि जब भी किसी परमाडू के अंदर free electron आ जाए या अयुगमित electron आ जाए unpair electron आ जाए तो ऐसे ठोस चुम्बकिय गुण शो करते हैं color शो करते हैं electrical conductors वैदु चालकता शो करते हैं आपको याद होगा कि जब किसी के पास free electron आ जाता है तो free electron के कारण ऐसे ठोस color शो करते हैं या इसके अलावा ये electrical conductors शो करते हैं यानि वैदु चालकता शो करते हैं इसके अलावा magnetic property यानि कि चुम्बकिय गुण शो करते हैं आपने class 11 में पढ़ा है अच्छा class 11 से मुझे याद आया कि class 11 के कई ऐसे concept हैं जो class 12 में बहुत ज़्यादा यूज होता है तो मुझे ऐसा लगता है कि कई ऐसे topic हैं कई chapters के अंदर जो आपको ना class 11 का पता होना चाहिए पर मैं आपको class 11 नहीं पढ़ाया हूँ तो बेटा आज हम इसी बार आप डिसकस कर रहे थे कि class 12 के जो बच्चे हैं उनको कुछ classes extra ले करके कुछ ऐसे topic जो class 11 के हैं और वो बहुत important है वो आपको बताया जाए क्योंकि देखिए अभी मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि free electron के आने से कोई भी ठोस color शो करता है magnetic property शो करता है electrical conducting शो करता है जबकि यह सब हम class 11 में पढ़े हैं पर मुझे नहीं पता कि हर किसी बच्चे ने यह सब पढ़ा है कि नहीं तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि अभी बस एक हपते के अंदर अंदर एक schedule आपको बता दूँगा मैं अपने तरफ से चाहता हूँ कि मैं बैक लॉग क्लास लगाऊंगा ताकि हमारा 12 और अच्छा हो सके है तो चलिए हाला कि हाला कि जहां जहां पर class 11 से संबंधित कुछ भी आएगा मैं आपको जरूर बताऊंगा तो वापस आते हैं अब तुम मुझे यह बताओ इस दोश में एक एनायन चला गया पर केटायन ही गया मतलब यह नॉन इस्टोशोमेट्रिक डिफेक्ट है पर उस ठोस को वैद्यूत उदासिंता बनाये रखने के लिए इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रखने के लिए सिस्टम ने क्या किया एनायन जब बाहर गया तो अपने इलेक्ट्रॉन को छोड़ के गया और जब इ आपको एक बात और बता दूँ वह इस्थान वह इस्थान जहां पर यह फ्री इलेक्ट्रॉन पाया जा रहा उसे एक नंबर में यह कोश्चन ना जाने कि इतने बार आ चुका है कि वह एफ सेंटर क्या होता है तो बैटा मैं आपको बता दूँ एफ सेंटर में एफ सेंटर में यह जो एफ होता है ना इस एफ का मतलब होता है बैटा फर बी और फर बी का मतलब होता है जर्मन भाशा में जर्मनी के भाशा में फर बी का मतलब होता है बैटा color फरवी का मतलब color होता है तो अगर exam में प्रश्ण आया F center क्या होता है तो तुम कहना धातु अधि के दोश में जब एक एनायन अपने इस्थान को छोड़ कर बाहर चला जाता है तो वहाँ अपने electron को छोड़ की जाता है और उस electron के कारण और उस electron के कारण इस ठोस में color आजाता है color color आपको बताऊ मैं आपको मैं example बताता हूँ इसका एक example आपको बताता हूँ कि किस type के solid में ऐसा color होता है तो बैटा LICL में जब ये दोश पाया जाता है तो LICL में गुलाबी color आजाता है इस दोश के कारण और मैं आपको example बता रहा हूँ कि जब इन दोनों ठोस के अंदर ये दोश पाया जाता है तो free electron के कारण इन में इस तरह का color आ जाता है तो बैटा इसको F center क्यों बोलते हैं F center मतब बताब फरभी फरभी मतब color जर्मन भाशा में से color बोलते हैं तो ये electron color के लिए color के लिए कारक बना हुआ है color के लिए responsible है इसी लिए हम इस जगे को बोल देते है F center चलिए इसे एक बार फटा-फटा screenshot ले लिए फिर आगे बढ़ते हैं बेटा ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो अभी आपने धातु अधिक के दोश देखा अब इसका नाम धातु अधिक के क्यू पढ़ा इसको धातु अधिक क्यू बढ़ते हैं इसको न इंग्लीश में बोलते हैं metal access इसको बोलते है metal access धातु अधिक के दोश अच्छा आप मुझे एक वापताओ इन दोनों में LICL में धातु कौन है, LICL में धातु कौन है, LI, LI धातु है, KCL में धातु कौन है, K, तो क्या समझें, कि जो पॉजेटिव साइन वाले होते हैं, जो पॉजेटिव साइन वाले होते हैं, वो धातुविक आयन होते हैं, वो मेटल आयन होते हैं, जो plus charge वाले होते हैं वो metal iron होते हैं तो इसका मतलब यह समझो कि plus charge मतलब metal iron तो अब तुम इस structure को देख के बताओ तुमको plus charge वाला iron यानि कि धातु iron और minus charge वाला iron कौन ज्यादा दिख रहा है plus charge वाला iron और minus charge वाले iron में इस वक्त आपको कौन ज्यादा दिख रहा है है जी यहां B रहेगा न B minus A plus हां, कौन ज्यादा दिख रहा है A plus, अरे B चला गया तो उसके तुल्ले में A ज्यादा हो जाएगा नekkles उसके तुलने में A ज्यादा हो जाएगा और A Ketion है, तो बेटा ज्यादा कोन है? जाधा कौन है, केटाइन इसलिए इसको न, मैटल एक्सेस बोलते हैं, यानकी धातू अधिक के दोश बोलते हैं, धातू मतलब प्लस चारज और अधिक के मतलब जादा हो जाना तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर माइनस चार्ज वाले आयन के तुल्ला में प्लस चार्ज वाला आयन जादा है इसलिए इसको धातू अधी के दोश बोल देते हैं चलो ठीक है अब आते हैं तीसरे केस में धातू की कमी से उत्पन होने वाले दोश धातू के कमी से उत्पन होने वाले दोश अब चलो इसके बारें बात करते हैं बेटा अब इसके वारे हम बात करते हैं, हाजी, तो अब यहाँ पर कौन बाहर निकला था याद है न, यहाँ कौन बाहर निकला था एनायन, यहाँ कौन बाहर निकला था एनायन, अब इसमें आते हैं, इस वारे केस में आते हैं, तो अब यहाँ सुनेंगे, मैंने आपके सामने एक फोस ले लिया बेटा यह देखो। इस बार क्या हुगा सूनों इस बार कि मेरे पास एक vehicle आया है जिस्में एक केटायन दाथन के अनियाल क्यी देखे हुए तो की कमिश्कma केटायन की कमिश्क्यम केटायन गायाम होगा यहां पर नायं यहां पर एनायन गयाब हुआ था और यहाँ पर यहाँ पर केटायन गयाब होने वाला है यहाँ पर केटायन गयाब होने वाला है तो अब फिर वही बात केटायन गयाब हुआ है एनायन गयाब नहीं हुआ है केटायन गयाब हुआ है एनायन गयाब नहीं हुआ है इसका मतलब A और B बराबर नहीं है इसलिए ये वाला दोष भी किस के अंदर आता है नॉन इस्टोशोमेट्रिक डिफेट के अंदर अरे भाई मैं पहले ही बता चुका हूँ नॉन इस्टोशोमेट्रिक मतलब A और B का बराबर ना होना तो इसमें भी A और B बराबर नहीं है इसमें भी A और B बराबर नहीं है पर A और B बराबर नहीं हो चल जाएगा पर प्राब्लम यह है कि प्लस चार्ज और मैनस चार्ज तो आपको सेम रखने ही पड़ेगा तो तुम मुझे बताओ कि A बहार चला गया जैसे यहां B बहार गया था तो तुमको क्या लगता है इस बार ये ठोस अपना वैद्दूत उदासिंता बनाये रखने के लिए क्या करने वाला है क्या करेगा ये इस बार इस ठोस का neutrality यानि कि neutral पन कैसे बनेगा रवी शंकर हाँ बेटा तुम्हारा सही जवाब है रवी शंकर ने सही जवाब दिया और कोई बताएगा जैसे यहाँ पर B बाहर गया था तो अपने electron को छोड के गया था तो तुम बताओ यहाँ पर जब A बाहर गया तो यह अपने syllabus को अपने system को कैसे neutral रखेगा हाँ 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 एक बच्चन लिखा है positive charge छोड देगा positive charge छोड देगा यहाँ सुनों बेटा कोई भी परमाडू अपने minus charge को छोड सकता है कोई भी परमाडू अपने minus charge को छोड सकता है लेकिन कोई अपने proton को यानि कि plus charge को नहीं छोड सकता क्योंकि बेटा proton कहा होता है nucleus के अंदर proton कहा होता है नाभिक के अंदर और कोई अपने नाभिक को नहीं छोड़ सकता क्योंकि एक परमाडू का अस्तित्व उसके नाभिक से ही होता है तो इसका मतलब यह हुआ कि यहाँ पर जब B बाहर गया तो उसके लिए इलेक्ट्रॉन को छोड़ना बहुत आसान था पर जब A बाहर जाएगा तो वो प्लस चार्ज को छोड़ के बाहर नहीं जाएगा क्योंकि कोई भी प्लस चार्ज को नहीं छोड़ सकता प्लस चार्ज प्रोटॉन का होता और प्रोटॉन नाभिक के अंदर होता है और नाभिक क से इलेक्ट्रॉन लेके बाहर चला जाएगा जब ये केटायन बाहर गया तो किसी दूसरे केटायन से इलेक्ट्रॉन लेके बाहर चला जाएगा और बेटा इस केटायन में पहले से एक प्लस चार्ज बना हुआ है अब इसमें से एक इलेक्ट्रोन और छीन लोगे तो इसमें 2 प्लस चार्ज आ जाएगा तो इसमें 2 प्लस चार्ज आ जाएगा तो अब तुम देखो अब तुम यहाँ पन गिन के देखो काउंट करके देखो A और B equal नहीं है पर count करके देख लो plus charge और minus charge equal है बेटा plus charge और minus charge equal है तो मैंने क्या बोला था A और B equal हो चाहा है मत हो पर plus charge और minus charge equal होना ही चीए तो जब kate-n बाहर जाता है तो वो किसी दूसरे kate-n से एक electron लेके बाहर चला जाता है जिससे system neutral बना रहता है पर एक question है कि किसी दूसरे kate-n से electron लेके कैसे बाहर चला गया क्या एक दूसरे kate-n से electron निकारा जा सकता है तो अब सुना ध्यास से बेटा ये बताओ तुम मुझे बताना कि अगर मैं यहाँ पर A B लिखता हूँ A plus B minus तो यह आप सबने पढ़ा होगा A आपने सबने पढ़ा होगा कि minus charge उस पे होता है जो electron को छीन सके है जी minus charge उस पे होता है जो electron छीन सके और plus charge उसमें होता है जो electron दे सके इस fenomena को क्या बोलते हैं जो electron छीनता है हम ऐसे परमाडू को इलेक्ट्रोन नेगेटिव बोलते हैं या रिड विद्यूत परमारू बोलते हैं तो जब भी कोई माइनस चार्ज वाला एटम दिखता है तो इसका मतलब है वो इलेक्ट्रोन छीनने वाला एटम है और अगर कोई अगर कोई प्लस चार्ज वाला है मतलब वो इलेक्ट्रोन द देने वाले तत्व बना हुआ है यहां पर जो ए है ए पहले से ही इलेक्ट्रॉन देना जानता है तो अगर ए इलेक्ट्रॉन देना जानता है तो एक इलेक्ट्रॉन और छिन लोग तो क्या भीगर जाएगा उसको अगर ए इलेक्ट्रॉन देना जानता है या इलेक्ट्रॉन द नहीं हो सकता ये ये सिल्वर नहीं हो सकता ये जो ए है ये पोटेशियम नहीं हो सकता ये लीथियम नहीं हो सकता ये सब इस इक्जामपल में फिट नहीं बैठते क्योंकि क्योंकि इन सबका वैलेंसी यानि की बंधुता एक होता है बेटा इन सबका वैलेंसी एक होता है मतलब यह लोग एक electron निकाल देंगे तो दूसरा electron है निकाल सकते लेकिन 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 copper में 1 प्लस चार्ज है यह चाहे तो एक electron और निकाल सकता है क्या बन जाएगा जी Cu2+, Pb, Pb में 2 प्लस चार्ज है यह चाहे तो और electron निकालके Pb 4 प्लस बन सकता है Sn, Sn में 2 प्लस चार्ज है यह चाहे तो और electron निकालके Sn 4 प्लस बन सकता है Iron, Fe, Fe में 2 प्लस चार्ज है यह चाहे तो एक electron और निकालके 3 प्लस चार्ज शो कर सकता है तो क्या समझे ये एक्जामपल सिर्फ उन धातुओं में संभव है जो एक से ज़्यादा वेलेंसी शो करने का छमता रखे या एक से ज़्यादा प्रॉन निकाने का छमता रखे बेटा किसी भी कीमत में ये सब आयन इस एक्जामपल में नहीं आ सकते तो याद रखना ये वारा जो दोश है ये दोश तभी संभव है जब आप ऐसे धातुओं का ठोस लेंगे जो एक से ज़्यादा वेलेंसी यानिकी संयोजक्ता दर्शाने का छमता रखे तो प्लीज इसका स्क्रीन शॉट ले लेजी फिर आगे बढ़ते हैं बेटा नहीं अभी कि पहले प्लस वन बनता है फिर प्लस टू बनता है यह प्लस टू बनता है और बस प्लस टू ही शो करता है प्लस थ्री नहीं कर सकता तो केल्सियम बेरियम ये लोग इस श्रेडी में नहीं आ सकते चलो आगे बढ़ते हैं तो अभी आप लोगों ने पहला दोश देख इस्टोशोमेट्रिक जिसमें केटायन और एनायन की संख्या बराबर पाई गई फिर दूसरा आपने देखा नॉन इस्टोशोमेट्रिक जिसमें केटायन और एनायन की संख्या बराबर नहीं है और अब चलिए उस दोश में पहुंचते हैं जहां कुछ दिर पहले ही तो अब सुनेंगे ध्यान से दोष तीन तरह का होता है इस्टोशोमेट्रिक और तीसरा है तीसरा है इंपिउरिटी डिफेक्ट इंपिउरिटी डिफेक्ट यानिके अशुद्धी दोष अब इसके बार में कुछ दर पहले मैं जब बोलना चालू कर चुका था चलो एक बार फिर से बोल देता हूं सुनना ध्यान से जब किसी ठोश में दोश नहीं होता जब किसी ठोश में दोश नहीं होता तो हम उसमें जान बुझकर दोश पैदा करते हैं हम जान बुझकर उसमें डिफेक्ट पैदा करते हैं क्या मिला के impurity क्या मिला के अशुद्धी मिला के तो जब किसी ठोश में अशुद्धी मिलाया जाए तो हम उसे impurity defect कहते हैं पर प्रस्थ नहीं यह उठता ही करते क्यूं है करते क्यूं है क्यूं मिलाते हैं keep it बताऊंगा सबसे पहले आप मुझे बताइए कि मैंने कहा अभी कूछ तहीर में बताया था कि अशुद्धी दोष्ट को डोपिंग् dissemita doping अर्ब पूंज़्य बताईए सब्रस्थ्छन कुछ दिर पहले में आपसे पूंछ रहा था डोपिंग जानते क्या होता है डोपिंग क्या होता इससे पहले आप यह शब्द सुने हो बताइए यस सशी कहा सुना है बैट आपने डोपिंग मतलब क्या आप लोगों यह शब्द सुना है देखिए अगर आप लोगोंने डोपिंग शब्द सुना है डोपिंग वर्ड सुन या तो आपके syllabus में physical education आपने select किया है या फिर आप खेल कुद बहुत पसंद करते हैं या तो आप खेलना कुदना या खेल के तरफ रुजहान आपका बहुत जादा है अक्सर ये doping सब खेल जगत में जादा यूज होता है चले मैं आपको बताता हूँ doping का मतलब क्या होता है simple भाषब है जब किसी खिलाडी के ऊपर doping दोश लगता है तो उसे suspend कर दिया जाता है यह illegal है यह illegal मैं आपको समझाता हूँ साधारन भाषा में इसको बोलते है drug लेना या अशुद्धी मिलाना अगर आप खेल कुद पर रूची रखते होंगे तो मैं आपको बता दूँ कि कई बार कुछ खिलाडी ऐसे हैं जिनको अपने खेल से कुछ समय के लिए investigate कर दिया गया था इस athlete ने कोई अलग से कोई chemical अलग से कोई chemical तो नहीं लिया है अपना stamina बढ़ाने के लिए अपना performance बढ़ाने के लिए और अगर उसने ऐसा किया है तो उसे अवैद माना जाता है पहले यह allowed था पहले आज से मतलब समझ लिए 30 साल 20 साल पहले यह allowed था पर आज कल इस पर ban लग मैचेस के लिए बिठा दिया गया था अगर आप tennis देखते हैं तो एक खिलाडी है बहुँ सुंदर सी मारिया सारा पोवा उसको भी doping केस के लिए कुछ मैचेस से बिठा दिया गया था और अभी दो या तीन साल पहले की बात है अगर आप cricket देखते हैं तो एक खिलाडी है प्रित्विशो जानते होंगे आप जो इंडिया के लिए खेलते हैं प्रित्विशो उनको भी doping केस के लिए एक टेस्ट में से बाहर निकाल दिया गया था जबकि प्रित्विशो ने कोई ड्रग नहीं लिया था उन्होंने सिर्फ खासी का सिरप पिया था उन्होंने रहा हुआ chemical doping के category में आता है तो उसने सिर्फ खांसी का सिरफ पिया था पर जब doping test हुआ तो उसके body में ऐसा chemical पाया गया जो इस category में आता है इसलिए उनको कुछ match के लिए बिठा दिया गया और एक खिराडी के लिए doping test पर पकड़ा जाना एक बहुत शर्मनाक इस्तिती होती है हाला कि आज इस पर बैन लग गया है तो बैटा simple भाशा में simple भाशा में doping का मतलब होता है एक साप सुथरे body में बाहर से कोई अशुद्धी मिलाना ताकि उस body का performance बढ़ जाए application बढ़ जाए वह ज्यादा काम का हो जाए तो बैटा अगर कोई ठोस मेरे लिए काम का नहीं है तो उसमें मैं दोश पैदा करूंगा अशुद्धी मिलाके तो अब देखते यह कैसे होता है और आखिर इसकी आवशक्ता क्यों पड़ी अगर मेरे पास ऐसे बहुत सारे ठोस थे जिन में प है नोगे तो डोपां चली आएगा पहले देखते हैं ग्रोपींग कैसे करते हैं तो डोपींग करने के लिए एक आदर्श एक्जाम्पल में आपके सामने लेता हूं एक्जाम्पल सिलिकॉन का एक मिनट जहां समझेंगे प्लीज हाई यही कदर रखते हैं चलिकॉन का यह मैंने यहाँ पर सिलिकॉन ले लिया सिलिकॉन सिलिकॉन आवर्त सारडी में यानि कि पेरियोडिक टेबल में किस सम्मूह में आता है बैटा सिलिकॉन किस ग्रूप में आता है पेरियोडिक टेबल में ये किस ग्रूप में आता है है जी 14th ग्रूप में सिलिकॉन 14 गुरूप में 14 गुरूप में आता है इसलिए सिलिकॉन के बाहरी कक्ष में 4 इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं बेटा सिलिकॉन आवर्तसार्णी में 14 गुरूप में होता है 14 गुरूप में होता है इसलिए ये इसके बाहरी कक्ष में 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं यह देखो आप देख सकते हैं इसके वैलेंस शेल में याने की आउटर मोस्ट शेल में याने की बाहरी कक्ष में चार इलेक्ट्रॉन पाय जाते हैं इसी कारण, इसी कारण सिलिकॉन जो होता है, वो चारो तरफ से 4 बंद बनाता है, इसलिए सिलिकॉन जो होता है, वो चारो तरफ से 4 बंद बनाने की छमता रखता है, सिलिकॉन को हम लोग बेटा टेट्रा वैलेंड बोलते हैं, सिलिकॉन को हम लोग टेट्रा वैलेंड बोलते गौर सुनेंगे मैंने सिलिकॉन का एक ठोस ले लिया और अब आप देख सकते हैं यह जो सिलिकॉन मैंने बनाया है यह एकदम परफेक्ट दिख रहा है मैंने यहां पर सिलिकॉन लिया है और इदम परफेक्ट है लेकिन अब मैं क्या करने वाला हूं सिलिकॉन के इस परफेक् के अंदर 15 ग्रूप का कोई तत्व मिलाने जा रहा हूं तो बैटा मैंने जातों क्या किया मैंने ना अच्छा 15 ग्रूप में पंदर्वे ग्रूप में कौन कौन से तत्व होते हैं नेक्रोजन, फॉस्फोरस, आरसेनिक, एंटीमनी, बिस्मत तो माल लो कि मैं सिलिकॉन के अंदर आरसेणिक का डोपिंग करने वाला हूं यानि कि आरसेनिक मिलाने वाला हूं देखना क्या होता है जैसे मैं अर्सेनिक को अंदर भेजूंगा तो यह देखो बेटा अर्सेनिक यहाँ पर आ गया अब प्राब्लम ये है कि अर्सेनिक पंदरवे समूं का है फिप्टिन गुरूप का है जिसके कारण अर्सेनिक के बाहरी कक्ष में 5 इलेक्ट्रोन होते हैं आरसेनिक के बाहरी कक्ष में पांच इलेक्ट्रोन होते हैं ये देखो और बेटा पांच इलेक्ट्रोन अगर होंगे तो उसमें से चार इलेक्ट्रोन बंद बना लेंगे चार इलेक्ट्रोनों ने बंद बना लिया और एक इलेक्ट्रोन फ्री हो गया एक मुक्त इलेक्ट्रो बना कि मुक्त इलेक्ट्रॉन पैदा हो गए फ्री इलेक्ट्रॉन पैदा हो गए और बेटा जब फ्री इलेक्ट्रॉन पैदा हो जाए किसी के अंदर तो फिर ऐसे ठोस वैद्धुत चालकता दर्शाते यानि कि यह क्या बन जाते हैं यह कंड़क्टर बन जाते हैं यह चालक चालक वियदुदृ चालक बंजाते हैं तो सुरू जरा सिलीकॉण जब प्योड था शुद्र था तो कोई काम का नहीं था पर जब मैंने उसमें ऐसेनीक लाया तो एसेनीक मिलाते ही फ्री एलेक्टरॉन आ गया और फ्री एलेक्ट्रोन के कारण अब सिलिकॉन इलेक्टρίसीटी कंड़क्ट करेगा ठीक अब इसमें आते हैं वापस इस बार मैं क्या कर रहा हूँ इस बार 나 मैं 24 गुरुप में याने का सिलिकॉन वाले समू में 13 गुरुप का कोई तत्व मिलाने वारा हो यहाँ पर मैंने पंदरवे ग्रूप का तत्व मिलाया यहाँ पर आप मैं तेरवे ग्रूप का कोई तत्व मिलाऊंगा तेरवे ग्रूप में कौन कोई से इलिमिंट होते हैं बरॉन, एलमुनियम, गैलियम, इंडियम, ठैलियम तो माल लिजे मैंने गैलियम ले लिया ये देखो मैंने हाँ पर गैलियम ले लिया और अब समस्या ये है कि गैलियम तेरवे सा मुखा है इसका मतलब गैलियम के बाहरी कक्ष में केवल तीन इलेक्ट्रॉन होंगे केमल तीन इलेक्ट्रोन होंगे तो अब मैंने गेलियम को अंदर भेज दिया किस के अंदर सिलिकॉन के अंदर ये देखिए गेलियम अंदर आ चुका है पर अब समस्या ये है कि गेलियम के पास केमल तीन इलेक्ट्रोन है गेलियम के पास केमल जगा बन जाएगा यहां पर खाली जगा बन जाएगा तो इस खाली जगे को हम बहुते बेटा होल होल या आप चाहें तो इसे वाइड भी कह सकते हैं तो अब क्या हुआ जैसी मैंने सिलिकॉन के अंदर गैलियम को भेजा तो जैसी गैलियम अंदर गया तो क्योंकि उसके पास केमल तीन इलेक्टरॉन होते हैं यहाँ बीच में एक गैप बन गया और अब इस गैप के बन जाने के कारण सिलिकॉन फिर से इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करेगा याने कि अब फि दोबी यह तब से बैं ऑन दो आपता है जब से मैंने शुरू किया है ईक जीज बता रहाएं कि जब भी गैप बनता है तो वैद्दुट्ट चालगता आ जाता है अभी तक मैंने आपको यह नहीं बता है कि gap बनने के कारण कोई वैदू चाला कैसे बन जाता है इतना तो मैं समझ सकता हूं कि अगर मुक्त electron आ गया free electron तो बैटाब सबको पता है न कि जब किसी वस्तु के अंदर free electron याने कि मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है तो उन इलेक्ट्रॉनों के गती के कारण, मुव्मेंट के कारण वो ठोस electricity कंड़क्ट करता है ये बाद सबको पता है कि जब किसी ठोस में मुक्त इलेक्ट्रॉन आ जाता है तो मैं समझ सकता हूँ कि हाँ भई वो वेद्दू चालकता दर्शाएगा पर अब प्रस्ण ये उड़ता है कि hole बन जाने से या gap बन जाने से कोई कैसे चालक बन जाता है कोई कैसे conductor बन जाता है मैं बताता हूँ पहले काम कीजिए इसके screen shot लीजिए बेटा तो प्रश्ण ये था कि होल के बन जाने के कारण आखिर कोई ठोस कैसे व्यद्दू चालक बन जाता है असल में क्लास लेते लेते मैं समय को देख नहीं पाया बिटा आज तो समय काफी आगे बढ़ गया है तो आज के लिए मैं क्लास को यहीं पर रुकूंगा अब एक क्लास और लग जाएगा इस चैप्टर को खतम करने के लिए अब एक क्लास और लगेगा और अभी भी यह सस्पेंस बना हुआ है कि हमने अशुद्धी मिलाया क्यों हमने अशुद्धी मिलाया क्यों और हमारे पास पहले से गोर सुना तो जान बुच कर चालक बनाने की आवश्चता क्यों पड़ी आखिर क्यों हमें कंडक्टर बनाना पड़ा आज क्लास थोड़ा आगे बढ़ गया तो चलिए काम करते हैं इस बात को यही पर थोड़ा सा हमारे सोच को सस्पेंस के फॉर्म में यही पर रोकते हैं और अगले क् होते हैं आप सब कुछ जान जाएंगे कि आखिर अशुद्धी क्यों मिलाई गई और किसी भी ठोस में अशुद्धी मिलाने से हमें फायदा क्या मिलता है तो चलिए फिर क्लास शुरू करते हैं बेटा क्लास चारू करने से पहले हमेशा की तरह याद दिला दूँ अभी क् चैप्टर के हम आखरी हिस्से में पहुच चुके हैं इस चैप्टर में हमने बहुत सारी चीजे पढ़ी जैसे कि ठोसों का वर्गी करन देखा आयोनिक ठोस के बारे हम पढ़ा आयोनिक ठोस के अंदर जो आयंस होते हैं उनकी जो वेवस्था होते हैं उसके बारे हम पढ़ और अभी कुछ क्लासेस से हम तुरूटियों के बारे में पढ़ रहे थे आपको याद होगा कि जो ठोस होते हैं उनमें जो तुरूटियां पाई जाती हैं उनहीं के कारण हम ये समझ पाएं कि जो ठोस होते हैं आयोनिक ठोस ये ठोस अवस्था में भी वैदूच्चा रखता कलर और चुमबा की गुण दर्शाते हैं तो हमने शुरू में ऐसा सुना था कि जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं ये मेगनेटिक प्रॉपर्टी, कलर प्रॉपर्टी, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी शो नहीं करते जब वो सॉलिड इस्टेट में होते हैं पर हमने क्या जिनके अंदर अशुधियां पाई जाती हैं, जिनके अंदर डिफेक्ट पाई जाते हैं, उनमें इस तरह के प्रॉपर्टी आ जाते हैं और आपको याद होगा ये तो डिफेक्ट थे, ये बेटा तीन तरह के थे, एक इस्टोश्योमेट्रिक डिफेक्ट, दूसरा नॉन दिफेक्ट और तीसरा तीसरा जो था वो है इंपिरूटी डिफेक्ट तो हम लोगों ने हम लोगों ने पिछले क्लास में इंपिरूटी डिफेक्ट यही पर चीजों को छोड़ा था तो चलिए यही से कहानी आगे बढ़ाता हूं बैटा तो पिछले क्लास में हम लोगों ने ये जो अशुद्धी दोश है impurity defect इसके बारे में बात किया था हम इस बारे में बात कर रहे थे कि जो ठोस होते हैं उनमें दोश पहले से पाय जाते हैं जो ionic ठोस होते हैं या ठोस होते हैं उनमें दोश पहले से होता है लेकिन जब किसी ठोस में दोश ना हो तो हम जान बुच कर उसमें अशुद्धी मिलाके इंप्यूरिटी मिलाके उसमें दोश पैदा करते हैं ताकि हम उसके पर्फॉर्मेंस को बढ़ा सके उसके एपलिकेशन को बढ़ा सके उसे जादा काम के लायक बना सके तो पिछले क्लास में हम इस बारें बात कर रहे थे कि अगर कोई ठोस शुद्ध है उसमें किसी प्रकार की तुरूटी नहीं है दोश नहीं है तो आकिर हमें क्यूं ऐसी आवशकता पड़ी की भई हम उसमें जान बुच कर अशुद्धी मिलाते हैं और उसमें दोश पैदा कर करते हैं तो आकरी क्लास में हम यही पर आ करके रुख गये थे हमने अशुद्धी मिलाना हमने अशुद्धी मिलाना सीख लिया था पर अभी भी हमको यह समझ में नहीं आया है कि आखिर हमें क्यों अशुद्धी मिलाना पड़ा किसी भी परफेक्ट सॉलिड में आखिर हमे क्यों इम्पिरूटी मिलाना पड़ता है आज इसके बारे में भी बात करेंगे तो चलिए आपके सामने वापस आता हूँ मैं तो आपको याद होगा पिछले क्लास में हम लोगों ने अशुद्धी दोश पड़ना शुरू किया था इसे और क्या बोलते हैं बैटा इंप्यूरिटी डिफेक्ट इंप्यूरिटी डिफेक्ट याने की हम अशुद्धी मिलाएंगे तो तो वापस होते हैं अशुद्धी दोश्ट पिछले क्लास में पिछले क्लास में हमने यह देखा था कि किसी ठोस क के अंदर अशुद्धी कैसे मिलाई जाती चलो एक बार में आपको याद दिला देता हूँ तो यह देखो बेटा आपको पिछले क्लास में सिखाया गया था कि सिलिकॉन जो होता है सौरी। सिलिकॉन जो होता है वो आवर्त सांडी में यानि की पेरियोडिक टेबल में 14 ग्रूप का होता है 14 गुरूप का सिलिकॉन periodic table में 14 गुरूप में पाया जाता है इसलिए सिलिकॉन के 4 तरफ उसके जो बाहरी कक्ष है उसमें 4 इलेक्टरोन होते हैं इसलिए सिलिकॉन 4 तरफ से इसलिए सिलिकॉन 4 तरफ से 4 बंद बनाके एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं देखें ये बेटा ये परफेक्ट सिलिकॉन का इस्ट्रक्चर है ये जो मैंने बनाया है ना इस सिलिकॉन में किसी प्रकार का दोश नहीं है अब हम जान बुचके सिलिकॉन के अंदर अशुद्धी मिलाएंगे तो सबसे पहले आपको याद होगा हमने सिल को याद होगा अरसेनिक हमने सिलिकॉन के अंदर अरसेनिक मिलाया था और आपको ये भी याद होगा अरसेनिक क्योंकि पंदरवे ग्रूप का है तो इसके बाहरी कक्ष में पांच इलेक्ट्रॉन होंगे ये देखो पांच इलेक्ट्रॉन है तो बेटा अगर आप अरसेनिक को अगर आप और सैनिक को सिलिकॉन के अंदर भेज दोगे देखिए सिलिकॉन अंदर आ चुका है सिलिकॉन जो है वो अंदर आ चुका है पर क्योंकि सिलिकॉन के पास क्योंकि सिलिकॉन के पास बाहरी कक्ष में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं तो पांच में से पांच इलेक् है तो चाहूंगा एक हाजी तो हम बात कर रहा थे कि आप अर्सेनिक को जैसे अंदर भेजते हैं तो क्योंकि आर्सेनिक के बाहरी कक्ष में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं तो पाँच इलेक्ट्रॉन में से चार इलेक्ट्रॉन बंद बनाने में अपना योगदान दे देते हैं लेकिन इन सब चक्करों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक फ्री इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर एक free electron है याने कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक electron आपको साप-साप अयुगमित तोर पर दिखाई दे रहा है तो होता क्या है silicon के अंदर अगर आप arsenic को डोप करेंगे डोप करेंगे याने कि अशुद्धी के तोर पर मिलाएंगे तो जैसे arsenic अंदर जाता है तो ऐसा सर्रशना तयार करता है जिसमें एक electron आपको free दिखाई देता है जबकी वही पर आपको याद होगा एक case और था जिसमें हम 13 समू का तत्व silicon के अंदर मिलाते हैं और 13 समू के तत्व के रूप में हमने किसको मिलाया था आपको याद होगा हमने मिलाया था गैलियम हमने मिलाया था गैलियम को और जो गैलियम होता है गैलियम के बाहरी कक्ष में कितने electron होते हैं तो आपको याद होगा कि जब हम लोगों ने गैलियम को अंदर भेजा सिलिकॉन के अंदर जब गैलियम अंदर गया तो परशानी ये हुई परशानी ये हुई कि गैलियम के बाहरी कक्ष में मातर तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं जिसके कारण गैलियम सिर्फ तीन सिलिकॉन के साथ बंद बना पाएगा ये देखिए सिब तीन सिलिकॉन के साथ उसने बंद बनाया पर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नहीं है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नहीं है मतब यहाँ बंद नहीं बन पाया और बंद नहीं बन पाया तो बेटा यहाँ पर एक गैब बन गया यहाँ पर एक खोकला पन आ गया खाल इस खाली पन को हम नों क्या वोलते हैं होल तो अब देखो हुआ क्या यहां पर यह सीलिकॉन का बिलकुल शुद्ध अवस्था है यह सीलिकॉन का एकड़म परफ्रेक्ट सॉलीड है पर यहां पर मैंने सिलिकॉन के अंदर अर्षैनिक डाल दिया अशुद्धि के रूप में और यहाँ पर मैंने सिलिकॉन के अंदर गेलियम डाल दिया अशुद्धी की रूप में, और जब मैंने अरसेनिक डाला, तो नतीजा यह हुआ कि मुझे फ्री इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं, और जब मैंने गेलियम डाला, तो मुझे होल याने कि खाली पन, खोखला पुण दिखाई दे रहा है, और बेटा, जब भी आप सिलिकॉन में अशुद्धी मिलाते हैं, जैसे ही आप सिलिकॉन में अशुद्धी मिलाते हैं, तो सिलिकॉन के अंदर एक बहुत ही चमतकारी गुड आ जाता है, व्यद्यूद्ध चालकता, फिर से रिपीट करता तो भई हमारे पास तो वैद्दू चालक बहुत सारे होते हैं पर सिलिकॉन को चालक बना के मैंने क्या नया किया और मुझे आवशक्ता क्यों थी और मैं क्यूं सिलिकॉन दोवारा दर्शाय गये चालक ता को चमककारी गुर कह रहा हूं बताता हूँ आपको तो फिरहाल पहले तो ये समझ लो कि जब आप अशुद्धी मिलाते हो तो अशुद्धी मिलाते ही दो बाते होंगी पहला या तो फ्री इलेक्ट्रोन उत्पन होगा या तो या तो वहाँ पर गैप यानि की होल उत्पन होगा और इन दोनों ही आवस्था में अब सिलिकॉन व पर जैसे मेरे सिलिकॉन में शुद्धी मिलाया तो अब सिलिकॉन अब सिलिकॉन इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करने लगा तो अब सिलिकॉन मेरे लिए मैंने इसमें शुद्धी मिलाया है तो अब देखिए अब फ्री एलेक्ट्रॉन और होल के आ जाने से अब सिलिकॉन वैद्दू चालकता दर्शाएगा और आपको पता है कि जब भी कोई चीज वैद्दू चालकता दर्शाता है तो उसे हम चालक कहते हैं या सिंपल भाषण क्यों किया मैंने ऐसा सिलिकॉन सिलिकॉन कितना पर्फेक्ट था सिलिकॉन कितना पर्फेक्ट था हाँ बेटा क्लास 11 की क्लास सो मुआर से शुरू होने वाली है क्लास 11 की जो क्लास है न वो तीन तारिक से शुरू होने वाली है ठीक है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा हाँ वापस आते हैं अब ये बात आ रहे थी कि सिलिकॉन कितना प्यारा कितना सुन्दर दिख रहा है यहाँ पर एदम परफेक्ट है उसमें कोई प्रकार की परिशानी नहीं थी आपने सिलिकॉन के अंदर अशुधी मिला दिया और आप उसे मजबूर कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करने के लिए तो प्रश्ण था क्यूं आखिर आपने क्यूं सिलिकॉन का परफेक्ट इस्ट्रक्चर भी गाड़ा वह यसी क्या आवशक्ता आन पड़ी थी कि आप सिलिकॉन को जवरदस्ती कंड़क्टर बना रहे हो चालक बना रहे हो तो चल चालक अविलेबल हैं हमारे पास कई नेचुरल कंड़क्टर अविलेबल हैं जैसे की कॉपर सिल्वर गोल्ड एलमुनियम आइरन ये सब ऐसे धातू है जो जन्मजात जो जन्मजात वैदुचालक है भई जितने भी धातू होते हैं वो जन्मजात जो है वैदुचालक होते है तो जब हमारे पास पहले से कुदरती चालक उपलब्द थे तो फिर आखिर क्यूं यहाँ पर जान बुझ के चालक बनाना पड़ा क्यूं हम सिलिकॉन के इस परफेक्ट स्ट्रक्चर को बिगाड रहे हैं क्यूं उसे मजबूर कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करने के लिए तो चले उसका असर बताता हूं बेटा असल में होता क्या है कि जितने भी कुदरती चालक हैं जितने भी नेचुरल कंड़क्टर हैं जितने भी नेचुरल कंड़क्टर हैं वे मेरी बात नहीं करेंगे हम आपकी बात नहीं मानेंगे मैंने कहा कि जो नेचुरल कंड़क्टर होते हैं वो मेरी बात नहीं मानते 舔 मेरे बात दीन मानते हैं मतलब किस तरकी बात को निनने अफील यह बताओ जैसे माल लो आप एक आप जैसे एक हाइटेंशन अफिक है जैसे यह दिखो यूर्श एक गर के बाहर लगा हुआ हाईटेंशन वायर है नियुट एक सारो अब प्टे अब मैं क्या सोच रहा हूं मेरे पास एक बड़ा सा लोहे का रोड है सुना मेरी बात मेरे पास एक बड़ा सा लोहे का रॉड है और अब मैं इस लोहे के रॉड को इस high tension वायर में touch करूँगा अब इस लोहे के रॉड को मैं इस high tension वायर में touch करूँगा और लोहे से लोहे से मैं विंती कर रहा हूँ कि भाई आज ना तू थोड़ा सा कम electricity conduct करना या मत करना मैं अब मरना निचाथा हाला कि ऐसा कर रहा हूं मैं तो मैं लोहे से कह रहा हूँ मैं लोहे से याने की iron से कह रहा हूँ कि भाई आज तू ज़्यादा electricity conduct मत करना या कम करना या करना ही मत लेकिन क्या ये लोहे मेरी बात मनेगा नई तो इसका मतब क्या समझे लोहा कॉपर सिल्वर गोल्ड जो प्राकृतिक धातू होते हैं बेटा उनको जितना इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करना है यह वे उतना करेंगे ही करेंगे वह आपकी बात नहीं मानेंगे आप कहोगे कॉपर को मालिज आप पस कॉपर का वायर है त तो थोड़ा कम इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करना कल थोड़ा ज्यादा करना तो आपकी बात नहीं मानेगा तो अब प्राब्लम क्या था कि जो प्राकृतिक कंड़क्टर होते हैं जो प्राकृतिक कंड़क्टर होते हैं वो आपकी बात नहीं मानते वो उनको जितना चाल आवशक्ता क्यों पढ़ रही है किसी धातु से ये विंती करने के लिए कि भाई तुम मत करो इलेक्टरिक ये कम करो तो अब मैं आवशक्ता की बारे में बताता हूं आपको ध्यास सुनना बेटा ध्यास सुनेंगे अच्छा उससे पहले आप मुझे एक बाब बताओ कि जो प कर रहा है उनको एक तरप रखो इनको मैंने बनाया है मैंने अशुधी मिला के बनाया है अगर मैं कहूंगा अगर मैं इसे कहूंगा कि तुम थोड़ा कम electricity conduct करो तो यह कम करेंगे अगर मैं इसे कहूंगा थोड़ा जादा electricity conduct करो तो जादा करेंगे कैसे सिंपल सी बात है बेटा कि तुमने कहा free electron के कारण और hole के कारण यह electricity conduct करते हैं तो अगर मैं चाहता हूँ कि ये थोड़ा जादा इलेक्टरिसिटी कंड़क्ट करें तो बैटा अशुधी जादा मिला दूँगा जादा मिलाओंगा तो जादा free electron बनेंगे तो ये जादा electricity कंड़क्ट करेंगे और अगर मैं चाहता हूँ कि ये कम electricity कंड़क्ट करें तो उसके लिए मुझे अशुधी कम मिलाना होगा और कम मिलाओंगा तो कम free electron बनेंगे कम hole बनेंगे तो ये कम electricity कंड़क्ट करेंगे तो क्योंकि इनको मैंने पैदा किया है तो मेरे द्वारा मिलाओंगे अशुधी के मात्रफ़ पर ये निर्भर करेंगा कि ये कितना electricity कंड़क्ट करेंगे और दूसरे या तो आपने बनाए है तो जब हम किसी पदार्थ को conductor बना देते हैं तो वो कहलाता है बेटा Semi-Conductor इसी आप साथ अर्ध चालक कहते हैं Semi-Conductor याद रखेंगे प्राकृतिक conductor एक तरफ रखो पर वे कंड़क्टर जिसको हम बनाते हैं इन्हें सेमी कंड़क्टर कहते हैं और वो सेमी कंड़क्टर जो फ्री इलेक्ट्रोनों के कारण वैद्दू चालकता दर्शाता है इसे बेटा इसे हम N टाइप N टाइप सेमी कंड़क्टर कहते हैं और वो सेमी कंड़क्टर जो होल के और शायद आप इसे physics में भी पढ़ेंगे और physics में और deeply पढ़ोगे, physics में physical concept आपके सामें आएंगे, मैं यहापर उसको chemical जो theory है वो बता रहा हूँ, हाँ जी, तो मैंने कहा कि चालकता दो प्रकार के होते हैं, एक जो या तो प्राकृतिक है और दूसरा जिसको आपने बनाया है, तो आप जिनको बनाते हैं, उन्हें semi conductor कहते हैं, और क्योंकि इनको आपने बनाया है, तो आप इनको अपने हिसाब से बनाएंगे, कि आप कम electricity conduct करो, या जादा करो, यहाँ पर आपकी मर्जी चलेगी, पर अब अंत में उसी प्रस्ट में आते हैं, कि मुझे अपने इनको बनाता हूँ, मेरे पास already जो natural conductor है, वो उपलब्ध है, उसके बावजूद इनको क्यों बनाना पड़ा, अब चले अंत में उस बारे में आते हैं, तो बेटा, यहाँ सुनना, कभी आप किसी electronic system को, कभी आप किसी electronic system को खोल देना पूरा, ओपन कर देना, तो यहाँ सु बनाना नहीं आता, बस मैं बता रहा हूँ, कि मैंने एक computer को खोल दिया, तो आप लोग भी ध्यान दियो होंगे, कि जब computer को खोल दोगे न, तो अंदर में आपको बहुत जटिल, बहुत complicated circuit, बहुत complicated, बहुत complicated electronic equipment मिलेंगे, motherboard, RAM, processor, ऐसे ना जैने, छोटे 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 बहुत सारे कुछ electronic system लगे हुए है, motherboard, processor, RAM, hard disk, ऐसा कुछ कुछ लगा हुआ है, बहुत जटिल दिखता है, मैं बड़ा simple से बना रहा हूँ, अब सुने यहाँ पर, अब बेटा, अगर मैं, गौर सुनेंगे, अगर मैं इस computer को चालू करता हूँ, यह देखिए, यहाँ पर, यह circuit है, बहर एक output निकला हुआ है, तो और अच्छा, घर में हम कितना volt यूज करते हैं, बेटा, है जी, घर में हम कितना volt यूज करते हैं, voltage, सर, इससे ज्यादा electric conduct करने के लिए भी बना सकते हैं, नहीं, नहीं बना सकते हैं, क्यों, बताओंगा, बताओंगे बेटा, ठीक है, अधित्य, तुम्हें जब प्रशन पूछा है, मैं बताता हूँ, यह प्रशन बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, चलो, ठीक है, तो मैंन अब मैं यहाँ पर अगर वोल्टेज की बात करूँ, तो हमारा घर में 220 वोल्ट यूज होता है, 220 वोल्ट यूज होता है, अब ध्यान से सुनना, अब बेटा, जो छोटे-छोटे-छोटे-छोटे जो equipment से लागे हुए हैं, अगर मैं सब को, अगर मैं सब को copper wire से जोड़ द तो हर एक equipment तक 220 वोल्ट पहुचेगा, हर एक equipment तक 220 वोल्ट पहुचेगा, पर यह बताओ, इस छोटे से, इस छोटे से equipment को 220 वोल्ट चाहिए, नहीं, इस छोटे से equipment को 220 वोल्ट चाहिए, नहीं, यह कह रहा है, यह कह रहा है कि मुझे मात्र 10 वोल्ट चाहिए, यह कह रहा है मेरा काम 8 वोल्ट में हो जाएगा ये कहरा है मेरा काम 50 वोल्ट में हो जाएगा पर तुम तो 220 वोल्ट दे रहे हो न तो अगर आप इन सभी equipment को copper wire से जोड़ दोगे तो ये उड़ जाएगा क्योंकि सब को 220 वोल्ट मिल रहा है तो अब मेरी परिशानी बढ़ गई कि मैं चाहता हूँ कि इनको थोड़ा थोड़ा वोल्ट मिले इनको थोड़ा थोड़ा वोल्ट मिले पर copper मैंने तो copper wire लगा दिया है और copper wire मेरी बात नहीं मानता मैं अगर copper wire से कहूँँगा कि तो 200 V अंदर रा रहा है पर इसको ना सिफ 10 V देना तो copper मेरी बात नहीं माने गा तो अब मैंने क्या किया मैंने अभी अभी क्या बनाया है semiconductor अभी धी कूज देर पहले मैंने क्या बनाया है बेटा सेमी कंड़क्टर तो अब मैं उनका उपयोग करूंगा अब मैं उनका उपयोग करूंगा कैसे तो जानते हो क्या करूंगा मैं तो मैंने क्या किया मैंने यहां पर यहां पर बीच में बीच में मैंने एक सेमी कंड़क्टर लगा दिया मैंने एक सेमी कंड़क्टर ल लगाया है जो अंदर 220 वोल्ट तो आएगा पर बाहर निकलेगा मात्र 10 वोल्ट तो बेटा सेमी कंड़क्टर को मैंने बनाया है तो मैं चाहूं तो उससे 10 वोल्ट भी कंड़क्ट करवा सकता हूं मैं चाहूं तो 50 वोल्ट भी कंड़क्ट करवा सकता हूं तो मैंने यहाँ प जो अपने से बाहर 8 वोल्ट बस रिलीस करेगा तो पैटा यहाँ पर मैंने ऐसा सेमी कंड़डर लगाया है जो शिर्प 28 वोल्ट अपने अंदर से जाने देगा तो अब हुआ जिसेices कंड़क्टर बनाऊगा कुब मैं चाहता हूं तो अगर आज मैं सेमी कंड़क्टर नहीं बनाया होता तो मेरा काम नहीं चलता भाई दुनिया का हर इलेक्ट्रिक आइटम या इलेक्ट्राणिक आइटम दो सबबीस वोल्ट में ठोडी चलता है हर किसी को दो सबबीस वोल्ट नी चाहिए किसी को दस वोल्ट और तो मेरे घर में तो 220 वोल्ट आ रहा है पर उसको मैं 10 वोल्ट में कैसे करमट करूँगा 8 वोल्ट में कैसे करमट करूँगा थ्रू सेमी कंड़क्टर तो इसलिए आवाशकता पड़ी सेमी कंड़क्टर बनाने की वरना हमारे पास तो पहले से ही बहुत सारे कंड़क्टर उप कम इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करने वाला सेमी कंड़क्टर बनेगा और ज्यादा अशुद्धी मिलाऊंगा तो ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंड़क्ट करने वाला बनेगा पर एक बच्चा कोशन पूछ रहा था कि क्या इसमें अगर मैं अशुद्धी मिलाते जाओं मि करते बरते प्राक्रीटिक गंडंटिक्ट के बराबर हो जायेगा क्या मैं सेमी कंड़क्टर को इसका मतलब है जो एक्च्वल पकंडक्टर होते है उनसे कम ही ये कंडक करेगए उतना अशुधे आप नहीं मिला सकते वरना बेटा आप अरसेनिक मिला रहे हो सिलिकॉन में अब आप कहोगे में हाथनिक मिलाते जाओंगा मिलाते जाओंगा आप तो थोड़ा सा इंपिरूटी मिला के इसे कंड़क्ट करने लाइक बनाए हो तो हमेशाद रखना सेमी कंड़क्टर इनको इसले कहते हैं क्योंकि इन में कितना भी है शुद्धी मिला दो इनका कंड़क्टेंस प्राकृतिक जो कंड़क्टर होते हैं उनके बराबर कभी हो सकता यह हमीशा उनसे कम ही रहेंगे ओके तो अब मैंने आपको बता है कि कंड़क्टर की आवाशक्ता जो है वो क्यों पढ़ी अब एक प्रश्ण और मेरा दिमाग में आ रहा है एक प्रों से बाग में आ रहा है ये सास्पेंस भी पिछले दो क्लास से बना हुआ है क्या कि जब फ्री इलेक्ट्रॉन होता है फ्री इलेक्ट्रॉन तो फ्री इलेक्ट्रॉन के वजह से कोई electricity conduct करेगा ये मैं मान लेता हूं अरे भई मैंने कहा कि अगर किसी पदार्थ में अगर किसी पदार्थ में मुक्त इलेक्ट्रॉन याने कि फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे तो मैं मान सकता हूं कि ये इलेक्ट्रिसिटी कंड़क करेगा जब तुम यहां से इलेक्ट्रिसिटी दोगे तो यह जो इलेक्ट्रोन होते हैं ने बैटा यह इलेक्ट्रोन गती करते हैं मूव करते हैं तो इलेक्ट्रोनों के मूवमेंट के कारण ये ठोस electricity conduct करेगा तो सबको पता है सबको पता है कि मुक्त electron के कारण पदार्थ electricity conduct करेगा पर अब question ये उठता है अब question ये उठता है कि मैं ये तो जान गया कि n-type semiconductor कैसे काम करेगा क्योंकि इसमें मुक्त electron है पर अब प्रशन ये उठता है कि इसमें तो मुक्त इलेक्ट्रोन नहीं है इसमें तो होल बना हुआ है गैप बना हुआ है अब गैप के कारण कोई कैसे इलेकTrCity Conduct करता है अब इसके बारें बात करते हैं अरे भई मैं ये तो जान गया कि free electron के कारण मैं मान सकता हूँ कि कोई भी चीज electricity conduct कर सकता है पर hole के कारण hole के कारण कोई कैसे करता है electricity conduct तो बैटा जब आप physics पढ़ोगे physics में जब आप semiconductor पढ़ोगे तो physics में आपको बताया जाएगा physics में न free electron को negative particle माना जाता है या negative particle मान के चीजों को आगे बताया जाता है और इस hole को positive particle माना जाता है physics में जब आपको semiconductor पढ़ाया जाएगा तो इस electron को negative particle मान के teacher आपको समझाएगा और hole को positive particle और physics वाले ये कहते हैं कि जब electron गती करेगा जब electron गती करेगा तो T-type semiconductor कहलाएगा और physics वाले कहते हैं कि जब hole यानि कि positive आयन गती करेगा तो P type semiconductor कहलाएगा पर क्योंकि मैं chemistry पढ़ा रहा हूं चीजों को एकदम clear कर दूँ बेटा यहाँ पन्ना कोई positive particle नहीं होता यह hole ही रहता है पर प्रस्ट नहीं है कि hole कैसे गती करेगा hole कैसे गती करेगा प्रस्ट नहीं उठता है कि आखिर hole के कारण कोई कैसे electricity कंड़क करता है मैं आपको बताता हूं यह कैसे होता है मान लो यहाँ पर देखो इलेक्ट्राणों का एक sequence है बीच में hole बना हुआ है बीच में hole बना हुआ है अब देखना क्या होता है जानते हो क्या होगा अब यह वाला इलेक्ट्राण यहाँ से यहाँ खिसक जाएगा स्विच कर जाएगा जिसके कारण अब यह structure ऐसे दिखेगा यह देखो यह देखो यह ऐसा दिखेगा अब यह वाला इलेक्ट्राण यहाँ खिसक जाएगा तो अब यह system आपको ऐसे दिखेगा उसके बाद फिर आपको ऐसे दिखेगा तो बिटा मुझे यह बताओ खिसक क्या रहा है अभी भी इलेक्ट्राण ही खिसक रहा है पर जब यह जल्दी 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 होगा ना तो आपको ऐसा लगेगा होल खिसक रहा है आपको ऐसा लगेगा कि होल खिसक रहा है तो बेटा यहाँ पर इलेक्ट्राण खिसकता है हाँ पर देखने सकता कि होल कि शरा है तो भली के बूक में ऐसा लिखा रहता है कि होल के गती से यह होल मुव करेगा तो पी टाइब सर्मी कनेटर कहला आएगा पर मैं आपको बता रहो ओल मूव निक अधिकुल कर रहा है इलेक्ट्रॉन अभी मुव कौन कर रहा है बेटा इलेक्ट्रॉन ही कर रहा है तो तो बस इतने ही याद रखना पर पढ़ते वक्त आपके बुक में आप पढ़ेंगा तो बुक में भी लिखा हुआ है कि होल के कारण electricity conduction होगा आप भी वही लिखना पर मैं व्यक्तिगत तोर पर आपको बता रहा हूं कि आखिर होल मूव नहीं करता मूव क्या करता है बेटा इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करता होगा चलो उसको भी जान लेते हैं इसा देखना क्या हुआ होगा बेटा यहाँ पर न होल बना हुआ है यहाँ पर होल बना हुआ है तो क्या होता होगा यह जो इलेक्ट्रॉन है यह वाला इलेक् अब यहां होल बन गया अब यह इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जाएगा यहां होल बन जाएगा यह इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जाएगा यहां होल बन जाएगा यह इलेक्ट्रॉन ही मूव कर रहा है इलेक्ट्रॉन ही मूव कर रहा है पर देखने से क्या लगता है होल दूनिया वह अधूरा है अगर आपके पास ऐसे नहीं है तो आप आज के जमाने में एकदम सर्वाइब नहीं कर पाऊगे बिटा मोबाईल में कंप्यूटर में किसी भी सिस्टम में सेमी कंड़क्टर पाए जाते हैं एक्जांपल बताऊं जैसे मेमोरी कार्ड पैन ड्राइव रैम यह सब दिखना अगर आप ध्यान दिया होगा मेमोरी कार्ड यह रैम वह ऐसा ब्ल्यू ब्लू टैप का दिखता है ऐसा तो बेटा वो जो है वो सैमी कंड़क्टर है रैम इमोरी कार्ड पैन ड्राइव यह सब जो है यह वे Ε fordi सैमी कंड़कटर खी और शूचिय भीना समझ सकते हैं कोई एलेट्रौनिक चीज नहीं चलेग तो आज के डेट में सेमी कंड़क्टर सच में एक वर्दान है वर्दान के तौर पर इसको यूज किया रहा है तो सोची अगर मैं शुद्धी नहीं मिलाता तो आज मुझे यह जो चीज है वो मिल नहीं पाता और मेरे दुनिया अधूरी रहती आगे बरते हैं अच्छा एक द डोपिंग करने के लिए डोपिंग करने के लिए सिलिकॉन ही क्यों सॉरी डोपिंग करने के लिए सिलिकॉन को ही हमने क्यों लिया है तो बैटा सिलिकॉन कों से समू का है सिलिकॉन 14 ग्रूप का है तो बैटा 14 ग्रूप में 14 ग्रूप में कार्बन होता है सिलिकॉन होता है ज सिलिकॉन और जर्मिनियम दोनों को आप ले सकते हो पर कार्बन आप नहीं ले सकते कार्बन आप नहीं ले सकते क्यों कार्बन मजबूत नहीं होता अरे भई तुम देखना मेमरी कार्ड पेटा मेमरी कार्ड को आप रख दो सालो सालो खड़ाब नहीं होगा वो तूटे का नहीं, जब तक आप उसे जान मुझ के तोड़ो का नहीं, वो तूटे का नहीं, तो memory card, sim card, यह सब तूटते नहीं, मजबूत होते हैं, मतलब silicon, silicon, silicon के जो होता है, वो काभी मजबूत रहता है, तो carbon आप ने ले सकते, carbon तूट जाएगा, और tin और lead, tin और lead, already metal है धातू है, इसलिए नहीं ले सकते, तो बटा, silicon और germanium, germanium में भी metallic property पाई जाती है, पर यह भी मजबूत रहता है, तो सबसे आदर्श example है, silicon का, एक तो वो non-metal भी है, और मजबूत भी रहता है, तो हम semiconductor बनाते वक्त, इस बात का भी तो ध्यान रखते हैं, कि भई, वो मजब मजबूत बने, मजबूत बने, तो इसलिए हम silicon use करते हैं, चली, तो वापस आते हैं, तो अब मैंने आप लोगों को दोश के बारे में सब कुछ बता दिया, तो कुछ ठोस ऐसे होते हैं, जिनमें प्राकृतिक दोश पाया जाते हैं, जैसे कि शॉट की defect, फ्रेंकल defect, होते हैं, बेटा, मैं इस पूरे chapter में आपको बस एक ही चीज़ सिखा रहा हूं, ठोस, जो ठोस होते हैं, उनमें क्या धर्म गुण होता है, तो अभी अभी आपने जो ठोस होते हैं, इनमें अभी आपने वैदू चालकता गुण देखा, अब मैं आपको ठोसों में जो चु आपने वो है चुम्बक्य गुण, चुम्बक्य गुण, ऐसे बहुत सारे ठोस हैं, जिनमें मेगनेटिक प्रॉपर्टी पाया जाता है, चुम्बक्य गुण पाया जाता है, मैंने कहा, ऐसे बहुत सारे ठोस हैं, जिनमें चुम्बक्य गुण या मेगनेटिक जाता है उसके बारे में बात करते हैं और किसी भी ठोस के अंदर कि झुम्बके गुढ़ आते कहा से चुमभके गुड़ आते कैयसे है मैं समझाता हूं जरा ध्या सुनेगा आप सब को पता है बैटा आप दुनिया का कोई भी ठोस ले तो बेटा आप लोग आपस में बात कर रहे हैं, मुझे लगता है उसके तुलना में अगर आप इधर ध्यान देंगे, तो मेरा भला हो जाएगा, चलो ठीक है, उसके बात कर रहा था, कि किसी भी ठोस के अंदर ये चुम्बक्य गुड कहा से आ जाता है, तो मैंने कहा कि आप कोई भी ठोस उठा के ले आओ, उसके अंदर या तो परमाडू होगा, या तो अडू होगा, या तो आयन होगा, अब बेटा परमाडू हो, चाहे अडू हो, चाहे आयन हो, उनके अंदर इलेक्ट्रॉन तो होंगे ही, तो असल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, यही पक्या गुड आजाता है, अब कैसे आता है, मैं आपको बताता हूँ, ये बताओ, कि इलेक्ट्रॉन जो होता है, जैसे इग्जाम्बल के थोर पर, मालीजय ये नाभिक मैंने बना दिया, ये नाभिक के चारों तरफ ये कक्ष मेंने बना दिया और मानलो कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन गती कर रहा है यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन गती कर रहा है यह सब आपको पहले से पता है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ घूमता है इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के चारो तरफ घूमता है तो यह देखिए यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है तो यह जो इलेक्ट्रॉन होते हैं यह इलेक्ट्रॉन ना सिर्फ ना सिर्फ नाभिक के चारो तरफ घूमते हैं बलकि वो अपने अक्ष में भी घूम रहे होते हैं, यह जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, यह अपने अक्ष में भी घूम रहे होते हैं, तो जब यह इलेक्ट्रॉन अपने अक्ष में भी घूमते हैं, तो जब यह इलेक्ट्रॉन अपने अक्ष में भी घूमते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए, ये बाद सबको पता होना चाहिए, कि जब भी कोई आवेश वाला कर्ण, यानि कि चार्जेबल पार्टिकल, जब भी कोई चार्ज वाला पार्टिकल घूमता है, तो अपने चारो तरप चुम्बकिय, छेतर बनाता है, मेगनेटिक फिल्ड बनाता है यह वास सबको पता है मुझे पालूम है कि जब भी एक आवेश वाला कंड या चार्जेबल पार्टिकल घूमता है तो अपने चारों तरफ मैगनेटिक फील्ड बनाता है तो घूमते हैं वो अपने चाहरा तरफ magnetic field बनाता है और इसी magnetic field के कारण इसी magnetic field के कारण यह electron magnetic गूर्ण याने की magnetic property शोग करने लगता है तो गौर सुनेघा जब 지금 Electron घूमेगा तो magnetic field बनाएगा तो हम कहेंगे electron magnetic property show कर रहा है और क्योंकि electron किसी परमाडू के अंदर होता है तो हम कहेंगे वो परमाडू जो है वो तत्व जो है वो magnetic property शो कर रहा है पर समस्या क्या है कि भाई जितने भी तत्व पाय जाते हैं जितने भी अडू परमाडू या कोई भी पदार्थ पाया जाता है हर पदार्थ परमाडू से बना है और हर पदार्थ के अंदर electron होता है पर सारे पदार्थ तो चुम्बकिया नहीं होते पर सारे पदार्थ चुम्बकिया नहीं होते मैंने कहा कोई भी पदार्थ अगर चुम्बकिया है उसके पिछे प्राब्लम यह हैं कि बेटा सिर्फ इलेक्ट्रौन होने से बात बनेगा ईयुगमित Helen रॉनेट्रोaciones बनेगा याने की याने की लीदिए सब्सक्रों सब्सक्राlide से अंपाद उलेक्ट्रॉन एंपार इलेकट्रोन युञळाफ यू अगार कोई लेक्ट्रॉन जोड़े में है तो बेटा है इस तरह से गुम रहा है माल लो यह ईस दोनों का चुंक्या गूण है एक दूश्रे को उदाशीन कर देगा यानि कि नियूट्र可愛ज़ कर देगा तो होता क्या है अगर एकी एकी कशक में एकी कर चत्रक में या एकी और वीटल में आपको पता है में रिछ के और इंत्सक्र में दो खुप मित इलेक्ट्रॉन होंगे तो वो भी घूम रहे हैं ऐसी बात नहीं है यह भी घूम रहा है वो भी घूम रहा है पर दोनों विप्रित दिशा में घूम रहा है यह तो आपको पता है ना आप लोगों ने क्लास 11 में कौंटम संख्या पढ़ा था और वहां पर आपने यह दिशा में तो एक घड़ के विप्रित दिशा में करेंगे तो बैटा दोनों इलेक्ट्रॉन आप पोजिट डारेक्शन में स्पिन कर रहे हैं तो दोनों का जो चुम्बकी छेत्र होगा वह एक दूसरे को उदासिन कर देगा यह निउट्रल कर देगा हां लेकिन अगर लेक क्या कहता है कि जब भी किसी तत्व में अयुगमित इलेक्ट्रॉन पाया जाएगा यानि कि अन्पेर बोलते हैं इसको हम लोग अन्पेर और यह पेर में हैं पेर मतब जोड़े में हैं तो जब भी किसी ठोस में जब भी किसी ठोस में अन्पेर इलेक्ट्रॉन पाया कि वो magnetic property शो नहीं कर सकता और बेटा और वे सारे पदार्थ वे सारे पदार्थ जिनमें सिर्फ युगमित electron होते हैं इनको हम die magnetic solid कहते हैं दूइचुमब किया क्या दूइचुमब किया और जिनमें युगमित electron पाया जाता है एक भी अगर आयुगमित electron हुआ उसे बोलते हैं बेटा पैरा magnetic solid यानकी अनुचुमब किया solid तो बस इतना याद रखेंगे जो दूइचुमब किया होते हैं जो डिमेगनेटिक होते हैं वो किसी भी स्ठीती में मैगनेटिक property शोनी करेंगे यह सक्षे कि पत्तर rubber प्लास्टीक लकडी कांच ये लोग क्या होते हैं ड happiest डाइट होते हैं तो अब हम ये समझे कोचिस करते हैं कि जो ठोस होते हैं घौर सा सुनेगा तो ठोस होते हैं बेटा वो दो तरह के होते हैं क्या-क्या प्रती चुम्बा किया या इसको बोलते हैं बेटा एक मिनट इसे बोलते हैं डाइमेगनेटिक डाइमेगनेटिक और अनुचुम्बा किया याने की पैरा मेगनेटिक और थोड़ा सा मतलब आप समझी गए हो क्या कि भई डाई मेगनेटिक उसे कहते हैं जिसके अंदर के सारे इलेक्ट्रॉन युगमित होते हैं उनके अंदर जो कक्छक होते हैं उनके अंदर के सारे इलेक्ट्रॉन युगमित होते हैं और पैरा मेगनेटिक उसको कहते हैं, जिसके अंदर आयुगमित इले ट्रॉन पाय जाएंगे, कक्छकों के अंदर, और्बिटल के अंदर आयुगमित इले ट्रॉन पाय जाएंगे, आब वो एक आयुगमित इले ट्रॉन हो या एक से जादा, इसे फरक नहीं परता, एक भी आ प्रकृति में ठोस दो तरह के होते हैं एक जिन में किसी भी स्थिति में चुमबक्ये गुड होने का कोई चांस नहीं होता और एक ऐसे ठोस जिनको देखने के बाद आप यह कह सकते हैं कि हाँ भाई इसमें आयुगमित इलेक्ट्रॉन है मतब यह चुमबक्ये गुड दर्शा सकते हैं तो गौर सुनेगा अगर आप किसी ठोस के अंदर देखते हो और क्या पाते हो कि सारे के सारे इलेक्ट्रॉन युगमित हैं इस तरह से जुड़े हुए हैं पेर में हैं तो देखते ही कह देना कि यह ठोस मेगनेटिक प्रपटी शो नहीं करेगा लेकिन अगर किसी ठोस के अंदर आप देखते हो और क्या पाते हो? उनके अंदर उनके अंदर un-pair electron है. तो आप कहना हाँ इसमें un-pair electron है मतोब chances है कि ये magnetic property show करेगा. पर जब magnetic property show करेगा तो अब तीन हिस्से इसके होंगे. तो गौर से सुनियेगा बेटा यहाँ पर ना ये जो है एक सरन कहते हैं नोइं भुए लोगilt फैरो मेंगनेटिक कहते हैं इसे एक विया विपक्ष लॉख यह यानगी सो एक होता है फेरी मेगनेटिक, एक होता है फेरी मेगनेटिक, तो गौर सुनेगा ठोस दो तरह के होते हैं, प्रतिचुम्बक यह, अनुचुम्बक यह, जो प्रतिचुम्बक यह होते हैं, वो किसी भी स्थिती में मेगनेटिक प्रापर्टिशो नहीं करेंगे, और जो आयुगमित इलेक्ट्रॉन पाया जाएगा इन तीनों में आयुगमित इलेक्ट्रॉन पाया जाएगा लेकिन अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि जब किसी ठोस में सारे इलेक्ट्रॉन पेर में होते हैं युगमित होते हैं तो ये तो एकदम तय है कि वो चुम्बक गुड नहीं दरशाएगा लेकिन लेकिन अगर यूगमित Electron है अन पयर Electron है तो बैटा आप यह मत कह देना यह मत कह देना कि अन पयर Electron है मतलब वो चुमभकिय गुड दरशाय कहीं दरशाएगा इसमें भी अवास्थाय होती है इसमें भी condition होता है यह तो confirm है यह confirm है कि एक भी unpair electron नहीं है, मतलब ये magnetic property show नहीं करेगा, लेकिन जब unpair electron होता है, तो बेटा उसमें magnetic property हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, कम भी हो सकता है, जाता भी हो सकता है, बहुत सारी बाते हैं, तो याद रखना, आयुगमित इलेट्रोन होने से मेगनेटिक प्रॉपर्टी आही जाए गया ऐसा नहीं होता तो इसका मतलब क्या है मैं बताता हूं पहले इसका फटाक से कि एंटी फेरो एंटी फेरो याने के विपक्ष लौचुंबा किये और एक था क्या था फेरी फेरी मेगनेटिक चलो अब इन तीनों को समझने कोशिश करते हैं यहां समझना बहुत अच्छा है बेटा यह देखो मैने ना मेरे पास एक ठोस आ गया यह देखो मेरे पास एक ठोस आ गया मेरे पास एक ठोस आ गया अब ठोस के अंदर ठोस के अंदर जो परमाडू होते हैं अच्छा बटा परमाडू कैसा होगा अगर आप अगर आप एक परमाडू को ऐसे लिखते हो ऐसा यह परमाडू है तो बटा यह परमाडू ऐसा भी तो अपन रह सकता है ये पर मजूं सकता है तब पर माडू जो होते हैं उनगर कोई खास औरीएंटेशन नहीं हो तो पर मारू बना लेता हूं याद क्या रखना एक ठोस के अंदर करोडो और बो पर को बना रहा हूँ यह जो गोल गोल बना रहा हूँ यह पर मारू है अच्छा जी अब देखना क्या होता है शर्थ क्या है मिज़ら rulers अभी आप क्या पढ़ रहे हैं अब आ रहे हैं पर ningún program यह अनूचुम्बा किया तो पता अनूचूम्बग रिस कुझे आप समझ गया कि हर पर माड़ू में आयूगमित इलेक्ट्रॉन होगा हां पैरा मैगनेटिक सुनते ही आप समझ गये हर परमाड़ में यूगमित इलेक्ट्रॉन होगा अब वह पिलेक्ट्रॉन कैसे होगा कैसे हो सकता है मैं आपको दिखाता हूँ तो यहां देखना थोड़ा समय दीजिए बस एक मिनट में बना ले तो हम एक मिनट बबद सकता करीज़ correct के राँोड़ा मिन बड़ाईख से को भेशा कॉन बेंद 속 कि अशया दाटन से काॉनर को राटन हॉन। मिन लॉपा सकती है प्टमिर जोग जग सकता के समय छिंघ क्क्टिए कॉन्क करीज़ाईŁ कि काॉальном झाल कर बेंगано यह देखिए यह मैंने आपके सामने तीट रखे थोस ले लिए याद रखना ये ऐसा जो बना है वो एक पर्माडू है अब एक पर्माडू के अंदर एसा भी हो सकता ही लेक्ट्रॉन और ऐसा भी हो सकता है और एसा भी करूब तब पेर कह लाईगा पर देखो हर गोले के अंदर सिंगल इलेक्ट्रॉन है, हाँ उनकी दिशा अलग अलग जरूर है, तो दिशा को अभी आप ध्यान मत दीजिए मैंने कहा, अगर एक ही और्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन होता तो इसको हम बोलते हैं बेटा पेर उसको बोलते हैं पेर पर अगर वो ऐसा है या ऐसा दोनों अलग अलग हैं दोनों अलग अलग अर्बिटल हैं तो बेटा ये दोनों अनपेर ही कहलाएंगे तो आप देख सकते हैं सब तरफ अनपेर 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 दिख रहा है तो अब एकदम ध्यान सुनना कोई भी ठोस के अंदर जब को किसी भी ठोस के अंदर जब आपको अयुगमित इलेक्ट्रॉन दिखे जब भी किसी ठोस के अंदर आपको अयुगमित इलेक्ट्रॉन दिखे तो आप सिर्फ एक अंडाजा लगाओगे कि इसमें अयुगमित इले करेगा लेकिन वो magnetic property सच में शो करेगा कि नी करेगा तो तब पता चलेगा ना जब आप उस ठोस को magnet के सामने लाओगे बैने कहा चिकिसी ठोस के अंदर आयूगमित इलेक्ट्रॉन है तो बस आपने अंदाजा लगा लिया कि इसमें आयूगमित इलेक्ट्रॉन है मतब पक्का ये magnetic property शो करेगा पर वो सच में magnetic है की नहीं वो सच में चुमबकिया है की नहीं वो तो तब पता चलेगा जब आप उसको किसी magnet के सामने लाओगे तो अब एक काम करते हैं मेरे सामने तीन ठोस हैं और तीनों में मुझे अयूगमित इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं सब तरफ सब तरफ मुझे सिंगल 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 इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं सब तरब सिंगल सिंगल अच्छा एक बच्चा पूछ रहा है एक बच्चा पूछ रहा हैं सरक एक और्भी तरफ में क्वाइस भरा जाता है मैं clear कर दूँ एक बच्चा मेरे से पूछ रहा है कि एक अच्छा तुम्हों 11 पढ़के भी आये हो अब 11 वी में तो वही सिखाते हैं ना जैसे मालनो एक orbital में एक बच्चा मेरे से क्या पूछ रहा है कि सर हमको तो ये बताया गया है कि एक orbital में जब एक electron भरना होता है तो हम ऐसे ऐसे भरते हैं पर आपने ऐसे कैसे कर दिया आपने ऐसे कैसे कर दिया ऐसे भरते हैं तो ध्यास सुनो एक orbital के अंदर अगर आपको एक electron भरना है तो उसको आप ऐसे भरो या ऐसे दोनों का मतलब सेम होता है तुम क्या रगता है एक प्लस हाफ या माइनस हाफ होगा या बोला मैंने या बोला मैंने तो बेटा इसके लिए इसके लिए इसलिए तो बहुत जल्द मैं आप लोगो को क्लास 11 का बहुत सारे टॉपिक का बैक लॉग क्लास लेने वाला हूँ क्योंकि या तो आपको क्लास 11 के कुछ कॉंसेट में परिशानी है या तो आपको ठीक से वह कॉंसेट नहीं पता है तो मैं चाहता हूँ कि क्लास 12 में अगर आ गये हैं तो कोई भी कॉंसेट जो क्लास 11 से रिलेटेड है वो मैं जरूर कराऊंगा तो बेटा अभी आने वाले चालू करेंगे तो इन और्गनिक चालू करने से पहले क्लास 11 में जितना कॉंसेप्ट यूज होता है 12 में वो सब बताऊंगा तो बीज बीज में कुछ-कुछ ऐसा आता रहेगा मैं बताता रहूंगा आगे बढ़ते हैं हाजी तो अब आपके सामें तीन तरह के ठोस हैं तीन यहाँ पर मैंने यह मैगनेट का साउथ पोल है यह नौर्थ पोल है यह मैगनेट का साउथ पोल है यहाँ पर एक मैगनेट है नौर्थ पोल वाला यह मैगनेट है साउथ पोल वाला एक मैगनेट है नौर्थ पोल वाला तो आप देखो मैंने इस ठोस के सामने एक मैगनेट रख दिया यह यूँ कहो कि मैगनेट के बीच मेंने ठोस को घुसेर दिया है यह यूँ कहो कि दो मैगनेट के बीच मेंने ठोस को घुसेर दिया तो अब सुनना बेटा क्या होता है आप सबको पता है न कि जो चुम्ब की छेत्र होता है जो मैगनेटिक फिल्ड होता है वो किस अगर दो मैगनेट हैं सुनो ध्यासिन दो मैगनेट हैं उनको पास लाओगे चिपक जाएंगे अगर अपोजिट अगर अपोजिट पोल को लाओगे चिपक जाएंगे पर बेटा अगर दो मैगनेट को मैं पास लाओँ अब बीच में अपना हाथ रख दूँ दो मैगनेट को पास लाऊंक्ट बीच में अपना हाथ रख दूंँ तो उन दोनों के बीच का आकरशन कम हो जाएगा लेकिन अगर मेरे हाथ के वजाए एक लोहा यह टिम का प्लेट रखोगे तुनका आकर्शन कम नहीं होगा एकदम ध्यासुन में क्या बता रहा हूँ यह बहुत इंपोर्टेंट है यहां सुनना बेटा यह देखो यह नौर्थ पॉल और साउथ पॉल नौर्थ पॉल साउथ पॉल यह मेगनेट है ठीक है अगर मैं बीच में अप मेगनेटिक फिल्ड होता है इन दोनों मेगनेट के बीच में जो मेगनेटिक फिल्ड है इसके लिए अवरोध का काम करेगा यह रोकेगा उसको लेकिन अगर मैं लेकिन अगर मैं बीच में एक लोहे का या टिन का प्लेट ले लूँ तो लोहा और टिन यह दोनों मेगनेटि मेगनेटिक नहीं है, तो दोनों मेगनेट के बीच आकर्शन को कम कर देगा, पर अगर एक लोहा या टीन को बीच में रखोगे, तो दोनों मेगनेट को आकर्शन को कम होने नहीं देगा, क्योंकि लोहा और टीन मेगनेटिक होता है, तो इससे क्या फरक पड़ा, मैं आपको द तो आप कैसे आत रखेंगे अगर किसी ठोस के अंदर सारे के सारे इलेक्ट्राउन एक ही दिशा में अगर अगर एलाईन हैं तो ऐसे ठोस जबरजस्ट मेगनेटिक प्रपर्टी शोग करते हैं लेगिन अब देखना दूसरा वाला ठोस बेटा इसके अंदर भी हर एक ठोस के अंदर समचा हूंगा हर एक परमाडू के अंदर अईगमित इलेक्ट्रॉन है ये भी आईगमित ये भी अपने ध्यान दिया यह electron टोटल नंबर ओफ इलेक्ट्रों जो है वो एक दूसरे को cancel कर रहे हैं अचा आप cancel के बारे में बता दूं वह फिर अप्टोगे विट एक और में अगर दो इलेक्ट्रॉन अपोजिट डिरेक्शन में हैं तो यह दोनों एक दूसरे के magnetic field को cancel करेंगे। और अगर दो परमाडू अगल बगल में हैं और उन में अगर अपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्ラॉन हैं यह तब भी एक दूसरे के magnetic field को cancel करते हैं तो फिर अब क्या होगा बेटा उस अधार पर में वापस आता हूँ अब देखो ये और ये एक दूसरों कर रहे हैं ये और ये एक दूसरों कर रहे हैं ये भी कैंसल हो रहा है ये भी कैंसल हो रहा है ये भी कैंसल ये भी कैंसल तो क्या समझे कि इस ठोस में भले ही मुझे धे यूगमित इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं लेकिन इनके इलेक्ट्रॉन की विवस्था कुछ इस प्रकार से है कि ये एक दूसरे के magnetic field को oppose कर रहे हैं रोक रहे हैं तो इसका मतब क्या समझें ये है पैरा magnetic क्योंकि आयुगमित है पर इनकी सरचना कुछ इस प्रकार से है कि इस ठोस का जो net magnetic moment जो है वो शून रहता है तो इसमें भले ही आपको आयुगमित electron दिख रहे हैं पर इनके electron का सरचना कुछ इस प्रकार का है कि अंत में हमने ये पाया कि आयुगमित electron होने के बावजूद ये ठोस चुमबक्य गुड नहीं शो कर पा रहा है इसका जो net magnetic moment है जो कुल चुमबक्य जो गुड है वो क्या है बेटा शून नहीं तो इस तरह के ठोस को ये और ये cancel हो रहे हैं पर ये दोनों बज गए इस वाले में ये और ये cancel हो रहे हैं पर ये दोनों बज गए तो इसमें देखो इसमें भी खुप सारे अनपेर इलेक्ट्रॉन है पर उनमें से ज्यादा आठ इलेक्ट्रॉन पियर अपड़ ज़ 20 वह पिय फरून दिख्रह में पेर बना लें और कुछ-कुछ उस कुछ कुछ उलंब कर रहा हुँ नूद कर रहा हुँ न कि ड्मेंज कर रहा हुँ न कि ड्यर सारे अधे आ युगमित इलेक्ट्रॉन है पर जादातर इलेक्ट्रॉन जो है वो युगमित रूप में आ गया और कुछ-कुछ जो है वो अनप्यार बच गया तो जो थोड़े बहुत जो अनप्यार बचे है ना उसी कारण से इस ठोस में चुम्बकिये गुण होगा पर उतना नहीं इसको फैरी मेंगे टिक यहां से मैं आपको इनकी में बता दीता हूं तो यहां से यहां से बैद्कुन के तओर पर फैरो का इंग्सामप्ल है एक्जामपल है MN 2 O 3 इसका एक्जामपल है Fe3 O 4 Fe3 O 4 यह एक्जामपल आपको नहीं याद रखना पड़े का ठीक है इसे को आप लिए पीजामपल आपको नहीं याद करने पड़ते हैं बेटा तो अब इस एक्जाम्पल के साथ बेटा एक बच्चा पूछ रहा है कि कि दो चुम्बक अगर एक ही धुरू में हो तो प्रतिकर्शित क्यों करते हैं यह आपको फिजिक्स वाले टीचर पढ़ाएंगे बेटा वो फिजिक्स का हिस्सा है मैं आपको केमिकल वर्ल्ड में रख जो है वह बताया जाएगा होगे तो अब मैं यह बता रहा था कि अब मैंने यह चैप्टर जो है वह कंप्लीट कर दिया है